स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला ही सवाल आपके एग्जाम का है, बेहतरीन सवाल है, ध्यान से देखिएगा। जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है यानी कि आईएमएफ है, उसने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 2022-23 के लिए कितनी आंकी है? cgl में आया हुआ क्वेश्चन है, इस प्रकार जीडीपी ग्रोथ रेट पूछी जाती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी है, ओके, कहां पर इसका मुख्यालय बेटा? वॉशिंगटन डीसी इसका मुख्यालय है, 190 देश इसके मेंबर है और क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा इसकी बेटा अध्यक्ष है, ओके, अध्यक्ष है, जो कि बुल्गारिया से आती हैं। और यहां पर सवाल यह है कि 2023-24 के लिए तो कहना है कि 6.1% रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का कहना है कि भारत की सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर 2023-24 के लिए 6.1% रहेगी। सवाल यहां पर यह है कि 2022-23 के लिए कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है, तो जवाब बनता है बेटा 6.8%। क्लियर है, 6.8%। बहुत बढ़िया, शानदार, बहुत बढ़िया, अति उत्तम बेटा। अगला सवाल, Who will continue MD and CEO of Equitas Small Finance Bank? हमारे देश में कुल मिलाकर कितने स्मॉल फाइनेंस bank हैं? कुल मिलाकर हमारे देश में 12 स्मॉल फाइनेंस bank हैं, उसमें से एक है Equitas Small Finance Bank. Equitas Small Finance Bank, सवाल यहां पर बहुत सिंपल सा है, इक्विटस स्मॉल फाइनेंस bank के एमडी एंड सीईओ कौन है? ओके, जो इक्विटस स्मॉल फाइनेंस bank है उसके एमडी और सीईओ का नाम क्या है? सिंपल है, एमडी एंड सीईओ का नाम है PN Vasudevan. PN Vasudevan exam में अक्सर पूछ लेता है फलाने फलाने bank के अध्यक्ष कौन है। ओके, तो आप याद रखिएगा पीएन वासुदेवन। क्लियर है भाई? नेक्स्ट, अभी हाल फिलहाल एचडीएफसी को यह पूछ लिया जाता है कि इतने करोड़ का लोन, अब मैं bank के थ्रू लोन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के थ्रू बात कर रहा हूं, जैसे कि विश्व bank है, जैसे कि एडीबी है, ओके, जैसे कि आपका एआईआईबी है, विश्व bank हो गया, एशिया विकास bank हो गया, Asian Development Bank, Asian Infrastructure Investment Bank हो गया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हो गया, आईएमएफ हो गया, एनडीबी हो गया, ब्रिक्स bank जिसको आप बोलते हो, ये जो भी ऋण देते हैं वो हमारे लिए खासा इंपॉर्टेंट बनता है। ओके, तो किसने भारत में हरित किफायती आवास वित्त को बढ़ावा देने के लिए सस्ती दर पर हाउसिंग के लिए, ओके, अफोर्डेबल हाउसिंग फाइनेंस के लिए सस्ती दर पर लोगों को घर खरीदने के लिए ऋण उपलब्ध कराने के लिए एचडीएफसी bank को अभी या एचडीएफसी को 400 मिलियन यूएस डॉलर का लोन किसने दिया है? तो मित्रों ये दिया गया आईएफसी के द्वारा। और आईएफसी क्या है सर? ये विश्व bank की एक आर्म है। ओके, वर्ल्ड bank टोटल इसके पांच भाग होते हैं वर्ल्ड bank ग्रुप के, उसमें से एक है यहां पर आईएफसी। एग्जाम में यह भी सवाल आया था कि विश्व bank के टोटल कितनी आर्म है, तो यह भी याद रखिएगा पांचों, उनमें से एक है आईएफसी। क्लियर है भाइयों? डन, समझ में आ रहा है सारी चीजें? Okay, happy new year, happy new year भैया, हैप्पी न्यू ईयर। क्या हम नाच के दिखाऊं <laughs> तभी मानोगे नया साल आ गया। ठीक है, एक बार फटाफट से सेशन को शेयर करना भी स्टार्ट कर दो, ठीक है, थोड़ा जल्दी से यार सेशन को शेयर करना भी स्टार्ट करो, ताबड़तोड़ बैटिंग चलेगी, 500 से ज्यादा सवाल डिस्कस करेंगे। ओके, सैम करन, नाम तो सुना होगा, करण अर्जुन तो सुने थे ना, ये थोड़ा अलग है बेटा, ये सैम करन है। अभी हुआ क्या था कि जो ये आईपीएल है ना, इंडियन प्रीमियर लीग, भाई पैसा खूब लुटता है यहां पर। इंडियन प्रीमियर लीग में सबसे महंगा खिलाड़ी कौन है? ओके, सबसे, या यूं कहे किस खिलाड़ी को सबसे ज्यादा पैसे देके बोली लगाकर खरीदा गया है? पिछले वर्ष भी यही सवाल आया था एग्जाम में, आईपीएल में दूसरा सबसे महंगा खिलाड़ी पूछा गया था। मेरा सवाल आपसे यह है यहां पर कि ये जो सैम करन है ये मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बने, यानी कि सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं। इनको पंजाब किंग्स ने कितने करोड़ रुपए में खरीदा है? साढ़े अठारह करोड़ रुपए में।
साढ़े अठारह करोड़ रुपए में पंजाब किंग्स ने सैम करन को खरीदा है। और सवाल मेरा यहाँ पर, ये भाई अपना किस देश से है? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अभी इंग्लैंड ने जीता था, उसमें मैन ऑफ द मैच और man of the tournament Sam Curran ही रहे थे। और ये बेटा किस देश से? इंग्लैंड से। क्लियर भाइयों, किस देश से? इंग्लैंड से। डन। अगला सवाल देखिएगा, Which country passes new trans right bill allowing transgender above age of 16 to change legally registered gender? Simple शब्दों में बोला है कि ऐसे ट्रांसजेंडर जिनकी उम्र 16 वर्ष से अधिक है उनको अनुमति दी गई है कि वो अपना पंजीकृत लिंग बदलने के लिए यहाँ पर कानूनी रूप से मान्यता दे दी गई है। तो किस देश ने कानूनी रूप से पंजीकृत लिंग बदलने के लिए 16 वर्ष से अधिक आयु के ट्रांसजेंडर को अनुमति देने वाला एक नया ट्रांस अधिकार विधेयक पारित किया है? इस तरीके के सवाल पूछे जाएँगे, एक बात समझिएगा, सिर्फ मुख्यालय या फिर अपॉइंटमेंट ते ही सवाल, सवाल नहीं आने वाले, कुछ ऐसे भी बेटा चटपटे जो पॉइंट है ना वो भी आपको याद रखने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा? बहुत बढ़िया, वेल डन, स्पेन कह रहे हैं बच्चे यहाँ पर, स्पेन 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 स्पेन। तो आंसर यहाँ पर जो अपना स्पेन है। स्पेन की कैपिटल क्या है भाई? मैड्रिड, मैड्रिड। करेंसी यहाँ पर क्या चलती है? यूरो यहाँ पर मुद्रा चलती है। ओके, कैपिटल क्या है? मैड्रिड है, करेंसी यहाँ पर यूरो चलती है। डन, नेक्स्ट। <clears throat> अभी हम लोगों ने देखा था twenty eighth Kolkata international film festival रहा था। अब ये जो 28वां कोलकाता इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव रहा था, इसमें किस फिल्म ने अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? ओके, किस फिल्म ने अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो यहाँ पर ऑप्शन अलग-अलग दे रखे हैं, जरा मेरे को फटाफट से आंसर बताइए। Twenty eighth Kolkata international film festival में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? ओके सर, पीडीएफ मिलेगा बेटा, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा, वो बताऊँगा पीडीएफ कैसे मिलेगा इसका। ओके, डोंट वरी, पीडीएफ भी बताऊँगा कैसे मिलेगा, लेकिन अभी सेशन को कंटिन्यू चलने दीजिए, बस एक बार फटाफट से सेशन को शेयर करना भी स्टार्ट करिएगा। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेल डन मेरे भाई। ऑप्शन नंबर फिफ्थ के साथ जा रहे हैं, मतलब कि एक मूवी का नाम है अपॉन एंट्री, ओके, और दूसरी का नाम है कूरा पोखिर सुनिए उरा। ओके, थोड़ा नाम अजीब है ना, कूरा पोखिर सुनिए उरा, और दूसरी का नाम हो गया अपॉन एंट्री। इन दोनों को अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है। ओके, अगला देखिएगा, नेक्स्ट, किस दिन को हम लोग नेशनल कंज्यूमर डे के रूप में मनाते हैं? देश भर में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस किस दिन के रूप में मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस आपका 24 दिसंबर को रहता है। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को हम लोग नेशनल कंज्यूमर डे के रूप में ऑब्जर्व करते हैं, national consumer day. Okay, Sania Mirza, ये वो सानिया मिर्जा नहीं है, ये सानिया मिर्जा वो है जो देश की पहली मुस्लिम फाइटर पायलट बनने जा रही हैं। इन्होंने अभी एनडीए एग्जाम क्रैक किया है और एनडीए एग्जाम क्रैक करने के बाद ये देश की पहली मुस्लिम फाइटर पायलट बनने जा रही हैं। ये बहुत सिंपल सवाल हो गया, हो सकता है ये पूछ ले एग्जामिनर कि ये किस राज्य से बिलोंग करती है। Okay, she is from which state. तो एनडीए की परीक्षा पास कर सानिया मिर्जा देश की पहली मुस्लिम फाइटर पायलट बनने जा रही है, वह किस राज्य से है? तो बेटा ये उत्तर प्रदेश से है। ओके, उत्तर प्रदेश से, जिसके मुख्यमंत्री का नाम योगी आदित्यनाथ है, जहाँ पर आपका दुधवा नेशनल पार्क है। ओके, अमनगढ़ पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी यहाँ पर है, दुधवा नेशनल पार्क भी आपका उत्तर प्रदेश में। ओके, नेक्स्ट सवाल यहाँ पर यह है कि इंडिया की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस, उसके आगे भी लगा दो, ईस्टर्न इंडिया की, ईस्टर्न इंडिया की जो वंदे भारत एक्सप्रेस है इसको फ्लैग ऑफ कर दिया गया। 30 दिसंबर को इसको हरी झंडी दिखा दी गई है। सवाल यहाँ पर यही है कि पूर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई गई है और ये उत्तर बंगाल में हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी तक जाएगी। सवाल सिंपल सा है, किनके द्वारा अभी वर्चुअली हरी झंडी दिखाई गई थी, किनके द्वारा मेरे भाई? एक बार साउंड चेक करेंगे, वैसे तो क्लियर आ रहा है, एक बार और चेक कर लीजिए, मैं भी चेक कर लेता हूं। भाई ऑल ओके चल रहा है, ठीक है, ऑल ओके, ठीक है। चलो आंसर यहाँ पर बनता है बेटा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ओके, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बहुत बढ़िया, ठीक है। Next, which state has approved the proposal for grant of industry status to tourism sector. अभी यार दोस्तों एक राज्य है, उसने क्या कहा है कि जो ये टूरिज्म सेक्टर है, ओके, पर्यटन क्षेत्र है, इस पर्यटन क्षेत्र को हम लोग उद्योग का दर्जा देंगे। तो किस राज्य ने कहा है कि वो पर्यटन क्षेत्र को उद्योग का दर्जा देगा? तो मित्रों ये अपना बनता है असम। ओके, असम में डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओके, ये नेशनल पार्क है। कौन कौन से? डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, Nameri, Orang national park, Dehing Patkai national park, Raimona national park. कुल मिलाकर सात नेशनल पार्क हो चुके हैं आपके असम में। कौन कौन से हैं? डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरंग, देहिंग पटकई और रायमोना। ये दो नए बने, देहिंग पटकई और Raimona. Okay, next, national farmer day हम लोग कब मनाते हैं? मतलब भारत के पांचवें प्रधानमंत्री श्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस हम लोग किस दिन मनाते हैं? ऑडियो स्लो है, थोड़ा आवाज, आवाज बढ़ सकती है? ओके, तो यहाँ पर आंसर बनेगा मेरे भाई twenty third of December. Okay, तेईस दिसंबर, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट, अभी हाल फिलहाल फीफा ने 2023 क्लब वर्ल्ड कप के होस्टिंग राइट किसको दिए? अभी हम लोगों ने देखा था 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप था वो कहाँ पर हुआ था? कतर में। ओके, ये जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 का रहा था, जीता किसने था? अर्जेंटीना ने जीता था। तीसरी दफा अर्जेंटीना ने जीता था और किसको हराकर जीता था? फ्रांस को हराकर ये इन्होंने अपने नाम किया था। क्लियर है भाइयों? सवाल यहाँ पर यह है, जैसा कि ये मेन वर्ल्ड कप हो गया, उसी तरीके से क्लब वर्ल्ड कप की बात हो रही है जिसमें क्लब पार्टिसिपेट करते हैं। अब 2023 के क्लब वर्ल्ड कप के राइट किस देश को दिए गए हैं? तो आंसर है यहाँ पर Morocco. Okay, Morocco, Morocco. Okay, next, कौन सा शहर 28 मार्च से 2 अप्रैल तक 2023 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? Which city will host 2023 Asian Wrestling Championship from 28th of March to 2nd April? Simple शब्दों में 2023 एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप कौन होस्ट करेगा? 2023 एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप किस देश के द्वारा होस्ट की जाएगी या यूके किस शहर में रहेगी? तो ये आंसर बनता है नई दिल्ली में। ओके, हमारे भारत में रहेगी बेटा और नई दिल्ली में रहेगी। अगला सवाल, Where is the headquarter of United World Wrestling? United World Wrestling का मुख्यालय कहां पर है? ओके, यूनाइटेड वर्ल्ड अक्सर पूछ लेता है आप लोग, एडीबी, वर्ल्ड bank, ओके, ये जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है उनके मुख्यालय याद करके जाते हैं। कोशिश किया करिए जितनी भी खेल से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, ओके, उनके भी मुख्यालय, आईसीसी का कहां है, फीफा का कहां है, आईबीए का कहां है, ओके, फीफा का कहां है, ये सब आपको पता होने चाहिए। तो यहां पर राइट आंसर बनता है अपना ऑप्शन नंबर फोर, स्विट्जरलैंड के लॉजेन में मुख्यालय है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का। ओके, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का। क्लियर है भाइयों? United World Wrestling. Okay, next, Puma ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया? प्यूमा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया अनुष्का शर्मा को। ओके, अनुष्का शर्मा कोहली को अभी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया प्यूमा इंडिया के द्वारा। अभी हाल फिलहाल NDIAC, New Delhi International Arbitration Centre का चेयरपर्सन किसको बनाया गया? नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र, आर्बिट्रेशन मतलब होता है मध्यस्थता केंद्र, इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति हुई है हेमंत गुप्ता की। ओके, हेमंत गुप्ता। सुहेल अजाज खान, इनको अभी हाल फिलहाल भारत का राजदूत बनाया गया सऊदी अरब में। अब सवाल यह है कि भाई इसने किसको रिप्लेस किया है, किसकी जगह पे सऊदी अरब में अभी नेक्स्ट एम्बेसडर भारत के बने हैं सुहेल अजाज खान। सऊदी अरब जिसकी कैपिटल है रियाद, रियाद करेंसी यहां पर रियाल चलती है, और इन्होंने किनको रिप्लेस किया था? Ausaf Sayeed, option number fifth. Okay, Ausaf Sayeed की जगह पे इनको अपॉइंट किया गया। क्लियर है भाइयों? अगला ध्यान से सुनिएगा, जो ये ओलंपिक गेम है ना, Olympic game, summer Olympic game, Olympic game में भी समर ओलंपिक गेम, ओके, अभी समर ओलंपिक गेम में इनको कौन होस्ट करेगा 2024 में? सर फ्रांस होस्ट करेगा, और फ्रांस में भी कहां पर होंगे? पेरिस में। अब ये एक सवाल है यहां पर कि ये जो आपका भारत है, ओके, और जो सब कॉन्टिनेंट रीजन है, भारत और सब कॉन्टिनेंट रीजन में ओलंपिक गेम के ब्रॉडकास्टिंग को लेकर जो राइट है, मीडिया राइट है, वो किसको दिए गए? तो ये राइट दिए गए हैं वाईकॉम 18 मीडिया को। तो वाईकॉम 18 मीडिया को भारत और उपमहाद्वीप क्षेत्र में 2024 में जो पेरिस में होने वाले अगले ओलंपिक खेलों के प्रसारण के लिए विशेष मीडिया अधिकार हासिल किए, इनको दिए गए। Okay, next, petroleum natural gas ministry ने अभी हाल फिलहाल अपने तरीके का पहला म्यूजिकल इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, और इवेंट का नाम है डांस टू डीकार्बोनाइज। ओके, तो ये जो डांस टू डीकार्बोनाइज है, ये अपने तरीके का पहला इवेंट रहा था। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा इसको आयोजित किया गया। सवाल है किस शहर में? मित्रों फटाफट बताइए किस शहर में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, किस शहर में? ओके, बहुत बढ़िया, <clears throat> नई दिल्ली, वेल डन, नई दिल्ली। ओके, अगला सवाल देखिएगा, एलिफेंट विस्पर्स इस मूवी के डायरेक्टर का नाम क्या है? द एलिफेंट विस्पर्स फिल्म किसके द्वारा निर्देशित है? आंसर बनता है कार्तिकी गोंसाल्विस। ओके, कार्तिकी गोंसाल्विस के द्वारा इस फिल्म का निर्देशन किया गया है। ओके, इस फिल्म का मतलब डायरेक्ट किया गया, इसका नाम है एलिफेंट विस्पर्स। ओके, अगला, साहित्य अकेडमी अवार्ड 2022, साहित्य अकेडमी अवार्ड 2022 बात की जा रही हिंदी में, अलग-अलग भाषाओं में दिया जाता है। यहां पर साहित्य अकेडमी अवार्ड की बात हो रही है हिंदी में, कि हिंदी में किनको तुमड़ी के शब्द इस पोयम के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया है। किस हिंदी के लिए अपने कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2022 किसने मिला है या किसने जीता है? तो यह दिया गया बद्री नारायण को। ओके, बद्री नारायण को, यह नाम याद रखिएगा। अगला, फर्स्ट रोहिणी नायर प्राइज किसको दिया गया है? रूरल डेवलपमेंट में जो कंट्रीब्यूशन रहा था, आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन रहा था, उसके लिए पहला रोहिणी नायर प्राइज किसको दिया गया है? किसको? ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए। किसके लिए बेटा? उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रथम रोहिणी नायर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो आंसर यहां पर बनता ऑप्शन नंबर वन, सेती सेतरी चैम संगतम। ओके, सेतरी चैम संगतम में इनको फर्स्ट रोहिणी नायर प्राइज दिया गया। क्लियर है भाइयों? अगला, कतर वर्ल्ड कप की बात करते हैं। आपको पता है कतर वर्ल्ड कप में टोटल कितने गोल लगे? जितने भी गोल टोटल हुए थे वो बेटा टोटल कितने गोल हुए थे? एनी आइडिया भाई? हीरो तेरे को पता है? तो क्या करता है, गिल्ली डंडा खेलता है? अच्छा, वॉलीबॉल खेलता। तो बेटा ये बता वॉलीबॉल में कितने गोल होते हैं? अब होते कब है उसमें? <laughs> हमारा भाई है वो कह रहा वॉलीबॉल में गोल गिनना है बैठ के। बेटा फटाफट बताओ यहां पर। ओके गुड गुड गुड, 172। इससे पहले का रिकॉर्ड कितना था? इससे पहले का रिकॉर्ड था 171 का। ओके, और अब कितने का रिकॉर्ड बना? 172 का, 172 का। क्लियर? अगला, ओयो के अनुसार, ध्यान से सुनिएगा, बातें बड़ी बेटा अच्छी वाली है यहां पर, लेकिन नाम भले ओयो का आया है। ओयो के अनुसार बुकिंग डेटा जो यहां पर रहा है, ओयो का बुकिंग डेटा, उसके अनुसार अगस्त से लेकर october तक मोस्ट पॉपुलर रिलीजियस डेस्टिनेशन कौन सा है? ओके, तो अगस्त से लेकर october 2022 के बीच ओयो के बुकिंग डेटा के विश्लेषण के अनुसार सबसे लोकप्रिय धार्मिक स्थल कौन सा? सबसे लोकप्रिय धार्मिक स्थल, तो सबसे लोकप्रिय धार्मिक स्थल रहा था बनारस। ओके, बनारस रहा था। अगला, अरनाला। अरनाला क्या है सर? ये एक शिप है। ओके, और इस शिप को अभी हाल फिलहाल लॉन्च किया गया था चेन्नई के कटुपल्ली में। ध्यान से सुनिएगा, भारत की बात हो रही है और भारत में चेन्नई, चेन्नई में भी कटुपल्ली में अभी एक शिप को लॉन्च किया गया था, इसका नाम है अरनाला। क्या नाम है बेटा इसका? अरनाला। सवाल यह है कि इस शिप को बनाया किसने? यही एग्जाम में डिट्टो का डिट्टो सवाल आया था। इस तरीके से लिखा था कि भाई फलानी फलानी शिप है, इसको लॉन्च किया गया, इसको कमीशन किया गया, इसको बेटा डी कमीशन किया गया, इसको बनाने वाला कौन है, ये पूछ रहा है एग्जामिनर। तो इसको भी याद रखना, इसको बनाने वाले का नाम है G R S E, garden reach ship builders engineers limited. इसका हेडक्वार्टर आपका कोलकाता में है। ओके, कहां पर? कोलकाता में इसका मुख्यालय स्थित है। क्लियर? अगला, नेशनल यूथ फेस्टिवल, ये आपका 12 जनवरी को रहेगा। अब ये जो नेशनल यूथ फेस्टिवल है ये हुबली और धारवाड़ में किनके द्वारा इनॉग्रेट किया जाएगा? तो 12 जनवरी को हुबली में और धारवाड़ में ट्विन सिटीज में राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किनके द्वारा किया जाएगा? तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया जाएगा। क्लियर है भाइयों? अगला, एक बुक है जिसका नाम है ब्लैक रिवर, इसके लेखक का नाम क्या? ब्लैक रिवर के लेखक का नाम है नीलांजना रॉय। ओके, नीलांजना रॉय ने इस किताब को लिखा black river, black river. Okay, नेशनल मैथमेटिक्स डे ये कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय गणित दिवस हम लोग 22 दिसंबर को मनाते हैं। ओके, नेशनल मैथमेटिक्स डे 22 दिसंबर। PETA India 2022 person of the year title किसको मिला है? ये एग्जाम में पूछा जाता है। पेटा कभी किसी को मिलता है, कभी किसी को मिलता है, कभी किसी को मिलता है। इस वर्ष की बात हो रही है 2022 का person of the year title PETA India के द्वारा किसको दिया गया है? तो बेटा ये दिया गया सोनाक्षी सिन्हा को। ओके, सोनाक्षी सिन्हा को। क्लियर। अगला, किनको अभी एईआरबी, एईआरबी है atomic energy regulatory board, atomic energy regulatory board में या यूँ कहें परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड में अभी तीन साल की अवधि के लिए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया मेरे भाई, फटाफट बताइए। ओके, बहुत बढ़िया। अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर बनेगा यहाँ पर अपना ऑप्शन नंबर वन दिनेश कुमार शुक्ला को। ओके, दिनेश कुमार शुक्ला को। क्लियर। अगला, thirteenth ministerial conference of World Trade Organization will be held in which city in 2024? तो विश्व व्यापार संगठन का, विश्व व्यापार संगठन का तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन 2024 में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो मित्रों ये रहेगा आपका यूएई के अबू धाबी में। कहां पर? यूएई के अबू धाबी में। क्लियर है। अगला, what is the name of fifth Scorpene submarine? ध्यान से सुनिएगा, एक है प्रोजेक्ट 75, ओके, और प्रोजेक्ट 75 के तहत अभी इंडियन नेवी को, भारतीय नेवी को पांचवी स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन को डिलीवर किया गया है। ठीक है, एक सबमरीन एक पनडुब्बी की बात हो रही है। प्रोजेक्ट 75 के तहत ये पांचवी स्कॉर्पियन सबमरीन है, कुल मिलाकर टोटल छह सबमरीन है इस प्रोजेक्ट के तहत। उसमें से जो पांचवी सबमरीन है इसको इंडियन नेवी को डिलीवर कर दिया गया है। ओके, और by the Mazagon Dock Ship Builders Limited. सवाल यह है कि इस सबमरीन का नेम क्या, what is the name of submarine, इसका नाम क्या? Sanat, Arjun, Samarth, Vinay, Ankit, everyone is saying Vagir, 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 INS Vagir, INS Vagir, INS Vagir. Okay, Abhishek well done, Ashok, Prachi well done मेरे भाई, बहुत बढ़िया, विद्याधर वेल डन। यहां पर आंसर बनेगा बेटा INS Vagir. Okay, INS Vagir. Rajya Sabha chairman Jagdeep Dhankhar साहब जो अपने वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, इन्होंने अभी किनको जो अपर हाउस का यानी कि राज्यसभा की बात हो रही है, राज्यसभा यानी कि अपर हाउस की बात हो रही है, अपर हाउस का जो वाइस चेयरपर्सन का पैनल है, ओके, उसमें यहां पर नॉमिनेट किया है। तो अभी हाल फिलहाल राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने उच्च सदन में उपाध्यक्षों के पैनल में किसे नामित किया है? तो यहां पर आंसर है पीटी उषा। ओके, पीटी उषा। अगला, सशस्त्र सीमा बल जिसको आप ssc बोलते हो, ssc ने अभी अपना फिफ्टी नाइन्थ रेजिंग डे मनाया था। ये आता ना इंडियन नेवी डे कौन सा है, इंडियन आर्मी डे कौन सा है, इंडियन एयरफोर्स डे कौन सा है। बात वैसे तो आपको 8 october, 4 दिसंबर, 15 जनवरी याद रहेगा, कोई भी डे याद रहेगा, लेकिन इसमें भी एक और एग्जामिनर पूछ लेता है कि भाई ये बताओ ये आर्मी डे, नेवी डे या फिर ये सशस्त्र सीमा बल का रेजिंग डे रहा है, ये कौन सा रहा है? तो ये फिफ्टी नाइन्थ रेजिंग डे रहा था। ओके, अब 20 दिसंबर को सवाल यह है कि जो ये ssc है इसकी स्थापना किस वर्ष में की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिरसठ में। ओके, 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को इसकी स्थापना की गई थी। करीम बेंजेमा, इन्होंने अभी रिटायरमेंट ले लिया है from international football. Okay, he is from which country? ये भाई किस देश से हैं? He is from which country? फटाफट बताइए।
ओके, ये किस कंट्री से हैं? बहुत बढ़िया बेटा, ये आपके फ्रांस से हैं। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस है। ओके, करेंसी यहाँ पर यूरो चलती है। यहाँ पर यूनेस्को का भी हेडक्वार्टर है। ओके, यूनेस्को का फ्रांस के पेरिस में। ओईसीडी का हेडक्वार्टर यहीं पर है। ओके, एफएटीएफ का हेडक्वार्टर यहीं पर है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर भी, आईईए का हेडक्वार्टर भी आपका यहीं पर है। ओके, फ्रांस का, फ्रांस के पेरिस में यूनेस्को, ओईसीडी, एफएटीएफ, आईईए सबके मुख्यालय यहीं पर है। एक बुक इसका नाम है fit at any age is authored by whom, ठीक है, फिट एट एनी एज इस, इस पुस्तक के लेखक कौन है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पीवी अय्यर के द्वारा लिखी गई। बुक एंड ऑथर से पूछ लेता फलानी फलानी बुक के ऑथर कौन है या इस व्यक्ति के द्वारा निम्न में से किस पुस्तक को लिखा गया है, इस तरीके का सवाल आ जाता है। तो फिट एट एनी एज इस पुस्तक के लेखक का नाम है PV Iyer, PV Iyer. Okay, अगला, which state government has launch friends of library programme? Okay, किस राज्य सरकार ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम शुरू किया है? जैसे अगर आप स्टेट गवर्नमेंट की योजनाएँ पढ़ते हैं, ओके, गवर्नमेंट स्कीम पढ़ते हैं, ठीक है, तो सिर्फ नेम पढ़िए और कुछ ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, ज्यादा हो तो पर्पस पढ़ लो, ठीक है, वो भी बहुत ज्यादा हो रहा है, सिर्फ नेम पढ़िए। लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है बेटा, पोस्टमार्टम कर दो, ठीक है, पूरी योजना को खोल दो, पूरी योजना को खोल दो, सारे अच्छे तरीके से उसके जितने भी पॉइंट बनते हैं सारे पकड़ के चलो। ओके, यहां पर आंसर बनेगा तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु के द्वारा ये फ्रेंड ऑफ लाइब्रेरी प्रोग्राम शुरू किया गया, तमिलनाडु। वेल डन मेरे भाई। एक बुक इसका नाम है the light we carry. Okay, the light we carry overcoming in uncertain times is written by whom? तो light we carry, the light we carry इस पुस्तक के लेखक का नाम है Michelle Obama. Okay, Michelle Obama, the light we carry, Michelle Obama. अच्छी किताब है, इसको ध्यान रखना, ठीक है। अपने जो जितेंद्र सिंह साहब है, इन्होंने प्रशासन गांव की ओर एक कैंपेन अभी इनॉग्रेट किया था। असल में गुड गवर्नेंस वीक 2022 के एक भाग के रूप में प्रशासन गांव की ओर कैंपेन इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया। मेरा सवाल यहां पर यह है कि जो गुड गवर्नेंस वीक है इसको कब से, किस दिन से किस दिन तक मनाया गया? थोड़ा अच्छा सवाल है नहीं वाला कि भाई किस दिन से किस दिन तक प्रशासन गांव की ओर अभियान के, या यूं कहें सुशासन सप्ताह, जो ये गुड गवर्नेंस डे है, ओके, सुशासन सप्ताह है, ये किस दिन से किस दिन तक मनाया गया, किस दिन से किस दिन तक? ओके, किस दिन से किस दिन तक मनाया गया? राइट आंसर बनेगा यहां पर अपना 19 से लेकर 25 december तक। Okay, next, which city has been selected for development under the Swadesh Darshan 2.0? दो योजना मैं पढ़ाता हूं आपको, एक प्रसाद योजना, दूसरी स्वदेश दर्शन योजना। स्वदेश दर्शन योजना भी 2.0। स्वदेश दर्शन योजना 2.0 के तहत अभी किन शहरों को चुना गया डेवलपमेंट के लिए? तो यहां पर आंसर बनता है एक नालंदा बेटा, दूसरा गया है। ओके, एक नालंदा, दूसरा गया। क्लियर। अभी हाल फिलहाल एक बीएसएफ के वेटरन और 1971 इंडो पाक वॉर के हीरो जिनका अभी निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो इनका नाम है भैरव सिंह राठौर। ओके, भैरव सिंह राठौर, ठीक है, ये नाम जरूर याद रखना।
उन्नीस सौ इकहत्तर इंडो पाक वॉर हीरो। अच्छा, किसी मूवी से ये इनके, इनके ऊपर एक मूवी भी बनी है, थोड़ा सा भी अगर आपको आइडिया हो कमेंट में लिख सकते हो इनके ऊपर कौन सी मूवी बनी है। ठीक है, इनके ऊपर कौन सी मूवी बनी है मेरे भाई, एक बार फटाफट से बता दीजिए। इन्होंने किसी मूवी में एक व्यक्ति का किरदार भी निभाया, बड़ा शानदार किरदार निभाया मेरे भाई। ठीक है, एक बार बताइएगा। अभी हाल फिलहाल 2032 जो ओलंपिक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है, ओके, 2032 का ओलंपिक की बात करें तो इसकी जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है इसके सीईओ के तौर पर किनको अपॉइंट किया गया है? तो सीईओ के तौर पर अपॉइंट किया गया सिंडी हुक को। ओके, नाम अच्छा है ना, Cindy Hook, Cindy Hook. Okay, तो सिंडी हुक 2032 का ओलंपिक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी, उसके सीईओ सिंडी हुक। क्लियर है भाई? बॉर्डर मूवी, वेल डन यार। सुनील शेट्टी का किरदार इन्हीं के, मतलब सुनील शेट्टी ने इन्हीं का किरदार निभाया था। ठीक है, <clears throat> next international human solidarity day, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस, ये किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष इसको हम लोग 20 december को, 20 december को मनाते हैं। अब देखो एक ये वाले जो मैंने सवाल लिखा लंबा चौड़ा है, बट है क्या वो समझिए। जो अडानी है ना, इनको अभी 6 एयरपोर्ट दिए गए थे लीज पे, और वो जो लीज है वो कितने सालों की लीज है ये मेरे को आपको बता, आपको मेरे को बताना है। सवाल यहाँ पर यह है कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने Lucknow airport, Jaipur airport, Mangaluru airport, Thiruvananthapuram, Ahmedabad और गुवाहाटी, 1 2 3 4 5 6, ये जी 6 एयरपोर्ट 2019 में अडानी ग्रुप को दे दिए थे। और ये जो दिए थे ये लीज पर दिए थे। सवाल है कितने सालों की लीज पर ये दिए गए थे, कितने साल? ठीक है, 20 नहीं बेटा, 50 सालों की लीज पर। ओके, 50 इयर्स की लीज पर दिए गए, 50 सालों की लीज पर, 50 सालों के लीज पर। Who has won 2022 FIFA world cup? तो ये फीफा वर्ल्ड कप 2022 का अर्जेंटीना ने जीता है। कुल मिलाकर 3 बार वर्ल्ड कप जीत चुका है। सबसे ज्यादा बार अगर किसी ने वर्ल्ड कप जीता है तो वो ब्राजील है। ब्राजील ने सबसे ज्यादा बार 5 बार वर्ल्ड कप जीता है। ओके, एक पैसेंजर फेरी सर्विस, एक गुड्स फेरी होती है, एक पैसेंजर फेरी सर्विस होती है। तो यात्री नौका सेवा अगले महीने से भारत और किस देश के बीच शुरू होने वाली है? तो यहाँ पर ऑप्शन देखें तो ये श्रीलंका है। ओके, तो भारत और श्रीलंका के बीच में एक पैसेंजर फेरी सर्विस शुरू होने वाली है। ओके, अगला देखिएगा, बाय डिफीटिंग विच टीम, किस टीम को हराकर इंडिया ने तीसरा T twenty world cup title अपने नाम किया था फॉर ब्लाइंड सक्सेसिव। ओके, तो किस टीम को हराकर भारत ने नेत्रहीनों के लिए लगातार तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब अपने नाम किया? ये वही वर्ल्ड कप है जिसके लिए युवराज सिंह है, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। ओके, युवराज सिंह, ये जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए थे। और T twenty world cup title अभी ये किस टीम के द्वारा जीता गया है? By defeating which team India won. अच्छा, किस टीम को हराकर इंडिया ने जीता है? तो ये बांग्लादेश है। ओके, बांग्लादेश, जिसकी कैपिटल है ढाका, करेंसी यहाँ पर चलती है टका, तो ढाका टका ढाका टका ढाका टका याद रखना। बांग्लादेश की बात करें तो इसके साथ भारत की एक एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है संप्रति। संप्रति ये एक एक्सरसाइज होती है भारत की इसके साथ। देखिए एक एक्सरसाइज और है, इसका नाम है बोंगो सागर। देखिए बोंगो सागर संप्रति भारत की दो एक्सरसाइज होती है इस देश के साथ। क्लियर, नेक्स्ट देखना बेटा, इंडियन वीमेन हॉकी टीम ने किसको हराकर एफआईएच नेशन कप अपने नाम किया है? तो स्पेन के वैलेंसिया में, स्पेन के वैलेंसिया में एफआईएच नेशन कप रहा था और इस एफआईएच नेशन कप को भारत के द्वारा जीता गया, भारतीय वीमेन हॉकी टीम के द्वारा जीता गया। सवाल है किसको हराकर? ओके, तो ये बेटा स्पेन रहा था, ठीक है, किसको हराकर? स्पेन को हराकर। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। करेंसी क्या चलती है? डॉलर। ओके, नीदरलैंड कैपिटल क्या है? Amsterdam. Okay, Amsterdam. Currency euro. Belgium capital क्या है, जरा ये बताइएगा यार कमेंट में, बेल्जियम की कैपिटल करेंसी क्या है? Japan capital Tokyo, currency yen. Spain की capital Madrid, currency euro. Belgium की मुद्रा क्या है और बेल्जियम की राजधानी क्या है, एक बार यार फटाफट बताइए। तीन यार बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके, धन्यवाद बच्चों। एक बार यार थोड़ा जोर लगा दो, इधर उधर शेयर कर दो। Okay, next, who has been re elected as the Ireland prime minister. अब ये दूसरे देशों के प्रधानमंत्री नियुक्त हो रहे हैं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, वैसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो होते हैं जिनके यहाँ से या तो कोई जहाँ पर कोई इवेंट चला, जैसे कतर है, कतर में इवेंट हुआ वहाँ के इंपॉर्टेंट बनेंगे, या भारतीय दल अगर कहीं पर गया, जैसे अभी अपने विदेश मंत्री साइप्रस गए उनके पूछ सकते हैं, अपने विदेश मंत्री साइप्रस के बाद ऑस्ट्रिया जाएँगे उसके पूछे जा सकते हैं, तो ये थोड़े ज्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं, इनको भी देखकर चला करिए। वैसे तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि आयरलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो लियो वरदाकर। ओके, लियो वरदाकर भारतीय मूल के हैं, आयरलैंड के प्रधानमंत्री लियो वरदाकर। नेक्स्ट, आईएनएस मुरमुगांव, असल में ये भी एक शिप है और ये प्रोजेक्ट 15B के तहत एक शिप है। अभी हम लोगों ने पढ़ी थी एक पनडुब्बी, ओके, सबमरीन, ये बात हो रही है कि शिप की, तो ये प्रोजेक्ट है 15B, वो था प्रोजेक्ट 75। तो प्रोजेक्ट 15B के तहत एक इंडियन नेवी की शिप, इसका नाम है मुरमुगांव, इसको अभी कमीशन किया गया, ओके, कमीशन किया गया, सेवाओं में शामिल किया गया है। इसको किसने बनाया है, इसको बनाने वाले का नाम क्या बताओ जरा, <clears throat> इसको बनाने वाले का नाम क्या बेटा, इसको बनाने वाले का नाम क्या है? बहुत बढ़िया, ओके, आंसर बनेगा यहाँ पर Mazagon dock ship builders limited. Okay, Mazagon dock ship builders limited. Next, who has been appointed first chancellor of Gati Shakti Vishwavidyalaya, ये एग्जाम का सवाल है आपका, ठीक है। तो ये जो गति शक्ति विश्वविद्यालय, इसके पहले चांसलर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह अश्विनी वैष्णव। ओके, अश्विनी वैष्णव को अपॉइंट किया गया। कैस्पर रुड, इन्होंने 2022 का स्टीफन एडबर्ग स्पोर्ट्समैनशिप अवार्ड जीता है। ओके, 2022 का स्टीफन एडबर्ग स्पोर्ट्समैनशिप अवार्ड ये कैस्पर रुड के द्वारा जीता गया। ये किस देश से है? तो ये आपके नॉर्वे से है। ओके, नॉर्वे से। क्लियर। सर्बिया की कैपिटल क्या? Belgrade, currency dinar. Russia capital Moscow, currency rouble. Denmark capital Copenhagen, currency krone. Norway capital Oslo, currency krone. Okay, ये जरूर याद रखना। डेनमार्क की कोपेनहेगन क्रोन, नॉर्वे की ओस्लो क्रोन हो गई। ओके, रशिया आपकी Moscow rouble, Serbia Belgrade dinar. Clear है भाइयों? Next, who has won Mrs World 2022 title? Mrs World 2022 का टाइटल किसके नाम रहा था? Sir Graham Kausal. Okay, sir Graham Kausal, ये नाम याद रखना, सर ग्राम कौशल। अगला, इंटरनेशनल माइग्रेंट डे कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये आपका 18 december को रहता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस ये आपका 18 december को मनाया जाता है। क्लियर है भाइयों? नेक्स्ट, हनुक्का। हनुक्का किस देश का एक फेस्टिवल है? अब अपने देश में असम की बात करें, बिहू फेस्टिवल हो गया भाई, ठीक है, केरल की बात करें ओनम फेस्टिवल हो गया। उसी प्रकार ये जो हनुक्का फेस्टिवल है ये किस देश का है? देखे तो सही कितने लोग इसको बता पाएंगे। हनुक्का फेस्टिवल किस देश का है? सरग्राम कौशल, वो तो आंसर हो गया बेटा। अब बताओ हनुक्का फेस्टिवल किस देश का है? Hanukkah festival, okay Ravi, Mayank, Sunil, well done बेटा। पहले तो शुक्रिया यार जो इतनी सुबह उठकर आए, क्योंकि जब मैं अभी ड्राइव करके आ रहा था भाई अंधेरा ही छाया हुआ था, ठीक है। बहुत सारे बच्चे होंगे जो कहीं ना कहीं जिन्होंने अपना पूरा रूटीन चेंज किया होगा आज के लिए, तो शुक्रिया यार मेरे दोस्त, तहे दिल से शुक्रिया, आप लोगों का इतना प्यार देखने को मिल रहा है मेरे को। ओके, बहुत बढ़िया। यहां पर आंसर बनता है इजराइल। ओके, इजराइल। अभी इसके प्राइम मिनिस्टर चुन लिए गए बेंजामिन नेतन्याहू। ओके, बेंजामिन नेतन्याहू इस देश के प्रधानमंत्री बने नए। Who has been re-elected as the Denmark Prime Minister? तो डेनमार्क के प्रधानमंत्री के रूप में किसे फिर से चुना गया है? तो ये है आपके मैते फ्रेडरिस। देखो नाम थोड़ा पढ़ने में टफ है बट कोई दिक्कत नहीं, मैटे फ्रेडेरिक्सन। ओके, फ्रेडेरिक्सन। तो ये जो मैटे फ्रेडेरिक्सन है इनको डेनमार्क का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। अगला, act local to go global, ये वर्ल्ड सिटी डे की थीम है। अक्सर पूछ लिया जाता है कि ये जो दिन है ये इस दिन मनाया गया, इसका विषय क्या है या इसका थीम क्या है, या फिर थीम गिवन होगा पूछ लेगा डे क्या है। तो मैंने वही किया है, थीम गिवन है आपका वर्ल्ड सिटी डे का विषय act local to go global. इसको किस दिन मनाया जाता है, इसको किस दिन मनाया जाता है? ओके, तो आंसर बनेगा बेटा 31 october को world city day. Okay, next, एक युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज रही थी। असल में युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज होती किस देश के साथ है? तो भारत की यूएसए के साथ जो एक्सरसाइज है उसमें युद्ध अभ्यास है, वज्र प्रहार है, कोप इंडिया है, टाइगर ट्रंप है। ओके, ये एक्सरसाइज है। इसमें से ये युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज है ये आपकी किस शहर में आयोजित की गई थी? ओके, तो ये आपकी रही थी बेटा उत्तराखंड के औली में। ओके, उत्तराखंड के औली में। इसे याद रखना कि इंडिया ने अभी एक युद्ध अभ्यास, एक मिलिट्री ड्रिल है यूएस के साथ ऑर्गेनाइज की थी और ये कहां पर रही थी? उत्तराखंड के औली में। ओके, एक किताब है इसका नाम है दिल्ली यूनिवर्सिटी, ये आपके एग्जाम का सवाल बन सकता है। दिल्ली यूनिवर्सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? बताइए मेरे भाई। A B C D E एक दो तीन चार पांच जो भी लिखना बेटा लिख दो, फटाफट से बताइए कि इस पुस्तक के लेखक कौन है। दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी पुस्तक के लेखक, दिल्ली यूनिवर्सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत बढ़िया, आंसर बनेगा हरदीप सिंह पुरी। ओके, हरदीप सिंह पुरी। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू है, इन्होंने इंडिया वाटर जो वीक है इसको ग्रेटर नोएडा में इनॉग्रेट किया था, या यूं कहें 1 november को ग्रेटर नोएडा से इंडिया वाटर वीक है इसको इन्होंने इनॉग्रेट किया था।
इनमें से कौन सा देश है जो कि इस इंडिया वाटर वीक में पार्टनर कंट्री रहा था? पूछ लेता है पार्टनर कंट्री कौन सा है, ठीक है, फोकस कंट्री कौन सा है या फिर फोकस स्टेट कौन सा है, ये सवाल बनते हैं। तो ये जो इंडिया वाटर वीक है ग्रेटर नोएडा में रहा था। सवाल ये है कि यहां मतलब इसको इनॉग्रेट किया गया था द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा वहां से। सवाल है पार्टनर कंट्री कौन है, तो इसमें डेनमार्क भी पार्टनर कंट्री रहा, सिंगापुर भी, फिनलैंड भी। तो यहां पर आंसर बनेगा all of the above. Okay, all of the above. कुछ लोग यहां पर सिंगापुर भी बोल रहे हैं बेटा, all of the above right answer बनेगा। क्लियर, अगला देखना। Next, who has been elected as a new president of Brazil? Brazil के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने लुइस या लूला डा सिल्वा, ठीक है, नाम याद रखना मजेदार है, Lula da Silva. Okay, Lula da Silva, ठीक है, ये नाम याद हो जाएगा, लूला डा सिल्वा, ठीक है, लुइस लूला डा सिल्वा, इनका नाम याद रखना, ये ब्राजील के नए राष्ट्रपति। ओके, नेक्स्ट यार, शंकर मुथुस्वामी, ठीक है, इनको अभी badminton world federation world junior badminton championship award से नवाजा गया है। ओके, तो ये जो BWF badminton world federation world junior badminton championship रही थी, इसमें सिल्वर मेडल किसको मिला है? सिल्वर मेडल नवाजा नहीं के सिल्वर मेडल किसको मिला है? शंकर मुथुस्वामी को। सवाल यहां पर यह है कि ये तो इस, ये इवेंट जो रहा था स्पेन में रहा था, शंकर मुथुस्वामी किस स्टेट से है? Shankar Muthuswamy is from which state? Okay, Shankar Muthuswamy, बहुत बढ़िया आंसर यहां पर तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु। हेल्थ मिनिस्टर का नाम है अपने मनसुख मंडाविया, ये अपने स्वास्थ्य मंत्री हैं। इन्होंने इंडिया कैंप 2022 को किस शहर में इनॉग्रेट किया था? इंडिया कैंप 2022 को तो इन्होंने इनॉग्रेट किया था इसको नई दिल्ली में। ओके, कहां पर बेटा? नई दिल्ली में। धर्मेंद्र प्रधान साहब की बात करते जो कि अपने एजुकेशन मिनिस्टर है। ओके, इन्होंने अभी एग्रीमेंट किया है फीफा के साथ और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के साथ। All India football federation FIFA के साथ धर्मेंद्र प्रधान साहब के द्वारा समझौता किया गया था। एक इनिशिएटिव इसका नाम है फुटबॉल फॉर स्कूल इसके लिए। ओके, सवाल मेरा यह है कि जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है इसकी स्थापना कब हुई थी? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब की गई थी? तो आंसर बनेगा मेरे भाई 1937 को, 1937 को इसकी स्थापना की गई थी। क्लियर है? All India football federation formation हुआ 1937 में, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली है और प्रेसिडेंट का नाम है कल्याण चौबे। ओके, कल्याण चौबे, चौबे जी का नाम याद रखना। किसको हराकर, ये मतलब एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा आपका, टॉप मोस्ट या यू कहें बेस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज में इसे सुपर बेस्ट मानिएगा। सवाल यह कि जो अभी ये फ्रेंच ओपन सुपर 750 टाइटल रहा था, ओके, इसमें पुरुष मेंस डबल का जो खिताब है वो सत्विक साईराज रंकी रेड्डी ने और चिराग शेट्टी ने जीता है। ध्यान से सुनिएगा, फ्रेंच ओपन सुपर 750 जो टाइटल रहा था उसमें मेंस डबल का खिताब किसने जीता है? सत्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने। सवाल ये किसको हराकर ये टाइटल इन्होंने जीता है? ये थोड़ा एक स्टैंडर्ड हो गया, ऊपर हो गया सवाल, बट यार पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये लू चिंग याओ और यांग पो हैन, <laughs> ठीक है, याद हो गया, लू चिंग हाओ, ठीक है, लू चिंग याओ, याओ, ठीक है, लू चिंग याओ, या फिर ऐसे याद सुन लो, लू चिंग पढ़ लो, लू चिंग यांगपो, लू चिंग यांगपो, लू चिंग यांगपो, लू चिंग यांगपो, याद हो गया। लू चिंग यांगपो को हराकर सत्विक राय साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने फ्रेंच ओपन अपने नाम किया था। नेक्स्ट, एक बुक इसका नाम है रिकैलिब्रेट, इसके ऑथर का नाम क्या है? रिकैलिब्रेट के ऑथर का नाम है PK Mishra and N K Singh. Okay, तो पीके मिश्रा और एनके सिंह इन्होंने किताब लिखी रिकैलिब्रेट, रिकैलिब्रेट।
ये एग्जाम का सवाल बना था विजिलेंस अवेयरनेस वीक 2022, ओके, इसको 6 november तक मनाया गया था, 31 october से लेकर Sardar Vallabh Bhai Patel, okay, national unity day, ये आपका कब आता है जरा प्लीज कमेंट में बताइएगा। थर्टी फर्स्ट ऑफ october 2022, ओके, इससे 6 november 2022 तक, 31 october से 6 november तक विजिलेंस अवेयरनेस वीक रहा था, सतर्कता जागरूकता सप्ताह। इसका विषय क्या था, इसकी थीम क्या थी, इसका विषय क्या था बेटा, इसके विषय क्या था? ओके, बहुत बढ़िया, 31 october यूनिटी डे, बहुत बढ़िया, वेल डन यार, अति सुंदर, वेल डन यार। यहां पर जो आंसर बनेगा वो है अपना corruption free India for a developed nation. Okay, corruption free India for a developed nation. Next यार, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी जो ये मेज गार्डन और मियावाकी फॉरेस्ट है ये किस शहर में इनॉग्रेट किया है? ओके, मेज गार्डन और मियावाकी फॉरेस्ट इसको इन्होंने समर्पित किया था गुजरात के एकता नगर में। तो गुजरात के एकता नगर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक भूल भुलैया उद्यान और मियावाकी वन समर्पित किया था। ओके, इंडियन अंडर 21 जो मेंस हॉकी टीम है इसने किस टीम को हराकर सुल्तान ऑफ जोहर कप 2022 अपने नाम किया? पहले तो यह सुनो, सुल्तान ऑफ जोहर कप जो रहा था ये मलेशिया में रहा था। सुल्तान ऑफ जोहर कप आपका हॉकी से संबंधित है। ये अंडर 21 इंडियन टीम ने जीता है या भारत ने जीता है, किस देश को हराकर? ओके, भारत ने किस देश को हराकर जीता था बताइएगा मित्रों। भारत ने टाइटल किस देश को हराकर अपने नाम किया था? वेल डन, ऑस्ट्रेलिया। ओके, अपना आंसर बनेगा यहां पर ऑस्ट्रेलिया। डन, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट, किसने कोलंबिया को हराकर 2022 का अंडर 17 वीमेन वर्ल्ड कप अपने नाम किया था? फाइनल जो मैच रहा था ये नवी मुंबई में डीवाई पाटिल स्टेडियम में रहा था। ओके, भारत में नवी मुंबई में, महाराष्ट्र नवी मुंबई, यहां पर डीवाई पाटिल स्टेडियम में फाइनल रहा था 2022 का अंडर 17 वीमेन वर्ल्ड कप का। कोलंबिया को हराकर किसने जीता था? तो ये स्पेन रहा था। ओके, स्पेन ने हराकर ये जीता था कोलंबिया को। क्लियर। नेवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का जो सेकंड एडिशन है ये किस शहर में रहा? नेवल कमांडर कॉन्फ्रेंस का, तो बेटा ये रहा नई दिल्ली में। ओके, नई दिल्ली में। नेक्स्ट, आईएमटी ट्राइलेट क्या है? ट्राइलेट मतलब है ट्राइलेटरल एक्सरसाइज। ट्राइलेटरल मतलब जिसमें तीन देश हैं। अब इसमें एक इंडिया है, मोजाम्बिक है और तंजानिया है। इंडिया, मोजाम्बिक, तंजानिया, इन तीनों के बीच में एक एक्सरसाइज रही थी, उसका पहला संस्करण रहा था, इसका नाम ट्राइलेट है। ओके, और ये कहां पर रही थी? ये एक्सरसाइज वही पूछा गया कहां पर रही थी, तंजानिया में रही थी। ओके, दर इस सलाम में, तंजानिया के दर इस सलाम में, तंजानिया की कैपिटल है मेरी दो दो माँ, मेरी दो दो माँ, ठीक है, समझ रहे हो मेरे भाई, एक मूवी नहीं थी मेरे दो दो बाप, मेरे दो दो बाप, मेरे दो दो बाप, वैसे बेटा मेरी दो दो माँ, मेरी दो दो माँ, मेरी दो दो माँ, ठीक है। Dodoma is the capital of Tanzania. Currency यहां पर चलती है शिलिंग। ओके, और तंजानिया के दर इस सलाम में आईएमटी ट्राइलेटरल ये एक्सरसाइज रही थी, इसको ट्राइलेट इन शॉर्ट हम लोग बोल रहे हैं। ये भारत की मोजाम्बिक और तंजानिया के साथ एक्सरसाइज रही थी।
मोजाम्बिक की कैपिटल है मपूतो, करेंसी चलती है मैटिकल। ओके, कैपिटल क्या है? मपूतो, करेंसी चलती है यहाँ पर मैटिकल। इंडियन नेवी ने अभी एक एक्सरसाइज रही थी जो कि विशाखापट्टनम में रही थी और वो सिंगापुर के साथ रही थी। सिंगापुर के साथ एक्सरसाइज है सिम्बेक्स, बोल्ड कुरुक्षेत्र और Agni warrior. Okay, SIMBEX, bold Kurukshetra, Agni warrior, तीन एक्सरसाइज है। सवाल यह कि इन तीनों में से कौन सी एक्सरसाइज रही थी, तो आंसर बनेगा यहाँ पर ये रहा। देखो, सिम्बेक्स एक्सरसाइज भारत की सिंगापुर के साथ है, विशाखापट्टनम में रही थी और इसका ये ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन रहा था। ये जो धर्म गार्जियन एक्सरसाइज है ये भारत की जापान के साथ है। ओके, जापान के साथ। ये जो अल नगा एक्सरसाइज है ये भारत की ओमान के साथ है। ये जर जैर अल बहर भी ये ओमान के साथ है, ठीक है। और ये जायद तलवार, ये बता सकते हो जायद तलवार भारत की किस देश के साथ एक्सरसाइज है? ओके, जायद तलवार भारत की किस देश के साथ एक्सरसाइज है? ठीक है, मेरी दो दो गर्लफ्रेंड, आ बेटा क्या बात है, वाह प्यारे, ठीक है, बड़ा भविष्य खतरे में है, बड़े सूते जाओगे, ठीक है। रात में बात करो, हेलो, उधर से पिताजी की लात पड़ेगी और कहीं तुम्हारे फोन पे बेटिंग आ गया बेटा तो फिर समझ लो क्या क्या कहाँ कहाँ लात पड़ेगी। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो तो सुधर जाओ, ठीक है। बहुत बढ़िया, ये यूएई के साथ है, ठीक है, यूएई के साथ है। Okay, next, which state has bagged the prestigious Skoch award? Okay, किस स्टेट ने अभी स्कॉच अवार्ड जीता है in the women and child development category for his for its popular scheme Lakshmi Bhandar Yojana? तो लक्ष्मी भंडार योजना के लिए किस राज्य के द्वारा स्कॉच अवार्ड जीता गया? तो बेटा ये रहा था वेस्ट बंगाल। ओके, वेस्ट बंगाल रहा था। नेक्स्ट, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी ने ऑफिशियली अभी किन को अपना एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अपॉइंट किया है? तो इन्होंने अपॉइंट किया था ली जी योंग को। ओके, ली जी योंग को, ली जी योंग को। इंडिया ने अभी यूनाइटेड नेशन ट्रस्ट फंड जो है फॉर काउंटर टेररिज्म, इसमें कितना कंट्रीब्यूट किया है? तो भारत ने आतंकवाद निरोध के संयुक्त राष्ट्र ट्रस्ट फंड के लिए कितना योगदान दिया बेटा? तो पांच लाख डॉलर का। ओके, फाइव लाख डॉलर का। क्लियर, फाइव लाख डॉलर। नेक्स्ट बेटा रेड बुल की बात हो रही है यहां पर। रेड बुल टीम है मैक्स वर्स्टापेन की, मैक्स वर्स्टापेन रेड बुल टीम से है। इन्होंने मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्री जीत लिया था 2022 में और इसके साथ इनका ये कौन सी भी जीत रही थी एक सिंगल सीजन में। ओके, तो इनकी टोटल मिलाकर चौदह जीत रही थी और चौदहवीं जीत कौन सी थी? Mexico City grand prix. Union cabinet ने अभी हाल फिलहाल कहा कि होलोंगी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का नाम दोनी पोलो एयरपोर्ट किया गया था। बहुत बढ़िया, होलोंगी एयरपोर्ट का नाम क्या है? दोनी पोलो एयरपोर्ट। ये किस राज्य में है? तो ये बेटा अरुणाचल प्रदेश में। ओके, कहां पर? अरुणाचल प्रदेश में। क्लियर है, अरुणाचल प्रदेश में। फिक्की की बात होती है, फिक्की के जो नए अध्यक्ष बनाए गए इनका नाम है सुब्रकांत पांडा। ओके, सुब्रकांत पांडा, इन्होंने किसका स्थान लिया है? संजीव मेहता की जगह पर सुब्रकांत पांडा, इनको फिक्की का अध्यक्ष बनाया गया। नेक्स्ट यार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल फिलहाल United Nation Relief and Work Agency, okay, इसमें कितना पैसा कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन के तौर पर दिया है? तो United Nation Relief and Work Agency for फिलिस्तीन refugee, इसमें भारत की तरफ से कितना कंट्रीब्यूशन रहा था बेटा? 2.5 million US dollar. Okay, 2.5 million US dollar. Clear है भाइयों? डन। ओके यार, लाइक करते चलिएगा।
लाइक करते चलिएगा सेशन को please. Okay, next, which state has hosted the CANCO conference? Okay, CANSO conference की बात हो रही है, civil air navigation service organisation conference. Okay, civil air navigation service organisation conference ये कहां पर रही थी? तो ये रही थी आपके गोवा में। ओके, गोवा में। Next, fifteenth urban mobility India conference, okay, cum expo, ये कहां पर रही थी? तो पंद्रहवां अर्बन मोबिलिटी इंडिया सम्मेलन ये कहां पर आयोजित किया गया था? तो ये रहा था केरल के कोची में बेटा। कहां पर? केरल के कोची में। Clear. Next, prime minister Narendra Modi ji ने मानगढ़ जो धाम है उसको नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया। अब सवाल यह है कि ये किस राज्य में है, ओके, या किस डिस्ट्रिक्ट में है? मानगढ़ धाम किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो राजस्थान के बांसवाड़ा की बात हो रही है, वहां पर मानगढ़ धाम है, इसको नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया गया, राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया। नेक्स्ट, किनको फर्स्ट केरल ज्योति अवार्ड के लिए चुना गया? तो ये जो पहला केरल ज्योति पुरस्कार है इसके लिए किसको चुना गया था? तो इसके लिए चुना गया था एम टी वासुदेवन नायर को। Okay, M T Vasudevan Nair. Ministry of education ने अभी हाल फिलहाल परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स जारी किया था। यह पूछा जा सकता है कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जारी किया गया था राज्य के लिए और केंद्र शासित प्रदेश के लिए फॉर द ईयर 2020-21 के लिए। कितने स्टेट है जिन्होंने लेवल टू अचीव किया है? ओके, कौन से स्टेट है जिन्होंने की लेवल टू, जिनका स्कोर 901 से 950 के बीच में रहा है, इन कितने स्टेट के द्वारा इस लेवल को अचीव किया गया है? कितने स्टेट के द्वारा? तो बेटा कुल मिलाकर सात स्टेट रहे थे। ओके, सात state. Which word has been chosen as the Collins Dictionary word of the year? Okay, तो Collins Dictionary word of the year के रूप में किस शब्द को चुना गया? किस शब्द को Collins Dictionary word of the year के रूप में चुना गया? तो ये आपका रहा था perma crisis. Okay, perma crisis, perma crisis. University grant commission ने भारतीय भाषा दिवस प्रपोज किया है कि हम लोग इस दिन को भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाएंगे। अब ये जो भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाया जाएगा, किस दिन को मनाया जाएगा? तो ये बनता है यहां पर ग्यारह december को। ओके, ग्यारह december को प्रपोज किया गया है, इनके द्वारा भी प्रपोजल है ये, ठीक है, प्रस्ताव है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने कहा है कि भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाए जाने का एक प्रस्ताव है, किस दिन को? ग्यारह december को। क्लियर है भाई, ग्यारह december. किस कंपनी ने पहला इंटरसिटी लॉजिस्टिक प्रोवाइडर, अच्छा देखो ध्यान से सुनना, ये जो ओएनडीसी नेटवर्क है, open network for digital commerce network है, इसको ज्वाइन करने वाला पहला इंटरसिटी लॉजिस्टिक प्रोवाइडर कौन सा है? पहला इंटरसिटी लॉजिस्टिक प्रोवाइडर बताइए मेरे भाई, पहला इंटरसिटी लॉजिस्टिक प्रोवाइडर कौन सा है? बहुत बढ़िया, यहां आंसर है ship rocket. Okay, ship rocket, ये नाम याद रखना, शिप रॉकेट। नेक्स्ट, Insurance regulatory development authority of India ने अभी एक हेल्थ इंश्योरेंस कंसल्टेटिव कमेटी बनाई है, ठीक है। हेल्थ इंश्योरेंस कंसल्टेटिव कमेटी, जो हेल्थ इंश्योरेंस है इसके यूनिवर्सलाइजेशन को लेकर लोग ज्यादा से ज्यादा अपने लिए हेल्थ इंश्योरेंस कराएँ, उसको उसके यूनिवर्सलाइजेशन के लिए लोगों को अवेयर करने के लिए कमेटी बनाई गई। उस कमेटी के चेयरमैन का नाम क्या है? इस कमेटी के चेयरमैन का नाम है राकेश जोशी। आईआरडीएआई ने एक और कमेटी बनाई थी एक सस्ती दर पर रूरल पॉपुलेशन के लिए इंश्योरेंस पैकेज अवेलेबल कराने के लिए, कॉम्प्रिहेंसिव कवर के लिए, ओके, अफोर्डेबल इंश्योरेंस अवेलेबल कराने के लिए रूरल पॉपुलेशन के लिए। इस कमेटी के हेड कौन है? इस कमेटी के हेड का नाम है थॉमस एम देवसिया। एक और कमेटी है एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशन है, जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, उनके अक्रेडिटेशन और असेसमेंट को और मजबूत करने के लिए कमेटी बनाई गई। उस कमेटी के हेड का नाम क्या है? के राधाकृष्णन। ओके, तीनों committee back to back important है। कमेटी, पैनल है, ये जो टास्क फोर्स है, इनसे पूछ लिया जाता है कि फलानी फलानी कमेटी के हेड कौन है, तो इसको भी याद रख के चलेंगे। नेक्स्ट यार, अडानी न्यू इंडस्ट्री लिमिटेड की बात करते हैं। इन्होंने एक विंड टर्बाइन है, इसको कंस्ट्रक्ट किया है। किस शहर में, किस शहर में इसको कंस्ट्रक्ट किया गया? ये बेटा गुजरात के मुंद्रा में। ओके, तो गुजरात के मुंद्रा की बात हो रही है। यहाँ पर अडानी न्यू इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने पवन टर्बाइन का निर्माण किया, ओके, विंड टर्बाइन का निर्माण किया। ओके, कौन से स्टेट है जो कि ट्रैक एशिया कप 2022 साइकिलिंग टूर्नामेंट है इसको होस्ट करेगा? तो ट्रैक एशिया कप 2022 साइकिलिंग जो टूर्नामेंट है उसकी मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो ये राज्य है बेटा यहाँ पर केरल। ओके, केरल के द्वारा इसकी मेजबानी की जाएगी, केरल के द्वारा। नेक्स्ट, आर प्रज्ञानंदा, इन्होंने एक एशिया कॉन्टिनेंटल चेस चैंपियनशिप रही थी नई दिल्ली में, उसमें ओपन सेक्शन इनके नाम रहा था, यानी जो मेन सेक्शन है वो इन्होंने जीता था। तो जो एशियन कॉन्टिनेंटल चेस चैंपियनशिप है नई दिल्ली में रही थी, इसमें ओपन सेक्शन किसने जीता था? आर प्रज्ञानंदा ने। ओके, अभी इनको अवार्ड भी दिया गया था, एनी आइडिया किस अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है? ओके, और ये किस स्टेट से है? ये तमिलनाडु से। किस स्टेट से बेटा? तमिलनाडु से। जो ये पी एन पीवी नंदीदा है, ओके, पी वी नंदीधा, इन्होंने भी ये जो एशियन कॉन्टिनेंटल चेस चैंपियनशिप थी वो जीती है, बट इन्होंने वीमेन सेक्शन में जीती है। सवाल ये कि she is from which state, ये भी सेम स्टेट से है, तमिलनाडु से। ओके, तमिलनाडु से। क्लियर है भाई? तमिलनाडु। अगला, एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड, इसने अनाउंस किया है कि इसके नए सीईओ ये होंगे। अब सवाल है कि बेटा इसके नए सीईओ कौन होंगे? तो विशाल कपूर। ओके, तो कहा गया है कि जो ये एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड है इसके नए सीईओ का नाम है विशाल कपूर। ओके, विशाल कपूर। ध्यान से सुनेगा, फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा, फ्रांस सरकार के द्वारा knight of order of merit, okay, इससे किनको सम्मानित किया गया? Knight of order of merit से किसको सम्मानित किया गया? अरुणा साईराम। अरुणा साईराम, क्लियर है भाइयों? अरुणा साईराम। नेक्स्ट यार, वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ साहब की बात करते हैं। इन्होंने अभी एक एग्री और agri and food technology fair है इसको इनॉग्रेट किया है। किस शहर में इसको इनॉग्रेट किया गया है?
दोस्तों अब सुबह आपको डेली सात बजे मेरे साथ लाइव जुड़ना है। जितने भी मेरे भाई बंधु हैं आज मेरे साथ पहली दफा जुड़ रहे हैं, पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेटा। सुबह सात बजे डेली बेसिस पे आपको जुड़ना है। कल मैं सात बजे आपके साथ जुड़ूँगा। एक जनवरी और दो जनवरी के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का डिस्कशन करेंगे। एमसीक्यूज भी होंगे उसमें, डिटेल्ड करंट अफेयर्स भी होंगे, स्टैटिक भी होगा, सब कुछ आपको मिलेगा। तो जितने भी नए बच्चे जुड़े बेटा कल से रेगुलर हो जाएगा। ओके, यहां पर आंसर बनता है चंडीगढ़। ठीक है, कहां पर? चंडीगढ़ में रहा था। क्लियर भाई, चंडीगढ़ में। अगला देखिएगा, Who led Indian delegation to attend 27th session of Conference of Party? तो ये जो सीओपी रहा था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी रहा था, ठीक है, सीओपी 27, ये कहां पर रहा था? इजिप्ट के शर्म अल शेख में। क्लियर है भाई, इजिप्ट के शर्म अल शेख में। अब सवाल यहां पर यह कि भारतीय दल का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था, इंडियन डेलीगेशन का? तो ये तो भूपेंद्र यादव साहब। ओके, तो भूपेंद्र यादव साहब इन्होंने 27th जो सेशन रहा था कॉप 27 का, इसका नेतृत्व किया था। ठीक है, कहां पर रही थी? इजिप्ट के शर्म अल शेख में। नेक्स्ट, एक फिश म्यूजियम है अपने तरीके का पहला नॉर्थ ईस्ट में, इसको कहां पर किस राज्य में सेटअप किया जाएगा? बताइए मेरे भाई, नॉर्थ ईस्ट में किस राज्य में इसको सेटअप किया जाएगा? बहुत बढ़िया, वेल डन। आंसर बनेगा option number one Arunachal Pradesh. Okay, Arunachal Pradesh. इसके अलावा बेटा अभी आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, बट उससे पहले एक चीज इंपॉर्टेंट कि आज डबल वैलिडिटी है, ओके, एंड न्यू ईयर है तो आज लास्ट डे, वैसे कल एक हफ्ते से डबल वैलिडिटी चली रही है, तो जितने भी मेरे भाई बंधु इनरोल कराने से रह गए थे bank महापैक में या महापैक प्लस में, ssc महापैक में, adda के महापैक में, वॉरियर प्रो बैच में, किसी भी बैच में, तो आज एडमिशन ले लीजिएगा, क्योंकि आज लाइव क्लासेस पे भी डबल वैलिडिटी है और आपके महापैक पर भी है। बजाय 77 के 78% डिस्काउंट मिलेगा। कोड याद रखना अपने भाई का Y one six eight, okay, Y one six eight. Next यार, Ranipur tiger reserve has become fifty third tiger reserve of India. Okay, ये किस स्टेट में है? तो ये आपकी है उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में Amangarh tiger reserve, Pilibhit tiger reserve, एक और टाइगर रिजर्व है Ranipur tiger reserve. Okay, Amangarh, Pilibhit tiger reserve, अब एक और आ गई ये Ranipur tiger reserve. Dudhwa national park तो आपको पता ही है मेरे भाई। नेक्स्ट, जो जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन रहा था in the month of October, ये कितना रहा था? तो in the month of October it was one lakh fifty one thousand seven hundred eighteen crore rupees. Okay, इसको जरूर याद रखेंगे हम लोग यहां पर कि ये जो जीएसटी कलेक्शन रहा था, जीएसटी रेवेन्यू रहा था आपका अक्टूबर महीने में कितना था? एक लाख इक्यावन हजार सात सौ अठारह करोड़ रुपए। ओके, और ये जो था वो सेकंड हाईएस्ट रहा था, इससे ज्यादा हाईएस्ट एक महीने में और रहा था, और वो महीना आपका था April महीना। April महीने में जो जीएसटी कलेक्शन रहा था, April महीने में जीएसटी कलेक्शन, एक सेकंड, April महीने में जो जीएसटी कलेक्शन था वो था एक लाख सड़सठ हजार पांच सौ चालीस करोड़ रुपए, ये बेटा हाईएस्ट रहा था। सेकंड हाईएस्ट अक्टूबर महीने में रहा था एक लाख इक्यावन हजार सात सौ अठारह करोड़ रुपए, एक लाख इक्यावन हजार सात सौ अठारह करोड़। ओके, नेक्स्ट यार, ट्वेंटी फ़र्स्ट मीटिंग, अब जरा समझना, ये जो संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है एससीओ है, ओके, एससीओ के दो पार्ट है, दो समिट होते हैं, एक हेड्स ऑफ़ गवर्नमेंट का और एक हेड्स ऑफ़ स्टेट का, ओके। अभी जो हेड्स ऑफ़ स्टेट का समिट है इसमें देश के लीडर पार्टिसिपेट करते हैं और जो हेड्स ऑफ़ गवर्नमेंट का समिट है इसमें देश के रिप्रेजेंटेटिव पार्टिसिपेट करते हैं। क्लियर है? अब ये जो रिप्रेजेंटेटिव रहे थे इस वर्ष का जो हेड्स ऑफ़ गवर्नमेंट का समिट रहा था 2022 वाला, ये चाइना ने होस्ट किया था, ठीक है, वैसे वर्चुअली रहा था, चाइना ने होस्ट किया था। इसमें भारत की तरफ़ से एस जयशंकर साहब ने पार्टिसिपेट किया था। जो हेड्स ऑफ़ स्टेट है इसमें देश के लीडर जैसा कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पार्टिसिपेट करते हैं। दो बाईस का जो समिट रहा था ये उज्बेकिस्तान के समरकंद में रहा था, ठीक है, कहां पर? उज्बेकिस्तान के समरकंद में। अब सवाल यहां पर ये क्या पूछा गया, ये पूछा है हेड्स ऑफ़ गवर्नमेंट का, और इसमें किसने रिप्रेजेंट किया था ये पूछा गया, तो एस जयशंकर साहब। ओके, एस जयशंकर साहब, क्लियर है भाइयों, डन, एस जयशंकर, ठीक है, डन मेरे भाई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एससीओ इसका फॉर्मेशन हुआ था 2001 में, ठीक है, हेडक्वार्टर चाइना के बीजिंग में है, ठीक है, इसको याद रखना। इसके साथ साथ टोटल मिलाकर नौ देश इसके मेंबर है। नौ देश में कौन कौन से हैं? ईरान है, चाइना है, ईरान इसका नौवां मेंबर बना है, ईरान, ठीक है। सेक्रेटरी जनरल का नाम है झैंग मिंग, झैंग मिंग इसके सेक्रेटरी जनरल है। नेक्स्ट यार, एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 की बात करते हैं, किस शहर में रही थी? तो ये आपके रही थी जॉर्डन अम्मान। ओके, तो ये जो एशिया मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 किस शहर में आयोजित की गई? जॉर्डन के अम्मान में। ओके, जॉर्डन के अम्मान में। ध्यान से सुनिएगा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो रहा था वो इंग्लैंड ने जीता था, इंग्लैंड ने इतिहास रच दिया था। इन्होंने second T twenty world cup title अपने नाम किया था पाकिस्तान को हराकर। ओके, ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया था, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में ये मैच रहा था। सवाल ये कि who was the player of the tournament, मैंने अभी आपको पढ़ाया था, स्टार्टिंग में ही बता दिया था, Sam Curran. Okay, Sam Curran इसमें मैन ऑफ द प्लेयर भी रहे थे, मतलब मैन ऑफ द मैच भी रहे थे, मैन ऑफ द टूर्नामेंट भी रहे थे। ये दोनों चीजें याद रखेंगे। नेक्स्ट यार, ICC men's T twenty world cup, ये eighth ICC men's T twenty world cup रहा था, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा इसको होस्ट किया गया, तो Sam Curran player of the tournament भी थी और प्लेयर ऑफ द मैच भी रहे थे। नेक्स्ट मेरे भाई, अब यार ये जरा समझने की कोशिश करना, 2007 में ये साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया था और इसमें इंडिया चैंपियन था, और 2022 का ये ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया था और इसमें इंग्लैंड चैंपियन रहा था। ओके, 2024 का जो रहेगा वो वेस्ट इंडीज और यूनाइटेड स्टेट होस्ट करेंगे, 2026 का इंडिया और श्रीलंका होस्ट करेंगे। Okay, India and Sri Lanka. Next यार, इस साल का ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया, England champion, runner up Pakistan रहा था, Sam Curran player of the series रहे थे, विराट कोहली ने सबसे ज्यादा रन किए थे, सबसे ज्यादा विकेट लिए थे हसरंगा ने, जो कि श्रीलंका के। ओके, हसरंगा ने, क्लियर है भाइयों, हसरंगा। नेक्स्ट यार आगे बढ़ते हैं, Forty first edition of India International Trade Fair. तो बेटा ये जो इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर है इसका जो फोर्टी फर्स्ट एडिशन है ये आपका कहां पर रहा था? नई दिल्ली में। Okay, and what is the theme, इसका विषय क्या है? इसका विषय था vocal for local, local to global. Okay, तो vocal for local, local to global, ये इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर का विषय रहा था। इसका फोर्टी फर्स्ट एडिशन ये रहा था और ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया था।
2024 का जो under 19 men's T twenty world cup है, इसको कौन होस्ट करेगा? तो ये जो होस्ट होगा ये श्रीलंका के द्वारा किया जाएगा। तो 2024 का अंडर 19 अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप इसकी मेजबानी श्रीलंका करेगा। ठीक है, ये यार देखो दोस्त नया है कंटेंट, ये एग्जाम का पार्ट बनना है कि 2024 का under 19 men's T twenty world cup है, ये श्रीलंका के द्वारा होस्ट किया जाएगा, जबकि 2026 का जो एडिशन होगा वो जिम्बाब्वे और नामीबिया होस्ट करेंगे। जो अंडर 19 वीमेन वर्ल्ड कप है 2025 का, ये मलेशिया थाईलैंड में रहेगा, और जो 2027 का रहेगा वो बेटा यहाँ पर बांग्लादेश और नेपाल के द्वारा होस्ट किया जाएगा। साइड से एक टेबल फॉर्म में लिख लेना, ऐसा याद नहीं होने वाला। ठीक है, मैं भी तुम्हें दे दूँगा एक टेबुलर फॉर्म में, बट कोशिश करना कि टेबल बनाना उसमें लिख लेना, तब जाके ये याद होगा। क्लियर? नेक्स्ट ग्रेग बार्कले की बात करते हैं। ओके, ग्रेग बार्कले, इनो, इनको री इलेक्ट किया गया आईसीसी का chairman. Okay, he is from which country, ये किस देश से हैं? तो भाई ये आंसर बनता है न्यूजीलैंड से है। ओके, न्यूजीलैंड से है। तो आईसीसी के जो चेयरमैन फिर दोबारा बने ग्रेग बार्कले बने हैं और ये न्यूजीलैंड से है। क्लियर है भाई? आईसीसी 15 जून 1909 को बना था, फिफ्टींथ ऑफ जून 1909 को। हेडक्वार्टर दुबई यूएई है। ओके, चेयरमैन का नाम ग्रेग बार्कले है जो कि न्यूजीलैंड से है। सीईओ का नाम जॉफ एलर्डाइस है जो कि ऑस्ट्रेलिया से है। मेंबर टोटल मिलाकर 108 हो चुके हैं, तीन नए मेंबर बने, एक कंबोडिया, उज्बेकिस्तान और कोटे दे आइवोर। Okay, Cambodia, Uzbekistan, Cote d'Ivoire. Recover together, recover together, recover stronger, ये थीम रहा है सेवनटीन्थ जी ट्वेंटी समिट का। ओके, एटीन्थ इंडिया होस्ट करने वाला है, सेवनटीन्थ इंडोनेशिया ने होस्ट किया था। तो ये कहाँ पर रहा था? इंडोनेशिया के बाली में। ओके, इंडोनेशिया के बाली में समिट रहा था। क्लियर भाइयों? एक बार यार सेशन को शेयर कर दीजिए दबा के फटाफट से। ये लकीरें, ये नसीब, ये किस्मत सब फरेब के आईने हैं। क्या बात है, <laughs> हाथों में तेरा हाथ होने से ही मुकम्मल जिंदगी के मायने हैं। ओके, हैप्पी न्यू ईयर भाई, किसके लिए लिख रहा है पहले तो ये भी बता दे, ठीक है, हमारे लिए लिख रहा है या किसी स्पेशल के लिए लिख रहा है या सभी के लिए लिख रहा है, ठीक है, किसके लिए चल रही है ये, ठीक है, कि हाथों में हाथ तेरे तो यही मायने है। वाह मेरे भाई, ठीक है, ध्यान रख कि दोनों हाथ हाथ में तेरे हैं कि नहीं है, ऐसा तो नहीं कि एक हाथ तेरे हाथ में कोई दूसरा हाथ किसी और के हाथ में है, <laughs> तू भी मायने देख रहा है वो भी मायने देख रहा है, ठीक है, समझ रहे हो कि फिर बाद में आईना दिख जाए, इधर दिमाग लगा ले भाई। इंडिया एंड कोलंबिया की बात होती है, कंबोडिया की बात होती है, तो भारत और कंबोडिया के बीच में कुल मिलाकर कितने समझौते हुए हैं कल्चर, वाइल्ड लाइफ और हेल्थ के क्षेत्र में? ओके, तो कल्चर, वाइल्ड लाइफ, हेल्थ के क्षेत्र में भारत और कंबोडिया के बीच में टोटल कितने समझौते रहे थे? तो बेटा कुल मिलाकर चार समझौते। ओके, चार समझौते, ध्यान से देखना। भारत और फ्रांस की बात हो रही है, भारत और फ्रांस के बीच में एक बायलेटरल एयर एक्सरसाइज रही थी, इसका सेवेंथ एडिशन रहा था। ओके, और ये exercise Jodhpur air force station पर रही थी। सवाल है एक्सरसाइज का नाम क्या, बताइएगा एक्सरसाइज का नाम क्या मेरे भाई, एक्सरसाइज का नाम। ओके, इस एक्सरसाइज का नेम क्या है? भारत और फ्रांस के बीच में एक्सरसाइज रही थी, सेवेंथ एडिशन रहा था, जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन पर रही थी, एक्सरसाइज का नाम क्या है? ओके, Sir looking smart today, हो और दिन क्या लगता हूं भाई। <laughs> ठीक है, तो आज बनते हैं यहाँ पर आंसर बनता है अपना गरुड़। ओके, गरुड़ एक्सरसाइज। ये विनवेक्स वियतनाम के साथ है, शक्ति, वरुण, गरुड़, डेजर्ट नाइट ये सारी फ्रांस के साथ है, बट अपना जो आंसर है वो गरुड़ है। ओके, नेक्स्ट कार्लोस सोरा, इनको ना Satyajit Ray life time achievement award से नवाजा गया है। फिफ्टी थर्ड जो एडिशन रहा था इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का उसमें, तो ये जो फिफ्टी थर्ड एडिशन था इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का ये गोवा में रहा था और Satyajit Ray life time achievement award से कार्लोस सोरा को सम्मानित किया गया। He is from which country? भाई ये स्पेन से है, स्पेन की काफी न्यूज हो गई है, ये भी किससे? स्पेन से। ओके, इंटरनेशनल गीता महोत्सव की बात करते हैं, इसको कहां पर किस शहर में ऑर्गेनाइज किया गया था? इंटरनेशनल गीता महोत्सव ये किस शहर में रहा था? इंटरनेशनल गीता महोत्सव आपका रहा था हरियाणा के कुरुक्षेत्र में। ओके, हरियाणा कुरुक्षेत्र में। First female president of Slovenia, Slovenia के फर्स्ट पहली महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है? Nataša Pirc Musar. Okay, Nataša Pirc Musar. Okay, इनको स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित किया गया है। Pan India coastal defence exercise रही थी, इसका नाम है सी विजिल। सी विजिल 2022 ये इसका थर्ड एडिशन रहा था। सवाल ये कि ये जो एक्सरसाइज थी इसको कब से दिमाग में लाया गया था, मतलब कब से बेटा इसको शुरू किया गया था? ओके, 2018 से, ठीक है, थर्ड एडिशन रहा है ये all India coastal defence exercise का, इसका नाम है sea vigil 2022। Next, kabaddi world cup कहां पर होगा? यूके में। ओके, कबड्डी वर्ल्ड कप कौन होस्ट करेगा? यूके के द्वारा कबड्डी वर्ल्ड कप होस्ट किया जाएगा। ठीक है, कबड्डी वर्ल्ड कप यूके के द्वारा होस्ट किया जाएगा। बेटा आवाज देख लो, थोड़ी कम बता रहे हैं बच्चे, एक दो बचा रहे हैं, एक दो, ठीक है, चेक कर लो अपने फोन में, कहां लगे हुए हो, न्यू ईयर मना रहे हो ना, डट जाओ यार, हाँ कर लो काम। नेक्स्ट यार, international day for tolerance is observed on which day? सहिष्णुता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? बताइए, सहिष्णुता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाते हैं? सहिष्णुता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाते हैं? चेक कर लो यार, एक आधी क्यों, हाँ एक आधी क्यों, हाँ, तो आंसर बनता है यहां पर sixteen of November. Okay, next, George Russell, ये फर्स्ट एफ वन रेस इन्होंने अपनी जीती है और ये ब्राजीलियन ग्रैंड प्री रहा था। तो जॉर्ज रसेल ने ब्राजीलियन ग्रैंड प्री में अपनी पहली एफ वन रेस जीती, वह किस देश से हैं? तो भाई ये कहां से? यूके से। ओके, ये यूके से, ये पहली रेस जीती है इनके द्वारा, निश्चित इंपॉर्टेंट है यार। शरद कमल अचंता, इनको अभी चुना गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के लिए। ओके, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के लिए। He is related to which sport? ये किस खेल से संबंधित है? अचंता शरद कमल, इनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के लिए चुना गया है। He is related to which sport? ये किस खेल से संबंधित है? भाई टेबल टेनिस से। ओके, टेबल टेनिस से।
आसियान के द्वारा, आसियान में कुल मिलाकर 10 मेंबर थे, अब यहाँ पर ग्यारहवां मेंबर के रूप में किसका नाम सामने आया है? तो ये East Timor, okay, East Timor, ये association of South East Asian nation, इसका इलेवेंथ मेंबर बनेगा, ग्यारहवां सदस्य बनेगा, ठीक है, इलेवेंथ मेंबर। नेक्स्ट यार गौरव द्विवेदी की बात करते हैं, इनको अभी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाए गए प्रसार भारती का। ओके, प्रसार भारती की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो ये 1987 में, ओके, उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो गौरव द्विवेदी को प्रसार भारती का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। इसका गठन किस वर्ष में हुआ था? ये 1987 में। Okay, where is the headquarter of Indian Olympic Association? Indian Olympic Association के हेडक्वार्टर कहां पर है? ओके, तो बेटा आंसर बनता है न्यू दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में। तो आईओए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, इसका मुख्यालय नई दिल्ली हो गया, नई दिल्ली। आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की बात करते किस शहर में रही थी? तो बेटा ये नई दिल्ली में। Army commanders conference, one liner यार, रट्टा मारो आगे बढ़ो। आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस कहां पर रही? नई दिल्ली में, ओके, नई दिल्ली। देश का बिगेस्ट bank, इसका नाम है state bank of India, okay, इसको हाईएस्ट एवर क्वार्टरली प्रॉफिट हुआ था। अब ये जो हाईएस्ट एवर क्वार्टरली प्रॉफिट रहा था ये आपका july august september क्वार्टर में रहा था। सवाल है कितना, कितना क्वार्टरली प्रॉफिट रहा था बताइए। देखो एक बात समझना, मेरा एक बैच है वॉरियर प्रो, आप लोगों से मेरी गुजारिश रहेगी आप लोगों के पास मेरा वॉरियर प्रो बैच होना चाहिए। ये बैच कंप्लीट बैच है, पांच बैच इसमें होते, पांच बैचेस का कॉम्बो है और इसके प्राइस भी मैंने बहुत नॉमिनल रखे, वन फोर नाइन सिक्स, चौदह सौ छियानवे रुपए। बारह महीने इसकी वैलिडिटी होती है, बट अब इसकी चौबीस महीने वैलिडिटी आज के लिए और, ओके, आज के लिए और, क्योंकि एसबीआई का रिजल्ट आने वाला है, एसबीआई po का रिजल्ट आने वाला है, आईबीपीएस po का इंटरव्यू लगा हुआ है, तो ऐसे में वॉरियर प्रो की अहमियत बहुत बढ़ेगी, ये आपके काम आने वाला सबसे ज्यादा, क्योंकि यहाँ पर फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए वॉरियर 5.0 की क्लासेस चल रही है, उनको कंप्लीट करो। Current affairs के लिए यहाँ पर मैंने वीकली current affairs आपके कंप्लीट कर दिए, एक तरीके से मंथली समझ लीजिए, july august september october november के, ओके, तो ये प्रायोरिटी पे आप खत्म कर लीजिए। जाइए आज वॉरियर प्रो में एनरोल करा लीजिएगा। ये bank महापैक, महापैक प्लस adda के महापैक सभी का पार्ट है। कोड याद रखना बेटा वाई वन सिक्स एट, ये कोड लगाना आपको, यहां पर ये नॉमिनल प्राइस में मिल जाएगा 78% पे, ठीक है, तेरह हजार दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए ये क्वार्टरली प्रॉफिट रहा था। डन मेरे भाई, क्लियर। नेक्स्ट यार आगे, कंट्री का फर्स्ट वोटर 106 वर्ष के थे, इनका नाम था मास्टर श्याम सरन नेगी, इनका निधन हो गया। He was from which state, ये किस राज्य से थे? तो बेटा ये थे आपके हिमाचल प्रदेश से, ओके, हिमाचल प्रदेश से। तो देश के पहले मतदाता 106 वर्षीय मास्टर श्याम सरन नेगी का निधन हो गया, ये हिमाचल प्रदेश से थे। नेक्स्ट मोहम्मद इरफान अली, ये चीफ गेस्ट होने वाले हैं सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन के। अब सवाल ये है कि he is a president of which country, किस देश के राष्ट्रपति हैं? ये गुआना के, ओके, तो गुआना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में मुख्य अतिथि होंगे, मुख्य अतिथि होंगे। क्लियर भाइयों, मुख्य अतिथि। नेक्स्ट यार एडीबी की बात हो रही है, एशिया विकास bank की, इसने उनतीस सौ करोड़ रुपए का लोन दिया है अभी किस राज्य में रोड कनेक्टिविटी को इंप्रूव करने के लिए, किस राज्य में रोड कनेक्टिविटी को इंप्रूव करने के लिए एडीबी ने 350 मिलियन यूएस डॉलर या फिर 2900 करोड़ रुपए दिए, तो ये आंसर बनता Maharashtra, okay, Maharashtra. Clear. Next, Who has been appointed chairman of National Monument Authority? National Monument Authority के चेयरमैन कौन बने हैं? किशोर कुमार बासा। ओके, किशोर कुमार बासा, क्लियर है भाई? किशोर कुमार बासा, डन। नेक्स्ट, किस bank ने भी देश का पहला फ्लोटिंग फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप है जो कि दल लेक में, श्रीनगर दल लेक में, तो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में दल लेक में पहला फ्लोटिंग जो फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप है ये किस bank के द्वारा बेटा कंडक्ट किया गया था? तो ये bank रहा था India Post Payment Bank. Okay, India Post Payment Bank, clear है भाइयों? इमामी लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया? तो बोरो प्लस आयुर्वेदिक एंटीसेप्टिक क्रीम, इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसको अभी अपॉइंट किया गया है? तो ये रहे थे अक्षय कुमार। ओके, अक्षय कुमार, नाम याद रखना। National Industrial Security Academy, okay, NISA, इस ये किस राज्य में स्थित है बताइएगा मेरे भाई? एनआईएसए किस राज्य में स्थित है? ओके, ये किस राज्य में स्थित है? बहुत बढ़िया, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री तेलंगाना। ओके, कहां पर? तेलंगाना में। क्लियर। नेक्स्ट, सूर्य कुमार यादव पहले इंडियन प्लेयर है जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन एक कैलेंडर ईयर में पूरे किए थे, वो भी कितने? एक हजार। ओके, तो एक हजार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन एक कैलेंडर ईयर में पूरे करने वाले फर्स्ट इंडियन प्लेयर का नाम क्या? सूर्य कुमार यादव। ठीक है, in how many innings it was done, कितने इनिंग्स में ये डन हुआ था? तो भाई साहब ये अट्ठाईस इनिंग में। ओके, अट्ठाईस इनिंग में। Next, Pushkar fair was celebrated in which state? Pushkar fair किस राज्य में सेलिब्रेट किया गया था? तो बेटा ये राजस्थान में। ओके, कहां पर? राजस्थान में Pushkar fair. Reliance industry India का बेस्ट एम्प्लॉयर है, ये देश का भी बेस्ट एम्प्लॉयर है और वर्ल्ड का बीसवें नंबर का बेस्ट फर्म है काम करने के लिए। ओके, सवाल यहां पर यह कि ये जो फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर की रैंकिंग रही थी, इसमें ग्लोबल रैंकिंग में कौन टॉप पर है? ग्लोबल रैंकिंग में कौन टॉप पर है? चलो हमारे देश में चलो रिलायंस है। ओके, ये रिलायंस इंडस्ट्री है, विश्व में बीसवें नंबर पे है। ग्लोबली बात करते हैं तो ग्लोबल रैंकिंग में कौन टॉप पर है? यार फटाफट बताओ यार, ग्लोबल रैंकिंग में कौन टॉप पर है? हीरो ग्लोबल रैंकिंग में बेटा ये सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स टॉप पर है। ओके, ग्लोबल रैंकिंग में सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स। क्लियर। नेक्स्ट यार, ये देख सकते हैं आप, पहले नंबर पे सैमसंग है, दूसरे पे माइक्रोसॉफ्ट है, तीसरे पे आईबीएम है, चौथे पे अल्फाबेट, पांचवे पे एप्पल है। इंडिया में बात करते हैं बीसवें पे रिलायंस है, एक सौ सैंतीसवें नंबर पे एचडीएफसी, कितना गैप है देखो, ठीक है। फिर एक सौ तिहत्तर पे बजाज है, फिर आदित्य बिरला दो सौ चालीस है और तीन सौ तीस, तीस हीरो मोटोकॉर्प है। मतलब देख रहे हो डिफरेंस कितना है यार, difference Samsung, Microsoft, IBM, Apple, Alphabet, Apple, इन टॉप फाइव कंपनीज में तो चार तो यूएस की हैं, ठीक है। पहले नंबर पे साउथ कोरिया की बैठी, उसके बाद यूएस, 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 यूएस। और इंडिया की अगर देखते हैं फोर्ब्स के वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर रैंकिंग में तो बीसवें नंबर पे रिलायंस है, एचडीएफसी एक सौ सैंतीस, गैप देखिए, ठीक है, क्लियर है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। Next, Switzerland create world record for operating the longest passenger train. ठीक है, स्विट्जरलैंड ने सबसे लंबी यात्रा ट्रेन चलाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया। यह कितनी लंबी ट्रेन है बताइए मेरे भाई, यह कितनी लंबी ट्रेन है?
टोटल लेंथ कितनी है? ठीक है, एक बार फटाफट से बताइए टोटल लेंथ कितनी है। अगर आप लोग आईबीपीएस po के लिए इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, ठीक है, तो इतना मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, कोशिश करना वॉरियर 5.0 की सीरीज जरूर कंप्लीट कर लें, ठीक है। फाइनेंशियल अवेयरनेस की वो क्लासेस जरूर कंप्लीट कर लेना, बहुत फायदेमंद रहेंगी आपकी अगर आप लोगों ने फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस कंप्लीट कर रखी हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है। कैप्सूल बैच क्योंकि हम लोगों का जो शुरू होने वाला है वो आपका 5 जनवरी से शुरू होगा। वॉरियर प्रो में ही capsule batch for SBI clerk and SBI PO। कोशिश करो उससे पहले कि आप जो मैंने वीकली एमसीक्यू करा रखे हैं डिटेल्ड में हर एक ऑप्शन का एक्सप्लेनेशन दिया। यहाँ तो मैं वन लाइनर आपके साथ कर रहा हूँ, वहाँ पर क्या है एक एक चीज का एक्सप्लेनेशन है, हर एक न्यूज का, हर एक ऑप्शन का एक्सप्लेनेशन है, ओके। और वहाँ पर हर एक महीने के चार सौ सवा चार सौ एमसीक्यू है, तो छह महीने के मिलाकर ही आपके चार छह चौबीस सौ हो गए, ओके। लगभग 2000 से ज्यादा सवाल होंगे, बट घबराना नहीं, आपको एक एक महीना पकड़ के चलना है। आप उल्टा पढ़ना शुरू करो, november पढ़ो, फिर october पढ़ो, फिर september पढ़ो, तो प्रायोरिटी के ये 3 महीने कंप्लीट कर लो, september october november पहले, ठीक है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो हर एक महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है, वहां हर एक न्यूज का एक्सप्लेनेशन है, वहां जितनी भी स्टैंडर्ड लेवल की न्यूज है वो सारी कवर की गई है, ठीक है। तो एक बार जाइए बेटा वॉरियर प्रो में एनरोल कराइए, ठीक है। यहाँ आंसर बनता है 1.9 kilometre. Who has been elected as a new president of International Hockey Federation? FIH के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये है मोहम्मद तैयाब इकरम, ओके, मोहम्मद तैयाब इकरम। जो ये इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल रहा था, fifty third international film festival, इसमें ओपनिंग मूवी थी अल्मा एंड ऑस्कर। ये ऑस्ट्रिया की मूवी है, ओके, ऑस्ट्रिया की। सवाल इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? Dieter, Dieter Burner, okay, Dieter Burner, ठीक है, डाइटर बर्नर, क्लियर है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये 20 november से 18 december तक रहा था, ठीक है, 20 november से 18 december तक, और ये कतर के 5 शहरों में रहा था। सवाल ये है कि what is the name of official match ball, official match ball का नाम क्या था, ठीक है, ऑफिशियल मैच बॉल का नाम क्या था, ऑफिशियल मैच बॉल का, जरा फटाफट आंसर करिएगा, ऑफिशियल मैच बॉल का नाम क्या था?
ठीक है, 20 november से 18 december तक, और ये कतर के 5 शहरों में रहा था। सवाल ये है कि what is the name of official match ball, official match ball का नाम, ठीक है, ऑफिशियल मैच बॉल का नाम क्या था, ऑफिशियल मैच बॉल का, यार फटाफट आंसर करिएगा, ऑफिशियल मैच बॉल का नाम क्या था?
आवाज थोड़ी तो कम है यार, ठीक है, अब वो हमारी टेक्निकल टीम बढ़ा ही नहीं पा रही है। आ जाते एक बार मैं कहता हूं उनसे,
आवाज थोड़ी तो कम है यार,
क्योंकि मैंने इस फोन में कर रखा है, इस फोन में फुल आवाज होती है तो काफी अच्छी आती है, बट कोई दिक्कत नहीं, मैनेज करने वाली सुनाई तो दे रही है, ठीक है। अभी देखो आते तो देखते हैं। ये एक्चुअल में ये सेटअप तैयार नया किया हम लोगों ने, अभी तक बोर्ड से पढ़ाते थे, मुझे बोर्ड से फील नहीं आता भाई पढ़ाने में, और मुझे ऐसे ही पढ़ाने में फील आता है क्योंकि यहाँ से मैं ज़्यादा कनेक्ट कर पाता हूँ, ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लेन कर पाता हूँ। तो मैंने ही उनसे कहा था कि इस, इस मोड पे करते, तो उनका कहना था कि सर थोड़ा अप एंड डाउन हो सकता है, तो थोड़ा मैनेज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कल से जो Current Affairs का सेशन होगा इसी तरीके से ही होगा, उसमें जो भी हम लोगों की कमियां रहेंगी, एक आध दिन, दो दिन, तीन दिन, जो भी चैलेंजेस आएंगे उनको हम लोग ओवरकम कर लेंगे, ओके, ठीक है।
समझ में आ रहा है? इस बुक, इसका नाम था बॉल का अल रेहला। 26 इंटरनेशनल मालाबार एक्सरसाइज रही। मालाबार जो एक्सरसाइज है ना, ये भारत की या यूँ कहे क्वाड नेशन के बीच में एक्सरसाइज होती है। अभी जो क्वाड नेशन है कौन कौन से, इंडिया है, ठीक है, यूएसए है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया है और जापान है, ये चार देशों के बीच में एक्सरसाइज होती है। इसका 26 एडिशन रहा था। ओके, ये किस वर्ष में इसको इनिशिएट किया गया था? 1992 में, 1992 में। सेंट्रल गवर्नमेंट ने जस्टिस ऋतुराज अवस्थी हैं, इनको पाँच और मेंबर के साथ ट्वेंटी सेकंड जो लॉ कमीशन है उसका चेयरपर्सन बनाया है। Law commission is constituted for how many years? Okay, विश्व या विधि आयोग का गठन कितने वर्ष के लिए हुआ है? तो ये तीन वर्षों के लिए हुआ है। ओके, तीन वर्षों के लिए इसको अपॉइंट किए गए हैं। एक बुक इसका नाम है winning the inner battle. Okay, winning the inner battle, इसके ऑथर का नाम क्या है? इसके ऑथर का नाम है Shane Warne. Okay, Shane Watson, Shane Watson, माफ करिएगा, शेन वॉर्न नहीं, शेन वॉटसन। ये विनिंग द इनर बैटल के ऑथर है, विनिंग द इनर बैटल। ठीक है, डन मेरे भाई, क्लियर। नेक्स्ट यार, which company launch platform that display food forecast, namely flood forecast? Okay, तो अभी हाल फिलहाल किस कंपनी ने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जो कि फ्लड फोरकास्ट को डिस्प्ले करेगा, नेमली फ्लड हब? तो इसका आंसर बनता है बेटा Google. Okay, Google. Next, world का पहला वैदिक clock will be installed in which city? विश्व की पहली वैदिक घड़ी किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो बेटा ये बनती है आपकी मध्य प्रदेश के उज्जैन में। ओके, मध्य प्रदेश के उज्जैन में। कहां पर? मध्य प्रदेश के उज्जैन में। क्लियर भाई? Next, Indian Council for Culture Relation, इसको इसने अभी हाल फिलहाल किस कंपनी के साथ कोलैबोरेशन किया संस्कृत को प्रमोट करने के लिए? ओके, संस्कृत को प्रमोट करने के लिए अभी Indian Council for Culture Relation है, इसने किसके साथ समझौता किया था? तो ये गूगल के साथ समझौता रहा था। क्लियर भाई? गूगल के साथ समझौता, ठीक है, गूगल के साथ रहा था। Next, who topped IIFL Wealth Hurun India 40 under 40 self made rich list? Okay, तो IIFL Wealth Hurun India 40 under 40 and 40 under self made rich list, इसको किसने टॉप किया था? 17,500 करोड़ रुपए की नेटवर्थ के साथ। ओके रंजीत, कॉफी मिलेगी लिया, ठीक है। निखिल कमत, निखिल कमत, ये नाम याद रखना, निखिल कमत। अब देखो पहले नंबर पे कौन है यहाँ पर? निखिल कमत है, ठीक है, 17,500 करोड़ रुपए की नेटवर्थ के साथ। दूसरे नंबर ये जीरोदा, भावेश अग्रवाल 11,700 करोड़ रुपए ओला इलेक्ट्रिक, दिव्यांक तुरखिया 11,200 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट। ये नाम याद रख लेना, टॉप फाइव तो कम से कम, टॉप फाइव नहीं कर सकते, टॉप थ्री तो आपको पकड़ के चलने हैं। क्लियर है भाई? Next, what is the minimum net worth of RRB to list on stock exchange and raise fund? तो अगर किसी आरआरबी को स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट कराना है या फंड रेज करना है तो उसके लिए न्यूनतम जो निवल मूल्य क्या है? तो बेटा आंसर बनता है यहां पर 300 करोड़ रुपए। ओके, 300 करोड़ रुपए। Clear? Next, which country become the world largest producer consumer of sugar and second largest exporter of sugar? बताइएगा मेरे भाई, इसका आंसर करिए।
भाई स्पेशल सेशन आप लोगों के लिए डिजाइन के, इससे बढ़िया तो यार Current Affairs रेगुलर अपना सही रहता, ठीक है। आज भी हम लोग Current Affairs प्लान करते हैं, इट विल बी फाइन, वो सही होगा। ओके, क्योंकि मैं देख रहा हूँ यहाँ पर लगभग 2400 बच्चे यहाँ पर सेशन को देख रहे हैं। आज कहाँ चले गए बच्चे, आए नहीं है, ठीक है। मतलब मेरे को पता है कि मैं इसके लिए क्या किया हूँ, प्लान किया हूँ, सुबह से रात से पूरा टाइम हो गया, करते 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 पूरी प्लानिंग, वक्त निकल गया, पूरी रात निकल गई, ठीक है। पूरी नंबरिंग करते हुए, फिर देखते हुए कुछ एरर नहीं है, कुछ गलती तो नहीं है, क्योंकि आपके लिए कंटेंट वाली टीम तो रात को नहीं बैठेगी, ठीक है, कोई एडिटर नहीं बैठेगा, आप ही को करना है। सुबह उठ के आ रहा हूँ, भगवान का नाम लिया मैंने, प्रभु सारी चीज़ें बढ़िया रहे, तो सब बढ़िया हुआ। और आज बच्चे बड़े कम दिख रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा, कुछ कह रहे कि एफसीआई का एग्जाम है, एग्जाम है, बट कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम एग्जाम दे लेना, कल Current Affairs में जरूर जुड़ जाना। देखो मैं डिमोरलाइज नहीं होता, बहुत रेयर होता हूँ मैं डिमोरलाइज होता हूँ, बट हाँ जब आप एफर्ट करते हैं ना और रिजल्ट नहीं आता, जैसे आपने अब एक बेहतरीन चाय बनाई, ठीक है, और उसमें आपने बहुत बेहतर तरीके से सोचा मैं बढ़िया बना रहा हूँ, क्योंकि आपने मेहनत भी करी, और जब आपने उस कुछ चखा और जब स्वाद नहीं आया तो लगता है ना कहीं तो यार कुछ चूक हो गई है। अब वो चूक क्या दूध खराब है, क्या चाय की पत्ती खराब है, या चीनी खराब है, ठीक है। मुझे लग रहा है कंटेंट में कोई कमी है, बट एक्सप्लेनेशन में कोई कमी, क्योंकि भाई अगर हम 500 Current Affairs करेंगे तो पॉसिबल नहीं है कि मैं एक एक ऑप्शन या एक्सप्लेन कर पाऊँ, निश्चित ही मेरे को बेटा वन लाइनर मोड में चलना पड़ेगा, ठीक है। ये समय की नज़ाकत है और ज़रूरत है, ओके। लेकिन आई डोंट नो, कोई दिक्कत नहीं, नया साल है, नया दिन है, ठीक है, पॉजिटिव रहते हैं, चीजें बेहतर करेंगे, ओके, मिलके। आंसर बनता है यहाँ पर इंडिया, ठीक है, वर्ल्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ये, कंज्यूमर, मतलब world largest producer consumer of sugar and second largest exporter है शुगर का, और वो है भारत। बीआरओ, इसने पहला carbon neutral habitat at height of 19,000 feet for its personnel, okay. तो यहां पर सवाल है किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने 19,000 फीट पर अपने पर्सनल के लिए कार्बन न्यूट्रल हैबिटेट बनाया, फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल हैबिटेट बनाया। यार मेरे भाई आवाज बढ़ाओ यार, मैंने अभी चेक की कम है, पॉसिबिलिटी है बढ़ सकती है, हाँ थोड़ा तनिक करके देख, नहीं तो अगर दिक्कत होगी तो फिर कम कर देंगे, उसी लेवल पे ले आएंगे, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, यहां पर लद्दाख, ठीक है, Ladakh. Next, which institute is the top educational institute in South Asia as per the recently released QS Asia University Ranking 2023? तो QS Asia University Ranking 2023 के अनुसार टॉप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कौन सा रहा था साउथ एशिया में? आईआईटी बॉम्बे रहा था, ओके, आईआईटी बॉम्बे। अब जैसे ये टॉप पर ओवरऑल कौन सा रहा था, तो ये पैकिंग यूनिवर्सिटी रहा था, पैकिंग यूनिवर्सिटी पहले पे चाइना का, दूसरे पे नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर रहा था, तीसरे पे शिंगुआ यूनिवर्सिटी चाइना रहा था, चौथे पे यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग रहा था, और पांचवें पे बेटा ननयंग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी रहा था सिंगापुर, ओके। ये टॉप 5 यूनिवर्सिटीज हो गए ओवरऑल एशिया में। अब यार जो भारत के टॉप 5 है, वैसे ओवरऑल उनकी रैंकिंग भी मैंने दे रखी 40, 46, 52, 53, 61, IIT Bombay, IIT Delhi, Indian Institute of Science, IIT Madras और आईआईटी खड़गपुर, ठीक है भाई।
क्लियर है? अब देखो, अब साउंड ओके है? अब साउंड ओके एक बार बताओ, साउंड ओके मेरे भाई? अब ओके, चलो अरविंद तेतिया, चलो भैया यहाँ पर हो आप, ओके। चलिए आगे बढ़ते मेरे भाई, नेक्स्ट देखते हैं। India will host the women world boxing championship. India will host the women world boxing championship. जो भारत है वो क्या करेगा? Women world boxing championship host करेगा 2023 में in New Delhi. Where is the headquarter of IBA? IBA का मुख्यालय कहां पर है? तो आईबीए का मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के लॉजन में। ओके, स्विट्जरलैंड के लॉजन में इंडियन बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर है, ओके, आईबीए का। और ये जो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप है 2023 की, ये नई दिल्ली में रहने वाली है, ठीक है, sorry international boxing association. Okay, international boxing association 1946 में बना था, हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के लॉजेन में, और प्रेसिडेंट का नाम है Umar, Umar Kremlev. Okay, Umar Kremlev. Next, national education day is celebrated every year on which day? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल इसको मनाते हैं हम लोग 11 november को। ओके, इलेवेंथ ऑफ november को नेशनल एजुकेशन डे के रूप में ऑब्जर्व करते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में। असल में नेशनल एजुकेशन डे 11 november को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि ये अब्दुल, अबुल कलाम आजाद जो कि फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर थे, ओके, उनकी बर्थ एनिवर्सरी है, उसी दिन को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब, इनके जन्म दिवस को हम लोग प्रत्येक वर्ष 11 november को नेशनल एजुकेशन डे के रूप में मनाते हैं। किस स्टेट गवर्नमेंट ने Khelo India national university games है इनको होस्ट करना है 2023-24 में? तो ये अपना आंसर बनेगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश है, ये Khelo India university games host करेगा 2023-24 में। Okay, prime minister Narendra Modi ji की बात करते हैं। इन्होंने स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी 108 फीट का है ये टॉल स्टैचू, ब्रॉन्ज स्टैचू है। किनका ये ब्रॉन्ज स्टैचू? नद प्रभु केम्पेगौड़ा जी का। ओके, सवाल ये कि इसको किस शहर में इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया, किस शहर में इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया था, बताइए मेरे भाई, किस शहर में, किस शहर में इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया था? तो ये कर्नाटक के बेंगलुरु में। Okay, Karnataka Bengaluru. Bhopal railway station इसको 4 star eat right station certification दिया गया था for providing high quality nutritious food to passenger. Food safety standard authority of India was established in which year? Okay, तो भारतीय रेलवे स्टेशन को यात्रियों को उच्च गुणवत्ता पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए 4 स्टार ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया। Food safety standard authority of India की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो बेटा इसकी स्थापना हुई थी 2008 में, 2008 में। क्लियर।
What is the mascot of fourth edition of Fit India School Week? Fit India School Week के फोर्थ एडिशन का मैस्कॉट क्या है? तो इसका मैस्कॉट है Toofan and Toofani. Okay, Toofan and Toofani. Friendship ambassador of Switzerland किसको बनाया गया? नीरज चोपड़ा को। ओके, तो नीरज चोपड़ा है, ये फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाए गए स्विट्जरलैंड के, friendship ambassador of Switzerland. Clear. Public service broadcasting day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष इसको हम लोग 12 november को सेलिब्रेट करते हैं। Public service broadcasting day, public service broadcasting day ये आपका 12 november को रहा। It commemorate the first and last visit of father of nation Mahatma Gandhi ji की ऑल इंडिया रेडियो में उन्नीस सौ सैंतालीस में पहली और आखिरी विजिट रही थी, उसी को कमेमोरेट करने के लिए पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जाता है। हु बीट हिमाचल, किसने हिमाचल को हराकर Syed Mushtaq Ali trophy T twenty tournament title अपने नाम किया था? ये इकलौता टाइटल रहा था, इनका पहला ही टाइटल रहा था। ईडन गार्डन स्टेडियम में मैच रहा था, हिमाचल को इनके द्वारा हराया गया, तो इनका नाम है मुंबई। ओके, तो मुंबई ने ईडन गार्डन स्टेडियम में Syed Mushtaq Ali trophy T twenty tournament का खिताब जीतने के लिए हिमाचल को हराया। Okay, Indian Army launch single window facility for welfare and grievances redressal of army wives. Okay, तो ये जो आर्मी वाइफ्स है उनकी जितनी भी समस्या उनके निवारण के लिए सिंगल विंडो फैसिलिटी यहां पर इंडियन आर्मी के द्वारा लॉन्च की गई। What is the name of it, इसका नाम क्या है? तो बेटा इसका नाम है वीरांगना सेवा केंद्र। ओके, वीरांगना सेवा केंद्र, नाम याद रखना बेटा, वीरांगना सेवा केंद्र। क्लियर है भाई, वीरांगना सेवा केंद्र। नेक्स्ट यार, होलगर र्यून, इन्होंने नोवाक जोकोविच को हराकर फर्स्ट मैन सिंगल टाइटल जीता था 2022 मास्टर्स टाइटल इन पेरिस। तो पेरिस में 2022 मास्टर टाइटल रहा, first man single title Novak जोकोविच को हराकर होलगर र्यून के द्वारा जीता गया। He is from which country? बेटा ये डेनमार्क से है। कहां से? डेनमार्क से। Okay, US department of treasury की बात करते हैं, इन्होंने किस कंट्री को अपनी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से बाहर कर दिया है? करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी ने अपनी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से किस देश को बाहर कर दिया है? तो आंसर बनता है बेटा ये अपना प्यारा भारत, ओके, इंडिया को। क्लियर भाई, इंडिया को, डन, इंडिया को। नेक्स्ट यार, who has been awarded the prestigious Order of Merit by Britain King Charles III in recognition of distinguished service to science. तो बेटा ब्रिटेन के राजा चार्ल्स थ्री द्वारा विज्ञान के लिए विशिष्ट सेवा के लिए प्रतिष्ठित ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह है Venki Ramakrishnan, Venki Ramakrishnan. Okay, noted writer Madhu Kanoria, okay, and Madhav Hada, इन दोनों को इकतीसवां और बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया। सवाल यह है कि इसको किस वर्ष में इंस्टीट्यूट किया गया था? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में। तो प्रख्यात लेखक मधु कनकरिया और डॉक्टर माधव हाडा, इनको इकतीसवें और बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित हुआ था, ओके, 1991 में। कौन सा शहर सेकंड शहर है देश का जिसने कि म्युनिसिपल बॉन्ड को जारी किया है? तो यह है गुजरात का बड़ोदरा। इससे पहले पुणे है, ये पहला शहर था जिसने 2017 में म्युनिसिपल बॉन्ड इश्यू किए थे। अब यहाँ पर दूसरा जो शहर है ये गुजरात का बड़ोदरा, गुजरात का बड़ोदरा। ओके, बायजू ने अभी हाल फिलहाल अपने एक सोशल इंपैक्ट आर्म में एजुकेशन फॉर ऑल, इसके लिए एम्बेसडर के तौर पर किसको अपॉइंट किया है? तो यह है Lionel Messi. Okay, Lionel Messi को। ओके।
मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ये किस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया है? In the memory of a brave tribal freedom fighter Birsa Munda. Okay, तो बिरसा मुंडा जी के सम्मान में किस दिन को बेटा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाया गया? जनजाति गौरव दिवस। बेटा 4.4 के लाइक चल रहे हैं, एक बार इसको 5000 पहुंचा दीजिए फटाफट से, एक बार लाइक बटन पर प्रेस करिए, इसको 5000 पहुंचा दीजिए फटाफट से मेरे भाई, ठीक है, एक बार फटाफट से। देखो 4.5 तो हो गया, तो अगर 2000 बच्चे अगर लाइक ही कर देंगे तो सीधे 6500 हो जाएगा। चलो उनमें से कुछ ना कर भी रखा होगा तो थोड़ा सा जरा थोड़ा करिए ना, मोहब्बत वोहब्बत बांटिए मेरे भाई, ठीक है, इसको फटाफट से बढ़ाइए ना। 4.5 के चल रहा हमारा, चलिए बहुत बढ़िया। अगला सवाल मेरे भाई, ठीक है, 15 नवंबर यह आंसर है। किस मिनिस्ट्री ने स्वामित्व स्कीम के इंप्लीमेंटेशन का काम किस मंत्रालय का है? ओके, स्वामित्व योजना इसके इंप्लीमेंटेशन का ये पूछ लिया जाता है कि फलानी फलानी योजना है किस मंत्रालय के अंतर्गत है, कौन सा मंत्रालय इसके इंप्लीमेंटेशन का काम कर रहा है, या इसके इंप्लीमेंटेशन का काम कौन करता है, नोडल एजेंसी कौन सी है, ये सब पता होना चाहिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे भाई। Ministry of Panchayati Raj, ministry of Panchayati Raj, ठीक है, ministry of Panchayati Raj, clear. आगे बढ़ते हैं। Which state government has notified Kaveri South Wildlife Sanctuary as the 17th wildlife sanctuary of state? तो राज्य की 17वीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी बनी है? Kaveri South wildlife sanctuary. Okay, और याद रखना बेटा कहां पर है? तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु। नेक्स्ट, अचंता शरत कमल ये फर्स्ट प्लेयर है भारत से जिनको कि एथलीट्स कमीशन में चुना है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन के। He is from which state? ये किस राज्य से है? तमिलनाडु से। ओके, तमिलनाडु से अचंता शरत कमल है। ओके, नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक का सेकंड एडिशन मेघालय के शिलोंग में रहा था। Who is the overall team champion? Overall team champion कौन है? Overall team champion, who is the overall team champion? Overall team champion कौन सा रहा था बताइए मित्रों? ओवरऑल टीम चैंपियन कौन सा रहा था? बहुत बढ़िया, एक बार यार सेशन को शेयर कर दीजिएगा फिर दोबारा से, इफ पॉसिबल, अगर आप शेयर कर सकते हो तो एक बार शेयर कर दीजिए, मैं भी जरा शेयर कर देता हूं इसको। ओके।
ओके, राइट आंसर बनेगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन बेटा मणिपुर, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन बनेगा यहाँ पर मणिपुर। दो मिनट के लिए रहा, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? मणिपुर, ठीक है, इसको याद रखना। अब जरा देखना, नागालैंड है वो नेक्स्ट एडिशन जो रहेगा नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक का, वो नागालैंड होस्ट करने जा रहा है, क्लियर है। मतलब यहाँ पर ओवरऑल टीम चैंपियन कौन सा रहा था? मणिपुर रहा था। अगला सवाल देखना, गवर्नमेंट ने senior economist doctor Arvind Virmani इनको नीति आयोग का मेंबर बनाया, फुल टाइम मेंबर बनाया। It was formed in which year? NITI Aayog की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? नीति आयोग की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो बेटा नीति आयोग की स्थापना की गई थी यहाँ पर एक जनवरी 2015 को, ओके। तो नीति आयोग एक जनवरी 2015 को बना था। चेयरपर्सन नरेंद्र मोदी है, वाइस चेयरपर्सन सुमन बेरी है, सीईओ परमेश्वरन अय्यर है और हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली है। नेशनल प्रेस डे ये किस दिन मनाया जाता है? तो ये आपका 16 november को मनाया गया। नेशनल प्रेस डे आपका 16 november को रहा था, ठीक है भाई, नेशनल प्रेस डे आपका 16 november को रहा था। नवी टेक्नोलॉजी ने अभी हाल फिलहाल किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? नवी टेक्नोलॉजी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने थे बेटा Mahendra Singh Dhoni, okay, M S Dhoni, M S Dhoni. Government ने आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड में किसको नॉमिनेट किया है? तो ये नॉमिनेट किया विवेक जोशी को। बाकी जितने भी ऑप्शन है ना, ये सारे डेप्यूटी गवर्नर है आरबीआई के, महेश कुमार जैन, माइकल देव पत्रा, एम राजेश्वर राव, टी रविशंकर, ये सब डेप्यूटी गवर्नर है रिजर्व bank ऑफ इंडिया के deputy governor, okay, deputy governor. इसका पीडीएफ मिलेगा, डोंट वरी, बताऊंगा सेशन कंप्लीट होने के बाद पीडीएफ कैसा मिलेगा, ओके। तो drug controller general of India DGCI कौन है? डीसीजीआई कौन है? डीसीजीआई बेटा बीजी सोमानी, ओके, बीजी सोमानी, ये drug controller general of India है। फ्राइजियन कैप, फ्राइजियन कैप ये 2024 पेरिस ओलंपिक का मैस्कॉट है और इट इज विच एडिशन, ये जो पेरिस ओलंपिक है 2024 में जो होगा, ये कौन सा संस्करण है जिसका जो मैस्कॉट है वो फ्राइजियन, फ्राइजियन कैप है। तो बेटा आंसर बनता है यहाँ पर ये थर्टी थर्ड एडिशन है, ओके, थर्टी थर्ड एडिशन है, क्लियर है बेटा, तैतीसवां संस्करण है, क्लियर, तैतीसवां संस्करण। Who has been appointed as a governor of West Bengal? West Bengal के गवर्नर कौन बनाए गए हैं? तो ये सीवी आनंद बोस, ओके, सीवी आनंद बोस है, इनको वेस्ट बंगाल का गवर्नर बनाए गए, वेस्ट बंगाल के गवर्नर सीवी आनंद बोस। अब ध्यान से सुनिएगा, एक क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 तिरसठ देशों में ये जो भारत है इसको दो स्थान का फायदा हुआ, ये आठवें नंबर पे पहुंच गया है। सवाल यह है कि पहला, दूसरा, तीसरा नंबर तो खाली रहा था भाई, तो यहां पर तीन नंबर हटा दो, चौथे नंबर पे कौन सा देश रहा था जिसने टॉप किया एक तरीके से? ये डेनमार्क था। चौथे पे डेनमार्क, पांचवें पे स्वीडन, छठे पे चिली, सातवें पे मोरक्को, आठवें नंबर पे अपना प्यारा भारत रहा था, ठीक है, आठवें नंबर पे। उत्तराखंड हाईकोर्ट ये शिफ्ट हो गया है नैनीताल से हल्द्वानी। सवाल है who is the governor of Uttarakhand? Uttarakhand के गवर्नर का नाम क्या? गुरमीत सिंह, गुरमीत सिंह, ओके, इसका आंसर करिएगा जरा। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की जो एथलीट कमीशन है उसमें चेयरपर्सन कौन है? मैरी कॉम। वाइस चेयरपर्सन कौन है बेटा? वाइस चेयरपर्सन किनको अपॉइंट किया गया? वाइस चेयरपर्सन कौन है? वाइस चेयरपर्सन वेल डन मेरे भाई, Sharath Kamal. Okay, Sharath Kamal. ISRO made history by launching first ever private rocket from Sriharikota, Andhra Pradesh. What is the name of it? Okay, ISRO ने आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से पहली बार निजी रॉकेट लॉन्च करके इतिहास रच दिया। इसका नाम क्या है? ठीक है, वो आँखें होती ना पल के अब दर्द करने लगी हैं, पूरी रात हो गई कंटेंट को सेट करते करते करते, अब नॉन स्टॉप बैठे बैठे। ठीक है, और देखो मालूम है क्या होता है, आपकी एनर्जी दुगनी और चार गुनी हो जाती है जब, जब नंबर्स बढ़ते हुए दिखते हैं, तो नंबर्स स्टैटिक होते हैं ना, ए कहीं तो यार मिस हो रहा है, कहीं तो मिस हो रहा है, और वो मिस कहाँ हो रहा है वो देखना पड़ेगा। ठीक है, विक्रम, इसका नाम क्या बेटा? विक्रम है। इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात हो रही है, स्टेट bank ऑफ इंडिया ने जब से लॉन्च हुआ इलेक्ट्रल बॉन्ड कितने करोड़ रुपए का बेच दिया है? तो बेटा ये बेच दिया इन्होंने 10,246 करोड़ रुपए का। ओके, 10,246 करोड़ रुपए का। अभी हाल फिलहाल एक जो ये संजय कुमार मिश्रा है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के डायरेक्टर, ओके, इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की स्थापना कब हुई थी? 1 मई 1956 को। ओके, 1 मई 1956 को। एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank ने अभी मॉरिशस को कितने करोड़ रुपए लोन के तौर पर दिए? एक्सपोर्ट इंपोर्ट bank ने, एग्जिम bank ने लोन के तौर पर कितने दिए? 300 million US dollar, 300 million US dollar, okay, 300 million US dollar. Next, who is the new chairman of India top ONGC के नए चेयरमैन का नाम क्या है? ओएनजीसी के नए चेयरमैन, इनका नाम है अरुण कुमार सिंह। ओके, अरुण कुमार सिंह ये ओएनजीसी के नए चेयरमैन है। Okay, ONGC Arun Kumar Singh. Next, Manika Batra first Indian women है। देखो ये इस न्यूज को समझना, ये न्यूज मैंने दो न्यूज को मर्ज करके पढ़ा रहा हूं। दो न्यूज कैसे? जैसे ये जो Asia cup table tennis tournament है, इसमें पहले तो ये सेमीफाइनल में पहुँची है क्वार्टर फाइनल जीत के, और फिर सेमीफाइनल आगे हुआ जिनके साथ भी हुआ उसके साथ फिर ये सिल्वर मेडल जीत कर लाई है। पहले तो क्वार्टर फाइनल से सेमीफाइनल पहुँची, उस कहानी को देखो। तो ये मनिका बत्रा पहली इंडियन वीमेन है जिन्होंने जो कि सेमीफाइनल में पहुँची Asia cup table tennis tournament के थाईलैंड में रहा था। इन्होंने किनको हराया था? तो इन्होंने हराया था चेन सुजू को, चेन सु यू, सुजू, सु, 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 चेन सुजू यू को। ओके, इनको हराकर इन्होंने ये सेमीफाइनल में पहुँची थी। ठीक है, Chen Suzu Yu of Chinese Taipei. Fine, आगे अब ये समझना, ये लिखा हुआ है कि she defeated world number 6 and three three time Asian champion Hina Hayata to clinch bronze medal. अब ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने किनको हराकर जीता? हिना हयाता को। समझ में आ रहा है? ये फर्स्ट इंडियन फीमेल पैडलर है जिन्होंने मेडल जीता इस इवेंट में। बत्रा बिकम सेकंड इंडियन, भाई अगर फीमेल के तौर पे बात करें तो पहली है, वैसे ओवरऑल ये दूसरे नंबर पे है क्योंकि इनसे पहले चेतन बबूर है। चेतन बबूर ये इकलौते इंडियन टेबल टेनिस प्लेयर थे जिन्होंने एशिया कप में मेडल जीता था उन्नीस सौ सत्तानवे में सिल्वर और 2000 में बेटा ब्रॉन्ज इनके द्वारा जीता गया था। ठीक है, डन।
क्लियर है भाई? ओके, नेक्स्ट यार, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किस देश को अभी, किस देश के राष्ट्रपति को कांगड़ा मिनिएचर पेंटिंग गिफ्ट करी है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के राष्ट्रपति को कांगड़ा लघु चित्र भेंट किया है? यूएस। ओके, यूएस के राष्ट्रपति जो बाइडन को। परफेक्ट नंबर, असल में ये जो international film festival of India है इसकी क्लोजिंग फिल्म रही थी परफेक्ट नंबर। अब ये परफेक्ट नंबर किस देश की मूवी है, इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? क्रिज़िस्तोफ जानुसी, जान सी, जान बोलते ना, जान जान जान, जानू होता है, जानू जानू जानू, जानू सी, कैसी जानू सी। ओके, तो क्रिज़िस्तोफ जानुसी इनके द्वारा निर्देशित परफेक्ट नंबर तिरपनवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की समापन फिल्म है। यह किस फिल्म, यह किस देश की फिल्म है? तो बेटा आंसर बनता है Poland. Okay, Poland. Who was the named of Indian film personality of the year? Indian film personality of the year कौन है? चिरंजीवी। चिरंजीवी, ये नाम याद रखना। ट्वेंटी नाइन्थ अपेक इकोनॉमिक लीडर जो मीटिंग रही थी ये थाईलैंड में रही थी, या यूं कहे प्राइम मिनिस्टर ऑफ थाईलैंड, इनके द्वारा इसको होस्ट किया गया था। प्रयुत चान ओचा, ये कौन सा, किस वर्ष में अपेक की स्थापना हुई थी? 1989 में। ओके, 1989 में अपेक की स्थापना हुई थी। अपेक लीडर फिर दोबारा मुलाकात करेंगे 2023 में करेंगे। ओके, कहां पर? यूनाइटेड स्टेट में। 2024 में करेंगे ये पेरू में, और 2025 में मुलाकात करेंगे साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया में। क्लियर भाइयों? डन, ठीक है। नेक्स्ट, किसने एक special loss and damage fund बनाया है? Who agree to establish special loss and damage fund? तो बेटा आंसर बनेगा कॉप 27। ओके, कॉप 27, ठीक है। ये इन्होंने एक special loss and damage fund बनाया, special loss and damage fund. किनको नया इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है? तो ये Arun Goyal. Okay, Arun Goyal. Election commission of India 25 जनवरी 1950 को बना था, ठीक है भाई, 25 जनवरी 1950 को इसको नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाते हैं। नई दिल्ली मुख्यालय है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम है राजीव कुमार। इंडिया ने अभी अपनी रैंकिंग को इंप्रूव किया है। असल में एक इंडेक्स रहा था, इसका नाम है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स, इसमें भारत सिक्सटी फर्स्ट रैंकिंग पे रहा था। ओके, अब सवाल यहां पर यह है कि विच कंट्री हैज टॉप्ड, किस देश ने टॉप किया था? यूएसए के द्वारा टॉप किया गया था। संगई फेस्टिवल, संगई महोत्सव किस राज्य का सबसे बड़ा एक पर्यटन उत्सव है? तो ये है मणिपुर का। ओके, मणिपुर का संगई उत्सव। कजाक प्रेसिडेंट का नाम है कसम जोमार्ट तोकायेव, और ये 81.31% वोट के साथ बेटा सेकंड टर्म इनके नाम रहा है। What is the capital of Kazakhstan? Kazakhstan की राजधानी क्या? पहले नूर सुल्तान नाम था, अब इसका नाम है अस्ताना, ठीक है, अस्ताना। क्लियर है। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद, करेंसी सोम। किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक, करेंसी सोम। ओके, ताजिकिस्तान की कैपिटल है दुसुनबे, करेंसी सोमोनी। और तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल है एशगाबाद, करेंसी मनत। याद हो गया? Turkmenistan Ashgabat capital currency manat. Okay, Kyrgyzstan capital Bishkek, currency som. Tajikistan capital Dushanbe, currency somoni. Uzbekistan capital Tashkent, currency som. और ये रहा आपका Kazakhstan capital Astana, currency tenge. Okay, currency tenge. Clear है भाइयों?
पांचों देशों के नाम, उनकी राजधानी और उनकी मुद्रा है। ओके, नेक्स्ट यार, twenty fifth national conference on e governance ये किस शहर में आयोजित की गई थी? जम्मू कश्मीर के कटरा में। ओके, जम्मू कश्मीर कटरा। एक एक्सरसाइज रही थी, इसका नाम है नसीम अल बहर, ये भारत की ओमान के साथ एक्सरसाइज है और ये इसका एडिशन कौन सा रहा था? तेरहवां संस्करण, thirteen edition. Southern western command of Indian army, इसने अभी एक इंटीग्रेटेड फायर पावर एक्सरसाइज इसको कंडक्ट किया था Mahajan field firing range Rajasthan Bikaner. तो राजस्थान के बीकानेर में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में अभी southern western command Indian army की उसने एक एक्सरसाइज को कंडक्ट किया था जो कि एक फायर पावर एक्सरसाइज है। What is the name of exercise? Exercise का नाम क्या है? शत्रुनाश। ओके, शत्रुनाश। Which state government issued a notification declaring Aritapatti, Aritapatti and Meenakshipuram villages in Madurai district as a first biodiversity heritage site? तो किस राज्य के द्वारा अभी हाल फिलहाल फर्स्ट बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में मदुरई डिस्ट्रिक्ट का अरितापट्टी और मीनाक्षीपुरम विलेज है इसको डिक्लेयर किया गया है? तो आंसर बेटा तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु। एक गरुड़ शक्ति एक्सरसाइज रही थी जो कि करावंग में रही थी, ये भारत की इंडोनेशिया के साथ एक्सरसाइज है। इसका कौन सा एडिशन रहा था? तो इसका एडिशन रहा था एट्थ एडिशन। क्लियर है? आठवां संस्करण, आठवां संस्करण एट्थ एडिशन रहा था। क्लियर है? नेक्स्ट अगेन बेटा फिर दोबारा से ध्यान दिला रहा हूं, जो भी नए बच्चे मेरे साथ जुड़ रहे हैं एक बात को ध्यान से समझिएगा, जो रेगुलर जो होते हैं वो बेहतर तरीके से जानते हैं। अगर आपका टारगेट 2023 वर्ष है, 2023 में आपको एग्जाम हर हालत में क्रैक करना है, तो अपने फाइनेंशियल अवेयरनेस के नोट्स और क्लासेस अभी से कंटिन्यू करना शुरू कर दीजिए। फाइनेंशियल अवेयरनेस का जो मेरा भी बैच चल रहा है वो है वॉरियर 5.0। इसकी क्लासेस मंडे, वेंसडे, फ्राइडे ढाई बजे से लेकर बेटा चार बजे तक इसकी क्लास चलती, डेढ़ घंटे में पढ़ाता हूं। सोमवार, बुधवार और शुक्रवार डेढ़ घंटे की क्लास चलती, ढाई बजे से दोपहर में चार बजे तक चलती है। इसमें लगभग 20 क्लासेस हो चुके हैं। आप अगर वॉरियर प्रो लेंगे तो 20 क्लासेस तो आपको ये मिलेंगे, ठीक है, वॉरियर 5.0 कंप्लीट मिलेगा। जो इसकी नेक्स्ट सीरीज आएगी 2023 का पहला बैच आएगा वो फरवरी में आएगा, वो आप देख सकते हैं। तो मेरी आपसे इतनी गुजारिश रहेगी कि फरवरी मिड में बैच आएगा नेक्स्ट वॉरियर का फाइनेंशियल अवेयरनेस का। इससे पहले आप वॉरियर 5.0 की क्लासेस को कंटिन्यू करिए, जो एसबीआई clerk, एसबीआई po या फिर जिनका टारगेट आईबीपीएस po इंटरव्यू भी है, जिनका टारगेट 2023 एग्जाम है, उनके लिए फाउंडेशन बैच चल रहा है वॉरियर प्रो में, इसे जाके ज्वाइन कर लीजिए। प्राइस मात्र 1496 है इसके, 12 महीने की बजाय आज इस पे डबल वैलिडिटी मिल रही है 24 महीने। बस आपको कोड लगाना है वाई वन सिक्स एट, ओके, ये आपके भाई का कोड है। आज bank महापैक में भी इंक्लूड है, ये bank महापैक प्लस में भी, सभी महापैक में इंक्लूड है। ओके, तो अगर आप महापैक लेते हो उस पर भी आपको डबल वैलिडिटी मिलता है। क्लियर है भाई? Next, which is the first payment bank to launch face authentication based saving bank account opening? तो फेस ऑथेंटिकेशन आधारित बचत bank खाता खोलने वाला पहला भुगतान bank कौन सा है? इसका आंसर करिएगा मेरे भाई, इसका आंसर करिएगा।
आंसर बनता है यहाँ पर अपना option number one, Airtel payment bank. Okay, Airtel payment bank. Indian air force ने अभी एक humanitarian assistance and disaster relief exercises को कंडक्ट किया था, ठीक है, आगरा में, जो एयरफोर्स स्टेशन आगरा, वहाँ पर। सवाल यह कि इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? इस एक्सरसाइज का नाम बनता है बेटा समन्वय। ओके, समन्वय इस एक्सरसाइज का नाम है। इंडिया ने अभी आईओआरए, आईओआरए मतलब इंडियन ओलंपिक गेम एसोसिएशन, इसकी ट्वेंटी सेकेंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग रही थी, इसमें पार्टिसिपेट किया था। ये किस शहर में आयोजित की गई थी? इसे किस शहर में आयोजित किया गया था? बताइए मित्रों, इसे किस शहर में आयोजित किया गया था? ओके, क्या सुकून मिला है भाई। हम्म, मतलब गला ऐसा हो गया था जैसे काश मैं भी मैथ पढ़ाता या रीजनिंग पढ़ाता तो एक पजल दे देता, कहता बेटा दस मिनट है आपके पास, सॉल्व करिए सुकून से, थोड़ी देर बैठता। जनरल अवेयरनेस बस पक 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 बोलते रहो, है ना। गरम गरम चाय जो मिली है ना, ऐसा सुकून मिला है ना, बस बता नहीं सकता मेरे भाई। बांग्लादेश का ढाका। ओके, मलेशिया के अपोजिशन लीडर, इनका नाम है अनवर इब्राहिम। ओके, इनको देश का प्रधानमंत्री चुन लिया गया है। What is the currency of Malaysia? Malaysia की राजधानी, मलेशिया की मुद्रा क्या है? ठीक है, कैपिटल तो रिंगिट है। ओके, कैपिटल रिंगिट है, करेंसी सॉरी कैपिटल कुआलालंपुर है, Kuala Lumpur, Malaysia Kuala Lumpur, currency ringgit है, रिंगिट अपना आंसर बनेगा यहाँ। नेक्स्ट यार, what is the name of, देखो प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के तहत एक और शिप है जिसको कि अभी बनाया गया Mazagon dock ship builders limited के द्वारा, ठीक है, जो कि इंडियन नेवी को डिलीवर हो गई। इसका नाम क्या बताइए बेटा, इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? ओके, तो आंसर बनेगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर यहाँ पर fifth, INS Mormugao. Okay, INS Mormugao. Which city hosted first G twenty Sherpa meeting? तो ये जो पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक रही थी किस शहर में रही थी बेटा? राजस्थान के उदयपुर में। ओके, राजस्थान के उदयपुर में। जो अपने शेरपा है जी ट्वेंटी शेरपा, इनका नाम है Amitabh Kant. Amitabh Kant. Next, prime minister Narendra Modi world के मोस्ट पॉपुलर लीडर है। और अभी देखो एक, एक रिपोर्ट आई थी, उसके अकॉर्डिंग अगर विश्व के सबसे ज्यादा पॉपुलर लीडर कोई है तो वो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 77% अप्रूवल के साथ। ओके, मैक्सिको के जो प्रेसिडेंट है Andres Manuel Lopez Obrador, okay, ये यहाँ पर दूसरे नंबर पर रहे हैं, followed by prime minister Anthony Albanese Australia के। मैक्सिको के राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर ये दूसरे स्थान पर है। ठीक है, तो पहले नंबर पर नरेंद्र मोदी जी हैं 77% के साथ, इसको याद रखना। ठीक है, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 77% के साथ। नेक्स्ट यार, किस bank ने अभी एनपीसीआई के साथ पार्टनरशिप में देश का पहला sticker based debit card launch किया है, जिसका नाम है first tap. Okay, first tap ये क्या है? एक स्टिकर बेस्ड डेबिट कार्ड है। एनपीसीआई के साथ मिलकर किस bank के द्वारा लॉन्च किया गया? एनपीसीआई के साथ मिलकर किस bank के द्वारा लॉन्च किया गया, बताइए मित्रों। ओके, एनपीसीआई के साथ मिलकर किस bank के द्वारा लॉन्च किया गया है? बहुत बढ़िया, ठीक है, तो आंसर बनेगा यहां पर अपना option number IDFC first bank. Okay, IDFC first bank, clear है भाइयों? IDFC first bank. Next यार, Cristiano Ronaldo become first male player to score in five different world cup, he is from which country? बेटा ये किस कंट्री से है बताइए? He is from which country, ये किस कंट्री से है? ठीक है, चलिए आंसर बनेगा अपना ऑप्शन नंबर यहां पर वन, पुर्तगाल से। Okay, he is from Portugal. ये कहां से बेटा? पुर्तगाल से। क्लियर है? Next, union health ministry designated whom as the Nikshay Mitra ambassador. तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने निक्षय मित्र एम्बेसडर के रूप में किसे नामित किया है? बेटा दीपा मलिक को। ओके, दीपा मलिक निक्षय मित्र की ब्रांड एम्बेसडर बनी। Okay, ambassador Deepa Malik. Abdel Fattah al Sisi, ये रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में 26 जनवरी को चीफ गेस्ट के तौर पर आएंगे। ओके, ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये इजिप्ट के राष्ट्रपति हैं। तो 2023 में इजिप्ट के president Abdel Abdel Fattah al Sisi ये यहां पर रहेंगे गेस्ट। 2020 में ब्राजील के प्रेसिडेंट जैर बोल्सोनारो रहे थे। 2019 में साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा रहे थे। 2018 में आसियान जो मेंबर है, ओके, कंट्रीज है, उनके हेड आए थे। 2017 में यूएई के prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan और 2016 में फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रांकोइस होलांडे रहे थे। ओके, तो ये 2016 से लिस्ट मैंने आपको यहां पर दे दी है, 2022 जरूर याद रखना। ओके, विच स्टेट गवर्नमेंट, किस राज्य सरकार ने हर घर गंगाजल प्रोजेक्ट, ओके, किस राज्य सरकार ने हर घर गंगाजल प्रोजेक्ट के एक भाग के रूप में जल जीवन हरियाली स्कीम लॉन्च करी है? जल जीवन हरियाली स्कीम बताइए मेरे भाई, इजिप्ट है, इसका आंसर करिएगा। ठीक है, रोनाल्डो ने, क्रिस्टियानो रोनाल्डो की कल न्यूज आई, 1770 करोड़ रुपए सालाना सैलरी। एक सऊदी क्लब है बेटा, अल नसर नाम है जहां तक मुझे याद है उसका, उसने उनके साथ ये कॉन्ट्रैक्ट किया है, 1770 करोड़ रुपए सालाना सैलरी। अगर मेहनत की जाए तो क्या नहीं मिल सकता। थोड़ी देर के लिए सोचिए, एक जीरो हटाइए, 177 करोड़ रुपए भी बहुत है, एक साथ हटाइए, 17 करोड़ रुपए सालाना सैलरी, एक और साथ हटाइए, 1 करोड़ रुपए सालाना सैलरी। समझ रहे हो मेरे भाई? बारह अट्ठे छह, लगभग 8 लाख रुपए महीने। ठीक है, तो ये तो कितनी है, 1770 करोड़ रुपए सालाना सैलरी, समझ रहे?
इतने का डील हुआ है। ये बिहार की है बेटा, बिहार की, बिहार गवर्नमेंट है, इसने हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट के एक भाग के रूप में जल जीवन हरियाली स्कीम को लॉन्च किया था। देश का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम ये किसने इनॉग्रेट किया था? It was inaugurated by in it is inaugurated in Mumbai Maharashtra. Okay, Mumbai Maharashtra. हर दिन हर घर आयुर्वेद ये थीम रही थी सेवेंथ आयुर्वेद डे की। It was observe on which day? इसे किस दिन ऑब्जर्व किया गया? इसे किस दिन ऑब्जर्व किया गया था? ठीक है, इसे किस दिन ऑब्जर्व किया गया था? हमारे बीच में एक आशिक आ चुके हैं। तमाम उम्र गुजार देंगे हम राह में इंतजार में। ओके, वाह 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 तो करिए मेरे भाई, और ऐसे थोड़ी यार, ठीक है, वाह वाह तो करिए। तमाम उम्र गुजार देंगे हम राह इंतजार में, झूठा ही सही पर एक वादा तो करो। वाह, ये भाई मेरे को लग रहा है कि रात को उसने चढ़ा वढ़ा लिए, ठीक है, न्यू ईयर मनाया है, उतरी उतरी है नहीं है अभी, तो भाई आशिक बन चुका अपना तगड़े तरीके से, बिल्कुल यहाँ पर माहौल बनाने में लगा हुआ। बेटा ऐसी माहौल बनाओ, बहुत बढ़िया है, एंटरटेनमेंट तो हो ही रहा है, ठीक है, बढ़िया है। तेईस अक्टूबर, ओके, तेईस अक्टूबर आयुर्वेद डे रहा था। Next, Indian urban housing conclave 2022 ये कहां पर रही थी? तो ये रही थी गुजरात के राजकोट में। ओके, गुजरात के राजकोट में, इसे याद रखना। First Asian American featured on US currency, पहले फर्स्ट एशियन अमेरिकन है, ओके, तो अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाले पहले एशिया अमेरिकी कौन है? यह है Anna May Wong. Okay, Anna May Wong, Anna May Wong. Okay, REC limited की बात करते हैं, इसने अभी एक पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के साथ एक समझौता किया था। आठ हजार पांच सौ बीस करोड़ रुपए का समझौता हुआ है एक थर्मल पावर प्लांट को बक्सर में लगाने के लिए। ओके, बक्सर में लगाने के लिए। अब ये कितने मेगावाट का प्लांट है, कितने मेगावाट का? ठीक है, तो बेटा आंसर बनेगा यहां पर option number four Vidarbha. Okay, Vidarbha, clear. अभी बोल्ट, ये मतलब फायर बोल्ट ने ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया? फायर बोल्ट ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया Vijay Deverakonda, Vijay Deverakonda. Indian bank association ने ए के गोयल को फिर दोबारा से चेयरमैन इलेक्ट किया है। इंडियन bank एसोसिएशन की स्थापना किस साल, किस वर्ष में हुई थी? तो ये हुई थी 1946 में, ओके, 1946 में। किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट है, इसने अभी एक anti fire cracker campaign Diwali के दौरान लॉन्च किया था। पटाखे चलाओ दिया नहीं, माफ करिएगा, दिए जलाओ पटाखे नहीं। ओके, पॉल्यूशन फ्री दिवाली को प्रमोट करने के लिए तो दिल्ली के द्वारा शुरू किया गया था। ओके, दिल्ली के द्वारा। नेक्स्ट, अमन शेरावत, इन्होंने इतिहास रच दिया है। फर्स्ट इंडियन रेसलर है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था अंडर 23 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। ये आपकी स्पेन में रही थी, स्पेन के पोंटेवेद्रा में, स्पेन के पोंटेवेद्रा में अंडर 23 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप रही थी। इसमें गोल्ड मेडल किसने जीता? तो ये अमन शेरावत के द्वारा जीता गया था। He is from which state? तो मेरे भाई he is from Haryana. Okay, ये हरियाणा से है।
यूरोपियन पार्लियामेंट का जो सखारोव प्राइज 2022 है किसके द्वारा जीता गया? यूरोपियन पार्लियामेंट का सखारोव प्राइज 2022 किसने जीता है? तो ये जीता था Ukrainian people. Okay, Ukrainian people, clear भाई? Ukrainian people, clear. Next, which country will be hosting twelfth world Hindi conference? तो कौन सा देश है नेक्स्ट ईयर यानी 2023 में, यानी कि इस वर्ष में मेरे भाई बारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस होस्ट करेगा? तो ये फिजी, जिसकी capital Suva, currency dollar. Forest and environment जो मिनिस्ट्री है इसने अभी अप्रूवल दे दी है तेरह एलिफेंट रिजर्व को। ये किस राज्य में है? तेरह एलिफेंट रिजर्व बेटा उत्तर प्रदेश में। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। सी टू नाइनटी फाइव ट्रांसपोर्ट जो एयरक्राफ्ट है उसके लिए मैन्युफैक्चरिंग जो फैसिलिटी है वो कहां पर सेटअप की जा रही है? टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के द्वारा एयरबस के साथ पार्टनरशिप में। तो ये है गुजरात का बड़ोदरा, गुजरात का बड़ोदरा। क्लियर है भाइयों? गुजरात बड़ोदरा, डन, क्लियर। नेक्स्ट यार, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने आधारशिला रख दी है इस प्लांट की। कुल मिलाकर छप्पन सी टू नाइनटी फाइव जो एयरक्राफ्ट है इनको लेकर समझौता हुआ एयरबस के साथ, ठीक है। इक्कीस हजार नौ सौ पैंतीस करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट है, जिसमें से कि जो चालीस है वो भारत में बनाए जाएंगे, ठीक है। उसी के लिए फैसिलिटी लगाई गई है गुजरात के बड़ोदरा में। क्लियर है भाइयों? Next, which state has been declared hundred percent हर घर जल स्टेट? ओके, हर घर जल स्टेट पहला स्टेट कौन सा बना है? फर्स्ट स्टेट कौन सा है जो कि हंड्रेड परसेंट हर घर जल स्टेट है? ओके, मेरे को हाइड कर देना यार। चलिए आंसर है यहां पर बेटा ऑप्शन नंबर टू गुजरात, ठीक है। नेक्स्ट, जो मोटो है जल जीवन मिशन का वो है यहां पर no one is left out. Okay, no one is left out, इसको भी याद रखना, ठीक है। No one is left out क्योंकि 2024 तक का यहां पर पोर्टेबल टैप कनेक्शन प्रोवाइड करने का गवर्नमेंट का प्लान है हर एक गांव तक, हर एक गांव तक। क्लियर है भाई? हर एक गांव तक। बीसीसीआई ने अनाउंस किया है कि जो चाहे महिला हो चाहे पुरुष क्रिकेटर हो, ठीक है, उनके लिए जो फीस रहेगी वो इक्वल रहने वाली है अब से मैच फी। सवाल यह है कि it was founded in which year? BCCI किस वर्ष में फाउंड हुआ था? 1928 में, 1928 में, ओके, 1928 में, इसे याद रखना। अब जो मैच फीस रहेगी वीमेन के लिए पहले ढाई लाख रुपए थी, अब पंद्रह पंद्रह लाख हो जाएगी। टेस्ट के लिए, ओडीआई के लिए छह लाख रुपए है और टी ट्वेंटी के लिए तीन लाख रुपए, टी ट्वेंटी के लिए तीन लाख रुपए। क्लियर है भाई? डन, ठीक है। इसके अलावा बेटा एक और चीज याद रखना कि ये एनुअल रिटेनर कॉन्ट्रैक्ट भी याद रख सकते हैं। Next, which country has emerged as India's third largest export destination? कौन सा देश इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन बन गया है? ठीक है, ये बताइए कौन सा देश है इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन बना है? थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन, तो ये आंसर यहां पर क्या बनना चाहिए?
ठीक है, तो आंसर बनेगा बेटा नीदरलैंड। ओके, नीदरलैंड यहाँ पर थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है, जबकि यूएस और यूएई जो है वो लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है इंडिया के लिए। ठीक है, पहले पे यूएस है, दूसरे पे यूएई है और थर्ड लार्जेस्ट कौन है? नीदरलैंड है। इंडिया बाल, इंडिया में अब कुल मिलाकर बारह टोटल 12 ब्लू फ्लैग बीचेस हो चुके हैं। ठीक है, इसको याद रखना क्योंकि अभी दो नए और जुड़ गए और जो नए, दो नए जुड़े उनको तो पढ़ेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा किस देश में साइट है इसके तहत, तो 729 के साथ यहाँ पर स्पेन टॉप पर है, स्पेन टॉप पर है। ओके, दो और बीचेस जो है इस ब्लू फ्लैग बीचेस लिस्ट में जो जुड़े हैं वो है एक लक्षद्वीप का कदमत बीच और दूसरा यहाँ पर मिनी कॉय थुंडी बीच। ओके, मिनी कॉय थुंडी बीच, ये दोनों बीच आपको याद रखने हैं। तो कुल मिलाकर कितने हो गए बेटा? 12 बीच। ठीक है, 12 beach. Okay, who authored a book From Dependence to Self-Reliance, Mapping India's Rise as a Global Superpower? तो From Dependence to Self-Reliance, Mapping India's Rise as a Global Superpower किसके द्वारा लिखी गई? इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो इस पुस्तक को लिखा गया बेटा बिमल जलान के द्वारा। ओके, विमल जलान के द्वारा, विमल जलान के द्वारा। How many children face double threat of climate disaster and poverty? ठीक है, पता है मेरे भाई। सर एसबीआई po का रिजल्ट कब आ रहा है? एसबीआई po बेटा, एसबीआई clerk का बताऊं पहले, ठीक है। अभी मैं एक्चुअल में पेन पेपर लेके बैठ रहा हूँ, रिजल्ट बना रहा हूँ, ठीक है। अभी 2 मिनट में बेटा रिजल्ट इस क्लास के बाद मैं पब्लिश करा देता हूँ, ठीक है, टेंशन मत लो तुम। उसके थोड़ी देर बाद po का करा दूंगा, उसके थोड़ी देर बाद बेटा आईबीपीएस po का सबके करा दूंगा। अभी बस पेन पेपर लेके बैठना है, ठीक है, क्योंकि जब तक रिजल्ट आएगा नहीं तब तक हम उठेंगे नहीं, है ना। जब तक अलार्म बजेगा नहीं तब तक हम उठते नहीं है, ऐसे ही तो होता है, ठीक है। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो हम सर की क्लास में आएंगे नहीं, समझ रहे हो, समझ रहे हो। घर पे रोज जब घर से बाहर जाते हो मम्मी पापा को फोन करते हो तो पापा सुनो ना एक बार एड्रेस भेजना मेरे को, घर का जो एड्रेस है वो भेजो ना मेरे को प्लीज, है ना। वो तो याद है, उस पर तो पहुंच जाते हो बार बार, एड्रेस दोबारा लिखते हो नहीं, हे श्री ठीक है मुझे अपने घर पे पहुंचा दो ऐसे करके, ऐसे तो नहीं करते होगे बेटा। तो चीजों को समझो यार, थोड़े जिम्मेदार बनिए और थोड़ा समझिए रिजल्ट एंड ऑल सारी चीजें, इसके पीछे मत भागिए, अपनी तैयारी मजबूत रखिए, क्योंकि अगर तैयारी नहीं है तो रिजल्ट आने के बाद तो कुछ नहीं कर पाओगे, ये बेटा हकीकत है, ठीक है। क्योंकि अगर अभी नहीं करके चल रहे हो ना तो तब कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि अगर अभी से प्रिपेयर करिए शायद किसी को बुरा लग जाएगा, ऐसे कैसे सर बोल रहे हो, लेकिन आप खुद बताओ जब 9 या 10 दिन का टाइम मिलेगा उतने में कर लोगे। आज 20 दिन का टाइम है, 25 दिन का टाइम है, एक महीने का टाइम है, एग्जाम हुए बेटा एक महीना और हो चुका है, उस टाइम में हमने कुछ किया नहीं है, बस इंतजार में बेटा रिजल्ट आएगा तब करेंगे, तो फिर कैसे कुछ होगा बताओ, ठीक है। तो इस तरीके की थोड़ा यार थोड़ा कम करिए, ठीक है। अब यार दोस्तों एक डेटा है अभी यहां पर कि कितने अभी बच्चे हैं जो कि डबल थ्रेट झेल रहे हैं, जैसे क्लाइमेट डिजास्टर का भी और पॉवर्टी का, तो ये है triple two million, triple two million, triple two million, ये बात तो है। अब भाई मेरे सच बता रहा हूं, अभी के जो मैं ये यूथ देखता हूं ना, ये क्यों नहीं समझता है कि भाई उनका कैरियर सिर्फ उनका नहीं है, उनका जीवन उनका नहीं है, उनकी पूरी परिवार की डिपेंडेंसी है भाई। वो पूरे परिवार की पूरे जीवन को बदलेगा। आप अपनी लाइफ जो है ना वो आपकी नहीं है, ये समझो कि आ, मेरा जीवन है। बहुत बार हम बोलते हैं पापा आपको क्या करना है, मम्मी आपको क्या करना है, मेरा जीवन है, मैं कुछ भी कर लूँगा। ओ भाई नहीं है तेरा जीवन, समझना यार, नहीं है, ठीक है। आप एक जरिया हो और वो एक जो चैन चल रही है ना, उसमें अगर आपको समझना है कि चैन अभी संघर्ष कर रही है तो उसका यूटर्न आप बन सकते हो। मेहनत करो यार, समझो, बहुत जिम्मेदारियाँ हैं, उनको निभाओ, उनको एक्सेप्ट करो, ठीक है, और आगे फ्रंट से लीड करो। आप चाहते हो ना इंडियन क्रिकेट टीम में विराट कोहली रन करे, रोहित शर्मा रन करे, तो वैसे ही आपके मम्मी पापा भी चाहते हैं कि आप भी रन करो, ठीक है, और रन बेटा टाइम पे करो। केएल राहुल वेस्ट इंडीज के खिलाफ चलता है, केएल राहुल बेटा बड़ी बड़ी टीमों के खिलाफ नहीं चलता, गाली खाता है ना, तो वैसे ही हम लोग हैं, ठीक है, हमें भी जरूरत है कि सही टाइम पे चलने का। अगर बेटा ठंडे में पड़े हुए हैं कोई मतलब नहीं बनेगा, ठंडे पड़े हुए कोई मतलब नहीं बनेगा, जब जरूरत है तभी नहीं रन कर रहे हो तो, तो समझो समय पर काम करने की जरूरत है। लेकिन ऐसा नहीं समझ में आता लोगों के, जब तक ठोकर लगती नहीं है तब तक समझ में आता नहीं है, तो क्यों ठोकर खानी, बिना ठोकर खाए भी तो हम सम-, समय अपना बचा सकते, बचा लो भाई, थोड़ा बचा लो, ठीक है, समय बड़ा कीमती है, समय का थोड़ा सा ख्याल रखिए। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने आधारशिला रखी एक नए एयरबेस की, कहां पर? बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट में, दीसा में, किस स्टेट में ये आधारशिला रखी गई है? तो ये गुजरात में आधारशिला रखी गई बेटा, कहां पर? गुजरात में, ठीक है, क्लियर है भाई। आगे बढ़ते हैं। Sixty first raising day of ITBP was commemorated on which day? Bharat Tibet सीमा पुलिस, पुलिस बल का इकसठवां स्थापना दिवस किस दिन मनाया गया? बताइए मेरे भाई, फटाफट बताइए। आईटीबीपी का जो सिक्सटी फर्स्ट रेजिंग डे कब मनाया गया था? आईटीबीपी का सिक्सटी फर्स्ट रेजिंग डे, ओके, चलो आगे बढ़ते बेटा, 24 october, ठीक है। एक दो नेगेटिव कमेंट करते हैं उनको एंटरटेन नहीं करना, सीधे ब्लॉक कर देना, ठीक है। नहीं कोई भी नेगेटिव अगर कमेंट करे ना तो ब्लॉक कर दो, ऐसे एलिमेंट चाहिए नहीं। Which state announce Apar Bhadra scheme, a major irrigation scheme? Okay, किस राज्य ने अपर भद्रा योजना को एक प्रमुख सिंचाई योजना, सिंचाई योजना की घोषणा की है? तो बेटा it is Karnataka. Okay, Karnataka की योजना है अपर भद्रा योजना। ये पाथर पंचाली, ओके, पाथर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, पाथर पांचाली, ये अब तक की सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म घोषित की गई है। इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? इसके डायरेक्टर कौन है बताइए? इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? बहुत बढ़िया, इसके डायरेक्टर का नाम है सत्यजीत रे। ओके, सत्यजीत रे बेटा इसके डायरेक्टर है। ओके, जैक्सन ग्रीन ने अभी एक समझौता किया था कि वो 22,400 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेगा ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया प्रोजेक्ट लगाने के लिए। सवाल ये कि ये किस राज्य में लगाए जाएँगे? तो बेटा राजस्थान में, ओके, राजस्थान में। नेक्स्ट, 11,544 करोड़ रुपए का एक तलचार थर्मल पावर स्टेशन है, 1320 मेगावाट का कैपेसिटी का, इसको अभी शुरू किया गया है। <clears throat> सवाल यह कि ये किस राज्य में है? तो ये आपका उड़ीसा में है। तो 1320 मेगावाट क्षमता वाले 11,544 करोड़ रुपए के नए तालचार थर्मल पावर स्टेशन पर काम शुरू हो गया। ये किस राज्य में है? उड़ीसा में। Okay, with which of the following Indian Air Force concluded deal worth rupees 6800 crore रुपए फॉर 70 हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर 40 ट्रेनर जेट। तो बेटा 70 हिंदुस्तान एच टी टी 40 जो ये ट्रेनर जेट है, इनके लिए अभी एक डील हुई है 6800 करोड़ रुपए की इंडियन एयरफोर्स की। सवाल है निम्न में से किसके साथ ये डील हुई है, बताइए निम्न में से किसके साथ ये डील की गई है, निम्न में से किसके साथ ये डील की गई है? बहुत बढ़िया, ठीक है, राइट आंसर बनेगा यहां पर option number 4 Hindustan Aeronautics Limited, okay, H A L. Who has been appointed as a acting chairperson of Competition Commission of India? Competition Commission of India के एक्टिंग चेयरपर्सन कौन बने? एक्टिंग चेयरपर्सन बताइएगा, इसका आंसर दीजिएगा। Acting chairperson, acting chairperson Competition Commission of India के कौन है? ठीक है, तो सीरियस होना अपने कैरियर के लिए तो इतना काम जरूर कर लेना। वॉरियर प्रो बैच में फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लास शुरू करना, उसके टॉपिक देखो किस लेवल पे मैं कंटेंट दे रहा हूं। अगर आप वॉरियर 5.0 की सीरीज कंप्लीट कर लोगे ना तो मुझे नहीं लगता बेटा आपको फिर दिसंबर इस पूरे 2023 में कभी भी फाइनेंशियल अवेयरनेस को आपको फिर दोबारा से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अब तक का इतना फाइनेंशियल अवेयरनेस मैंने किसी बैच में डिटेल में नहीं पढ़ाया इतना डेडिकेटेडली, या डेडिकेटेडली इसलिए बोलूंगा क्योंकि हर टाइम मेरे पास क्या होता है ना, बैचेस काफी लगे होते हैं तो और भी बर्डन होता है, तो मैं उतना कहीं ना कहीं फोकस होकर चीजें नहीं कर पाता, वो सिर्फ एक कोर्स कंप्लीट करने लायक जैसा हो जाता है जब आपके पास सात आठ बैचेस होते हैं। राइट नाउ मेरे पास अभी ये है कि फाइनेंशियल अवेयरनेस का एक ही बैच है, ओके, बाकी और भी बैचेस चल रहे हैं, बट उसके लिए मैंने बहुत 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 ध्यान दिया है। तो कोशिश करो 5.0 सीरीज को एक बार कंप्लीट करो, ठीक है। लगभग 20 क्लासेस हुई हैं तो मैंने उसमें से मैक्सिमम ऐसी क्लासेस की हैं, अभी गवर्नमेंट स्कीम बहुत मतलब बेसिक क्लास हुई है, उनका कंटेंट बहुत ज्यादा ज्यादा बट कंसेप्चुअल क्लासेस थोड़े कम है, तो उनको एक बार प्लीज कंप्लीट कर लीजिए क्योंकि आने वाली क्लासेस काफी कंसेप्चुअल होने वाली हैं। ठीक है, एक बार वॉरियर प्रो को ज्वाइन करके देखो, आपको रियलाइज हो जाएगा कि नहीं आपको फिर Current Affairs की दिक्कत है, नहीं फाइनेंशियल अवेयरनेस की, नहीं स्टैटिक जीके की। ओके, यहाँ राइट आंसर बनेगा Sangeeta Verma. Okay, which institute has won the national intellectual property award? IIT Madras. IIT Madras ने नेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवार्ड जीता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है योगी आदित्यनाथ। इन्होंने स्टेट का पहला डेटा सेंटर पार्क किस शहर में ओपन किया? इसका नाम है ग्रेटर नोएडा। कहां पर बेटा? ग्रेटर नोएडा में। ठीक है, ग्रेटर नोएडा। डन मेरे भाई।
ओके, पांच हजार करोड़ रुपए का मेगा डेटा सेंटर है, सेंटर पार्क है, इसको योटा इंफ्रास्ट्रक्चर के द्वारा डेवलप किया गया है, जो ठीक है, इतना याद रखना बस। United Nation Security Council counter terrorism committee की जो स्पेशल मीटिंग रही थी ये आपकी किस शहर में रही थी अपार्ट फ्रॉम दिल्ली? तो ये अपार्ट फ्रॉम दिल्ली मुंबई में रही थी। कहां पर बेटा? मुंबई में। International Union for Conservation of Nature, इसने अभी किस दिन को वर्ल्ड स्लॉथ बियर डे के रूप में डिक्लेयर किया? वर्ल्ड स्लॉथ बियर डे के रूप में, तो ये था बारह october, ठीक है, बारह october. किस स्टेट गवर्नमेंट ने football for football for all launch किया था? ठीक है, फुटबॉल फॉर ऑल किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था बताइए? फुटबॉल फॉर ऑल किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था? उड़ीसा, उड़ीसा मेरे भाई। ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? ऋषि सुनक। ओके, ऋषि सुनक। किस स्टेट का जो जीआई टैग है जिसको कि मोस्ट पॉपुलर जीआई अवार्ड मिला है? तो ये है तेलंगाना का। ओके, तो तेलंगाना का है हैदराबादी हलीम। ओके, इसको मोस्ट पॉपुलर जीआई अवार्ड मिला है। जॉर्जियो मेलोनी ये इटली के फर्स्ट वीमेन प्राइम मिनिस्टर है। इटली के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? प्रेसिडेंट का नाम है Sergio Mattarella. Okay, Sergio Mattarella, Mattarella. India US tri service humanitarian assistance disaster relief exercise Tiger Trump, ये विशाखापट्टनम में रही थी, ये रिपीटेड है क्वेश्चन, ये सेकंड एडिशन रहा है, ठीक है। युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार कोप इंडिया टाइगर ट्रम्प, ये भारत की यूएस के साथ एक्सरसाइज है। ये चार भारत की यूएस के साथ एक्सरसाइज होती है, ठीक है भाई। What is the official mascot of 2023 FIFA women world cup? तो इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है बेटा तजूनी, तजूनी इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है। ओके, 2023 का तजूनी। After 4 year, which country has been taken off from infamous grey list of FATF? Financial Action Task Force एक संस्था है जो कि मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, ओके, और टेरर फाइनेंसिंग के लिए काम करता है। जो इनमें लिप्त होते हैं उनको ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में डालता है। तो पाकिस्तान को उसने ग्रे लिस्ट में से बाहर कर दिया है। ये एक पॉइंट है यहाँ पर। किस देश को बाहर किया? पाकिस्तान को। जैक्सी शाह नए चेयरमैन बने क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के। ओके, सवाल ये कि इन्होंने किसको सक्सीड किया बेटा? आदिल जैनुल भाई को, आदिल जैनुल भाई को। Fifth edition of India's only comprehensive international trade fair and conference for wind sector, इसका नाम है विंड एनर्जी इंडिया 2023। ओके, इसका फिफ्थ एडिशन है, ये कहां पर होगा? कहां पर होगा ये? तमिलनाडु के चेन्नई में। Okay, according to 2022 Forbes list of India's 100 richest, Gautam Adani top the chart with net worth of dash. Okay, तो गौतम अडानी की नेटवर्थ रही थी 150 बिलियन डॉलर। ओके, 150 बिलियन डॉलर, और उसके साथ ये फोर्ब्स लिस्ट में इंडिया के 100 रिचेस्ट में टॉप पर रहा है। पहले पे गौतम अडानी, फिर मुकेश अंबानी, फिर ये राधा किशन दामिनी, ओके, साइरस पूनावाला और शिव नदार। टॉप फाइव की नेटवर्थ भी पकड़ के चलना और टॉप फाइव के नेम तो याद रखने ही है। ठीक है भाई, डन, क्लियर है, ओके, आगे बढ़ते हैं। According to EdelGive Hurun India philanthropy list 2022, Shiv Nadar जो है ये मोस्ट जेनरस पर्सन रहे थे, सबसे ज्यादा डोनेशन के साथ, ग्यारह हजार इकसठ, ग्यारह सौ इकसठ करोड़ रुपए के डोनेशन के साथ। शिव नदार पहले पे, दूसरे पे अजीम प्रेमजी थे चार सौ चौरासी करोड़, तीसरे पे मुकेश अंबानी से 411 करोड़, चौथे पे आदित्य बिरला, ओके, कुमार मंगलम बिरला 242 करोड़, और पांचवे पे सुष्मिता एंड सुब्रतो बागची 213 करोड़। ओके, टॉप फाइव याद रखना, टॉप फाइव गिवर्स ऑफ 2022। ठीक है, पहले पे कौन है, दूसरे पे कौन है, तीसरे पे कौन है, चौथे पे कौन है और पांचवे पे कौन है। क्लियर है भाइयों? Next, fifth edition of Khelo India Youth Games will be held in which state? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? मध्य प्रदेश में। कहां पर बेटा? मध्य प्रदेश में। ISRO ministry of science and technology के साथ मिलकर एक एंशिएंट साइंस कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया है। ओके, आकाश तत्व इस विषय के ऊपर। ये कहां पर रही थी बेटा? ये उत्तराखंड के देहरादून में रही थी, उत्तराखंड के देहरादून में। ठीक है, हम लोग 300 सवाल करेंगे, बाकी 200 बेटा मैं पीडीएफ में दूंगा। ठीक है, अभी हम लोग 42 सवाल और कर लेते हैं, तो फोकस होकर पढ़ लीजिए कि बाकी रेस्ट जो होंगे वो आपको पीडीएफ में अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, तो अभी के लिए थोड़ा फोकस होकर पढ़िएगा। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, ये तीन स्टेट जो है ये प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अर्बन अवार्ड में टॉप पर रहे थे। तो प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन अवार्ड में जो टॉप थ्री स्टेट रहे थे, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Tamil Nadu. Which is the best performing union territory? Okay, तो ये जम्मू एंड कश्मीर रही थी। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर, क्लियर है भाई, Jammu and Kashmir. Next, US India strategic partnership forum awarded whom with the USISPF lifetime achievement award? तो ये सम्मानित किया गया शिव नदार साहब को, Shiv Nadar. Mercer global pension index रहा था, भारत इकतालीसवें नंबर पर रहा था चवालीस देशों में। किस देश ने टॉप किया था? आइसलैंड इसमें टॉप पे रहा था ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में। ओके, ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में। हरदीप सिंह पुरी साहब ने एशिया का लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट है जो कि संगरूर में लहरा गागा में बेटा इसको इनॉग्रेट किया था। It is in which state? ये पंजाब में है, पंजाब के संगरूर में लहरा गागा में एशिया का लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट बेटा इसको इनॉग्रेट किया गया था। Who has been designated as the principal scientist of Aditya L1 mission? Aditya L1 mission के प्रिंसिपल साइंटिस्ट का नाम क्या है? के शंकर सुब्रमण्यन, के शंकर सुब्रमण्यन। क्लियर भाई? के शंकर सुब्रमण्यन। डन। एक बार यार दबा के शेयर कर दीजिए फटाफट से, ठीक है, एक बार फटाफट से जरा शेयर कर दीजिए। इस 5.3 को बढ़ाइए मेरे भाई, ठीक है, कम से कम ये 6000 तो होना चाहिए बेटा। दबा के शेयर करो फटाफट फटाफट जरा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर राइट आंसर है अजय कुमार। ओके, मतलब जो ये अपने डिफेंस सेक्रेटरी हैं अरामने गिरधर है, और ये डिफेंस सेक्रेटरी इन्होंने किसका स्थान लिया? अजय कुमार का। संजय मल्होत्रा इनको अभी रेवेन्यू सेक्रेटरी बनाया किसकी जगह पे? तरुण बजाज की जगह पे। ओके, तरुण बजाज की जगह पे। साइक्लोन सितरंग नाम किसके द्वारा दिया, किस देश के द्वारा?
थाईलैंड के द्वारा। ओके, थाईलैंड के द्वारा ये नाम दिया गया है। ठीक है, क्लियर है मेरे भाई? नेक्स्ट, एक्चुअल में क्या है ना, कंटेंट यहाँ से पता नहीं क्यों नहीं दिख रहा है, गायब हो गया। ये पीपीटी में मैं सेट करके लाया हूँ, कंटेंट क्यों नहीं विजिबल हो रहा है, ब्लैंक क्यों आ रहा है? कुछ सेट कर रखा है क्या? नहीं, इसमें भी नहीं दिख रहा, नहीं दिखेगा। Okay, Who has won the 2022 Booker Prize for his novel The Seven Moons of Maali Almeida? Okay, तो अपने उपन्यास The Seven Moons of Maali Almeida के लिए 2022 का बुकर पुरस्कार किसने जीता है? ठीक है, नेक्स्ट मेरे दोस्त सेहान करुणातिलका। ओके, सेहान करुणातिलका तो 22 का जो बैलन दे ओर अवार्ड है, मेंस बैलन दे अवार्ड, ये किसके द्वारा जीता गया? करीम बेंजेमा, जिन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। और वीमेन बैलन दे ओर अवार्ड ये किसने जीता? एलेक्सिया पुटलेस ने। ओके, एलेक्सिया पुटलेस ने। इंडियन वीमेन टीम ने सेवेंथ एशिया कप टाइटल अपने नाम किया था श्रीलंका को हराकर बांग्लादेश के सिलहट में। और player of the tournament award किसके नाम रहा था बेटा? दीप्ति शर्मा। दीप्ति शर्मा, ये नाम याद रखना। जो जापान की एम्बेसी है, ओके, उसने अभी एक एप्लीकेशन फाइल करी है जीआई टैग के लिए। ठीक है, जीआई टैग के लिए कहां पर? जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्रेशन नहीं, वहां पर जिस अल्कोहलिक बेवरेज के लिए इन्होंने ये फाइल किया है वह निहोनसु, उसका नाम क्या? निहोनसु। ठीक है, निहोनसु। कौन सा देश 2023 का Asian football confederation Asia cup host करेगा, जो कि एटीन्थ एडिशन होगा? बेटा ये है कतर। ठीक है, कतर इसे होस्ट करेगा। Which state has bagged the top position in the category of big state in the Public Affair Index 2022? तो पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2022 में, ठीक है, कैटेगरी ऑफ बिग स्टेट में किसने टॉप किया है? तो यहां पर हरियाणा टॉप पे रहा था, हरियाणा टॉप पर। इंडिया का पहला सिलेंडर लॉरिस जो सेंचुरी सेटअप की जा रही है वो किस स्टेट में? तो ये है बेटा तमिलनाडु। ठीक है, कुछ मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है जो कि अभी हाल फिलहाल तमिलनाडु किन किन कारणों से न्यूज में रहा है। देश का पहला ड्यूगोंग कंजर्वेशन रिजर्व पार्कवे में, कजू वैली बर्ड सेंचुरी विल्लीपुरम में, नंजरायन टैंक बर्ड सेंचुरी त्रिपुर में, स्टेट का फिफ्थ एलिफेंट रिजर्व अगस्त्य मलाई है। ओके, और कुल मिलाकर रामसर साइट 75 है, उसमें 13 तो वेटलैंड सिर्फ इसी स्टेट से, तमिलनाडु से। क्लियर है भाई? ओके, तमिलनाडु से। नेक्स्ट, एक नई बुक, इसका नाम है the philosophy of modern song is authored by whom? तो इस पुस्तक को लिखा है बॉब डायलन ने। ओके, बॉब डायलन ने। What is the rank of India in 2022 global hunger index? Global hunger index में भारत की रैंक है 107। ओके, 107, 17 देश तो बेटा एक साथ एक नंबर पे है, अठारह अठारह फिर नंबर से अलग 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 देश शुरू होते हैं। तो इसमें आप पहला दूसरा तीसरा नहीं कह सकते कौन रहा है, आप इसमें बस इतना ढूंढना है आपको कि आखिरी नंबर पे कौन रहा था, ये आपके लिए होमवर्क है। ठीक है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में लास्ट नंबर पे कौन सा यमन रहा है, क्या रहा है, वो आपको ढूंढ के मुझे कमेंट करके बताना है। Okay, India participated at the sixth East Asia summit education minister meeting, और ये कहां पर रही थी? तो ये बेटा वियतनाम के हनोई में। ओके, वियतनाम के हनोई में रही थी East Asia summit education ministers meeting, sixth edition रहा था।
वंदे भारत का फिफ्थ एडिशन लॉन्च किया गया था between Chennai, Bengaluru and Mysuru. Okay, it is designed and manufactured by whom? इसको डिजाइन एंड मैन्युफैक्चर के इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने, इसका हेडक्वार्टर आपका तमिलनाडु के चेन्नई में परम्बुर में 1955 में बनाया गया था। पहली Vande Bharat train 18 New Delhi to Shri Mata Vaishno Devi Devi Katra, दूसरी वाली नई दिल्ली टू बनारस, तीसरी रही थी गांधीनगर टू मुंबई सेंट्रल और चौथी थी एएमबी अंधौरा ऊना टू नई दिल्ली। ओके, और ये पांचवी यहाँ पर हो गई फिफ्थ एडिशन ऑफ वंदे भारत, ये between Chennai Bengaluru and Mysuru. Okay, Chennai Bengaluru and Mysuru. Clear है भाइयों? Next, who promoted gender equality in tie up with UNICEF? तो आंसर बनता है आईसीसी। ओके, आईसीसी ये अभी हम लोगों ने पढ़ लिया, इसको रिपीट हो गया ये। ये जो इंटरपोल है इसकी नाइनटीन्थ जो जनरल असेंबली रही थी ये आपकी नई दिल्ली में रही थी। कहां पर बेटा? नई दिल्ली में। 2023 में कहां पर रहेगी? तो 2023 में रहेगी ऑस्ट्रिया के वियना में। Austria Vienna, Austria Vienna. Okay, Interpol 1923 में बना था, हेडक्वार्टर फ्रांस के लियोन में है, प्रेसिडेंट का नाम है अहमद नासिर अल रईसी। ओके, और कंट्री इसमें कुल मेंबर कंट्री कौन सी कितनी है? 195। ओके, यूनियन कैबिनेट ने एक प्रपोजल अप्रूव किया है कंटेनर टर्मिनल बनाने का। ये कंटेनर टर्मिनल तूना तुकरा दीनदयाल पोर्ट गुजरात में बनाया जाएगा। What is an estimated cost of the project? Project की एस्टिमेटेड कॉस्ट है चार हजार पांच सौ करोड़ रुपए, चार हजार पांच सौ करोड़ रुपए। In which state Coal India will set up 1190 megawatt का सोलर पावर प्रोजेक्ट? तो बेटा आंसर बनता है राजस्थान, ठीक है, Rajasthan. Truth Social is the social media platform created by whom? तो ये आंसर बनेगा यहाँ पर Donald Trump. Okay, Donald Trump. Pilgrimage, एक सॉरी पिलग्रिमेज नहीं है, Pilgrim higher secondary school Nagaland है, या सिंपल बोले नागालैंड है। इसने सिक्सटी फर्स्ट सुब्रतो कप अपने नाम किया था। ओके, नई दिल्ली में रहा था। It is related to which sport? It is related to football. Okay, ये आपका फुटबॉल से संबंधित है। किससे मेरे भाई? फुटबॉल से। केंद्र ने अभी हाल फिलहाल कहा है कि हम लोग किस डेटा सेंटर को इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस देंगे जिसकी एटलीस्ट कैपेसिटी 5 मेगावाट है। ओके, 5 मेगावाट एटलीस्ट कैपेसिटी है। द्रौपदी मुर्मू जी ने परम कमरूप जो सुपर कंप्यूटर फैसिलिटी है किस आईआईटी है पर इनॉग्रेट की है? तो it is IIT Guwahati. Okay, IIT Guwahati. Okay, Bandhan bank ने किनको अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है? तो मेरे भाई ये Saurav Ganguly. Okay, Saurav Ganguly. Athletics integrity unit ने अभी एक डिस्कस थ्रोअर है, इनका नाम है कमलप्रीत कौर, इनके ऊपर बेटा प्रतिबंध लगा दिया है 3 साल के लिए। She is from which state? तो आंसर बनता है she is from Punjab. Okay, she is from Punjab. To provide irrigation facility to farmers, which state government has started new scheme named HIMCAD? Okay, HIMCAD किस राज्य की योजना है? तो ये हिमाचल प्रदेश। ओके, हिमाचल प्रदेश की। Who launch Hindi version of first year MBBS text book? तो यहाँ पर कौन सा स्टेट है जिसने कि मेडिकल एजुकेशन हिंदी में प्रोवाइड कर रहा है? तो ये मध्य प्रदेश है। ठीक है, ये मध्य प्रदेश है। अमित शाह के द्वारा फर्स्ट हिंदी वर्जन जो है एमबीबीएस टेक्स्ट बुक का ये लॉन्च किया गया था। ठीक है, आईआईएससी यहाँ पर जो ये टाइम हायर एजुकेशन की 2023 का एडिशन रहा था रैंकिंग का, हाईएस्ट रैंकिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज, उसमें आईआईएससी ये टॉप पे रहा था। विच यूनिवर्सिटी हैज टॉप्ड, किस यूनिवर्सिटी ने टॉप किया? यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने। ओके, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के द्वारा इसे टॉप किया गया है। India has moved 6 places to rank 123 out of 161 countries. असल में अभी हाल फिलहाल एक रैंकिंग रही थी commitment to reduce inequality index, और उसमें यहाँ पर 161 देशों में 123वें नंबर पर रहा था भारत, 6 फायदा उसको फायदा मिला। किसने टॉप किया है? तो टॉप किया था नॉर्वे ने। ओके, नॉर्वे ने यहाँ टॉप किया था। Clear? Who is elect, who has been elected as a member of executive committee of inter parliamentary union? जो आईपीयू इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन है उसके एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर के तौर पे किनको अपॉइंट किया गया एशिया पैसिफिक ग्रुप कंट्रीज में? तो ये है अपराजिता सारंगी। ओके, अपराजिता सारंगी, क्लियर है भाई? अपराजिता सारंगी, अपराजिता सारंगी। आईपीयू 1889 में बना था, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड है बेटा। प्रेसिडेंट द्रोप ये द्वा-, द्वारते, द्वारते पाचेओ है, सेक्रेटरी जनरल मार्टिन चुनगोंग है। 179 कंट्रीज मेंबर है आईपीयू की। इराक के प्रेसिडेंट का नाम क्या? इराक के राष्ट्रपति का नाम है अब्दुल लतीफ रशीद। ओके, अब्दुल लतीफ रशीद। सौरजीत खेरे की बात करते हैं, इन्होंने इतिहास रच दिया, यंगेस्ट मेडलिस्ट है ये 36 नेशनल गेम्स के। ओके, विद ब्रॉन्ज मलखम में, पोल मलखम में। He is from which state? Gujarat से। ओके, गुजरात से। दो कंट्री है जो कि जिन्होंने कि एक हिस्टोरिक डील की थी, जो मेडिटेरियन सी विवाद चल रहा था उसको इन्होंने क्लोज किया है। इन दो देशों का नाम है Lebanon and Israel. Okay, Lebanon and Israel, Lebanon and Israel. Clear है भाइयों? Done. Next, who succeeded Sourav Ganguly as a 36th BCCI president? तो बीसीसीआई के जो नए प्रेसिडेंट बने इनका नाम है Roger Binny. Okay, Roger Binny. NATO ने अभी एक न्यूक्लियर एक्सरसाइज अभी कंडक्ट की थी, इसका नाम है स्टेडफास्ट नून। ओके, नाटो ने स्टेडफास्ट नून एक्सरसाइज कंडक्ट की थी और नाटो की स्थापना हुई थी 1949 में। ओके, इसको हम लोग वॉशिंगटन ट्रीटी के नाम से जानते हैं। बेल्जियम ब्रुसेल इसका हेडक्वार्टर है, 30 देश इसके मेंबर है। सेक्रेटरी जनरल का नाम है Jens Stoltenberg. Okay, who has picked up equity stake in plant protein startup Shakahari, okay, and become a brand ambassador. Shakahari के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Mahendra Singh Dhoni. Mahendra Singh Dhoni. Okay, prime minister Narendra Modi ji ने देश को अभी महाल, महाकाल लोक कॉरिडोर है जो कि उज्जैन में बेटा समर्पित किया, मध्य प्रदेश उज्जैन में। टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट कितनी रही थी? तो इट वाज 850 करोड़, 850 करोड़ रुपए की लागत से महाकाल, महाकाल जो लोक कॉरिडोर है वो राष्ट्र को समर्पित किया गया उज्जैन में। ओके, और इसकी लागत याद रखना 850 करोड़ रुपए। ठीक है, मेरे पास अभी भी काफी सवाल है आप लोगों के लिए। ठीक है, लगभग यहाँ पर अगर मैं बात करूं, क्योंकि 500 सवाल तो मैं आप लोगों के लिए लेकर ही आया था, बट मैं बाकी के रेस्ट बेटा पीडीएफ में दूंगा। ठीक है, <clears throat> क्योंकि दिक्कत हो बेटा थ्रॉट को फिर उससे आगे क्लासेस में हैम्पर हो, क्योंकि लगभग ढाई घंटे तो हम लोग नॉन स्टॉप क्लास ले ही रहे और बोलना ही पड़ रहा है यहाँ पर नॉन स्टॉप। तो ये लगभग आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 500 सवाल है, कोई ये ना कहे अरे यार सवाल नहीं थे 500, एग्जैक्ट आप देखेंगे तो टोटल नंबर आपको ये 500 ही मिलेंगे, ये 500। ओके, बाकी कल का सेशन मैं आपको बता दे रहा हूँ, कल मैं ताबड़तोड़ बैटिंग करने जा रहा हूँ इस सेशन में। ओके, कल से आपको चीजें बहुत अच्छे लेवल पे दिखने वाली हैं, ठीक है। अब अलग क्या मिलेंगे, अलग तो ऐसा नहीं कि मैं उड़ के पढ़ाऊंगा, लेकिन हाँ, इतना जरूर कहूंगा कि आपके लिए और चीजें जो भी होनी चाहिए, लाइक स्टैटिक चीजें जो आप चाहते हो, ठीक है, स्टेट वाइज स्टैटिक चाहते हो, वो मैं कल से ऐड कर दूंगा, ठीक है। कल से Current Affairs भी रहेंगे, स्टैटिक पोर्शन भी रहेगा, तो MCQs भी रहेंगे, इंग्लिश हिंदी दोनों में कंटेंट रहेगा। तो आपसे बस इतनी गुजारिश है, इवेंट लग चुका है, नोटिफाई मी कर लो, लाइव जुड़ना है आप, क्योंकि मुझे नंबर्स कम से कम बेटा 5 से 10 हजार चाहिए, क्योंकि मैं कंटेंट आपको एक नंबर दूंगा। अब आपकी जिम्मेदारी है कि इस सेशन को जितना बड़ा बना सकते हो उतना बड़ा आपको बनाना है, ठीक है भाई। पीडीएफ का मिलेगी, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में इसकी पीडीएफ लग जाएगी। ये जो पीडीएफ है बेटा, ये पीडीएफ आपको एज इट इज लग जाएगी। इसकी प्रिंटेबल पीडीएफ में थोड़ा समय लगेगा, वो आप मान के चलिए शाम तक या कल तक आपको प्रिंटेबल पीडीएफ भी मिल जाएगी। कोशिश करता हूं मैं शाम तक प्रिंटेबल पीडीएफ भी दिलवा दूं, but before printable PDF, printable PDF से पहले मैं आपको एज इट इज ये वाली पीडीएफ जरूर मिल-, दिलवा दूंगा, जो कि आप फोन में अपने लैपटॉप में रीड कर सकते हैं। ओके, इंस्टेंट आपके पास इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो ये जो सेशन मेरा होने वाला है कल सुबह 7 बजे होगा। कल सुबह 7 बजे ताबड़तोड़ बैटिंग करूंगा, 1 और 2 तारीख के Current Affairs में आपके साथ डिस्कस करूंगा। जितने भी नए बच्चे जुड़े प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जानिए जाइएगा। और अगर आप लोगों ने adda247 हमारी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो उसको इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है बेटा, उसको इंस्टॉल कर लीजिए। बाकी आप लोगों को मैं बता देता हूं, ध्यान से सुनना। अगर आप लोग bank और इंश्योरेंस की तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ bank की तैयारी कर रहे हैं, bank और इंश्योरेंस की, तो आपके लिए एक bank महापैक बनता है। bank महापैक क्या है सर? ये मेंबरशिप है। मेंबरशिप मतलब होता है कि आपने अगर एक bank महापैक में एडमिशन ले लिया, इसमें 6 मंथ, 12 मंथ और 24 मंथ ऑप्शन आता है। तो अभी के लिए क्या है, डबल वैलिडिटी चल रही है उतने प्राइस में। तो 6 मंथ वाला आपको 12 मंथ के साथ मिल जाएगा, 12 मंथ वाला 24 मंथ के साथ। इसमें सारी लाइव क्लासेस मिलेंगी, फिर उनकी recorded classes, test series, e book, सारे फाउंडेशन कोर्स, क्रैश कोर्स, सब कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। ई बुक्स आपको इसमें दी जाएंगी, हर एक वीडियो की रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी और पीडीएफ आपको दी जाएगी। फाइन। bank महापैक प्लस क्या होता है, ये सारी सुविधाएं तो है ही, साथ ही साथ आपकी रेगुलेटरी बॉडी की और क्लासेस कवर होंगी, लाइक आरबीआई ग्रेड बी लिखा है ना यहाँ पर, RBI grade B, NABARD, SEBI, SIDBI और एसओ, ये 5 एग्जाम की क्लासेस और bank महापैक प्लस में कवर होती हैं। पूरा bank महापैक तो है ही इसमें शामिल, एडिशनल 5 ये जो एग्जाम है आरबीआई ग्रेड बी, जितने भी रेगुलेटरी बॉडी के RBI grade B, NABARD, SEBI, SIDBI, SO, ये बेटा यहां पर हो जाएंगी। ओके, क्लियर है, डन। तो अगर आप bank की तैयारी कर रहे हैं, इंश्योरेंस की, सिर्फ bank महापैक, bank इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी की तैयारी कर रहे हैं, bank महापैक प्लस। ओके, इसके साथ अगर आप bank और ssc दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो फिर बनता adda का महापैक। क्लियर है भाई?
डन। अब ये जो bank महापैक विद बुक किट है और bank Mahapack plus with book kit है, वो ये है कि अगर bank महापैक आप प्रिंटेड बुक के साथ चाहते हैं तो bank Mahapack with book kit 5 book मिलेंगी, bank Mahapack plus book kit के साथ जाते हैं तो 8 बुक आपको मिल जाएँगी प्रिंटेड बुक। समझ में आ गया? ठीक है मेरे भाई, तो ये है मेंबरशिप। और सबके लिए आपको करना क्या है, adda247 एप्लीकेशन पे जाना है और एप्लीकेशन पे जाने के बाद आपको वाई वन सिक्स एट कोड लगाएँगे, 77% डिस्काउंट मिलेगा। जैसे कोड लगाएँगे तो 1% एक्स्ट्रा कॉइन का डिस्काउंट और मिलेगा, कॉइन सेलेक्ट कर लेना वहां, टोटल 78% डिस्काउंट मिलेगा। जो bank महापैक सिक्स प्लस सिक्स मंथ का है, सिक्स प्लस सिक्स मंथ का, ये चौंतीस सौ दस रुपए का है। और अगर bank महापैक प्लस लेते तो ये फाइव टू फाइव एट का पड़ेगा, ठीक है, बावन सौ अट्ठावन रुपए का। Y one six eight code seventy seven plus extra one percent coin का। अगर आप bank महापैक बुक किट लेते हैं तो ये आपको पड़ेगा सिक्स प्लस सिक्स मंथ का चवालीस सौ रुपए का। तो आज ये डबल वैलिडिटी चल रही है, इसमें एनरोल कराइएगा। सभी फैकल्टी के सभी बैचेस आपको मिलेंगे मेरे ए टू जो ए टू जेड बैचेस। अब देखो ये जो है हमारा एसबीआई clerk के लिए डेडिकेटेड कैप्सूल बैच आने वाला है, ये 5 जनवरी से हम लोग इसको शुरू कर देंगे, 26 दिसंबर से नहीं, 5 जनवरी से इसको शुरू करेंगे। साढ़े मतलब 5 से लेकर साढ़े छह बजे तक क्लास होगी, 1.5 घंटे की पर डे हम लोग यहाँ क्लास करेंगे। ओके, इसमें लास्ट 6 मंथ के आपके करंट अफेयर कवर किए जाएँगे, ये भी आपका बेटा इसका पार्ट है। ओके, ये सब आपको इसमें मिल जाएगा, आप अलग से भी ले सकते हैं वाई वन सिक्स एट कोड लगा के। ओके, लगभग 880 या 900 के आसपास आपको पड़ेगा, बट मेरा सजेशन है bank महापैक या कोई भी मेंबरशिप लो तो ज्यादा बढ़िया है बेटा, ठीक है। अब बाकी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने और कहीं भी सब्सक्रिप्शन ले रखा होगा, वो कहते नहीं सर हमें जनरल अवेयरनेस बढ़िया नहीं मिल रहा, सिर्फ हमें जनरल अवेयरनेस चाहिए, तो उसका एकमात्र सॉल्यूशन है वॉरियर प्रो। इसमें 5 बैचेस का कॉम्बो है। फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए 5.0 अभी चल रहा है, कल को 6.0 या नेक्स्ट आएगा जो भी, जैसे 2023 का 1.0 आएगा तो वो भी आपको इसमें मिलेगा। Complete financial awareness, one time investment है, 1496 पे करना है और आज 12 महीने की बजाय इसमें आपको 24 महीने तो वैलिडिटी मिल रही है, ये पॉइंट याद रखना। कोड आपको आपके भाई का वाई वन सिक्स एट लगाना है। ओके, इसमें आपको मंथली Current Affairs एमसीक्यू के फॉर्म में और इधर डिटेल्ड फॉर्म में मिलते हैं, कैप्सूल बैच हो गया और एक स्टैटिक जीके बैच और मिलता है। ये 5 बैचेस का कॉम्बो है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है आपको और 12 महीने तक 24 महीने तक जब तक वैलिडिटी है आपको करंट अफेयर भी मिलेंगे, फाइनेंशियल अवेयरनेस भी मिलेंगे, हर एक क्लास की पीडीएफ रिकॉर्डिंग सब कुछ आपको दी जाएगी। डन मेरे भाई, कोड आपके भाई का आपको याद रखना बेटा वाई वन सिक्स एट, ठीक है। बाकी अगर आपको प्रिंटेड बुक अलग से ऑर्डर करनी है, ई बुक अलग से ऑर्डर करनी है, फिर मॉक करना है, उसके लिए कोड एस कोड होता है Y one six eight S code. बाकी सभी लाइव क्लासेस के लिए जो भी कोड है महापैक के लिए वाई वन सिक्स एट कोड है। ओके डन, कोई डाउट मेरे भाई, कोई डाउट किसी भी तरीके का, कुछ सवाल आपके? हैप्पी न्यू ईयर, शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। अभी नया साल है, इस नए साल में बेटा देखो बातें बड़ी बड़ी करना ना बहुत आसान है, ठीक है, लंबी लंबी बातें करना, बड़ी बड़ी बातें करना, ये करना है वो करना है, मैं अपने से शुरुआत करता हूं आपकी। मेरा प्लान क्या है? मेरा प्लान है बेटा 2022 में जो कंटेंट दिया उससे बेस्ट कंटेंट देना है। 2022 में जितने सिलेक्शन कराए उससे ज्यादा सिलेक्शन कराना है। आपको नहीं पता कैसे चलना है, उंगली पकड़कर जैसे हम लोग पहले चलाते थे और बेहतर तरीके से चलाना है। कुछ कमियां जो हम में रही उनको बेहतर बेटा हमें करना है, ठीक है। आपको सिर्फ फॉलो करना है, मेहनत मैं करूंगा, दिन रात मेहनत मैं करूंगा, बस आप उस मेहनत को फॉलो कर लेना। मेरी, मेरे कदमों को तो सीधे मेरे कदमों के साथ तो चल सकते हैं ना। मैं नहीं कह रहा आप मेहनत करो, आप सिर्फ वो काम करो जो मैं कर रहा हूं, ओके। अगर आप मेरी मेहनत को ही फॉलो कर लोगे, निश्चित बोल रहा हूं, जीए में कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फाइनेंशियल अवेयरनेस की आप मेरी क्लासेस फॉलो कर लो, मैं कह रहा हूं फिर आराम से घूम लेना दो चार पांच जगह। इतना समय तो अभी है ना, अभी तो जनवरी है, आपको रियलाइजेशन हो जाएगा भाई best content, okay, best explanation, easy to understand, okay, English Hindi दोनों में कंटेंट है। इवन Current Affairs आपको बेटा सुपर बेस्ट तरीके से और दूंगा मैं। अभी तक मैं आपको मंथली कंपाइलेशन नहीं दे रहा था ना करंट अफेयर का, मंथली कंपाइलेशन भी आपको करंट अफेयर का अब इस साल से मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। वीकली कंपाइलेशन भी मिलना शुरू हो जाएगा। अभी मैं कुछ चीजें इनको मैं ऑफिशियली डिक्लेयर करूंगा, मेरे कुछ प्लान है, ओके। बट मेरा सजेशन मेरा खुद से हमेशा से रहता है कि एक बच्चे को मैं कितना समझा सकता हूं, ठीक है, उसको रियलाइजेशन खुद से होना चाहिए, क्योंकि दूसरे के द्वारा पुश करके कोई अगर आगे बढ़ रहा है तो वो ज्यादा दूर तक नहीं चलेगा। अगर वो कहीं ना कहीं इनर पुश है, ओके, अपने अंदर से आगे बढ़ रहा है मेरे भाई, कहीं ना कहीं अंदर से झकझोर दिया गया उसको, या खुद से वो टूट गया है और खुद से वो कहीं ना कहीं जुड़ना चाह रहा है और खुद से आगे बढ़ना चाह रहा है, तो वो ज्यादा बेहतर है, ठीक है। मेरा आपसे हमेशा से यही कहना रहता है कि अपने को इस काबिल बनाओ कि आपको किसी के मोटिवेशन की भी जरूरत ना पड़े, ठीक है, आपको किसी के बेटा पुश करने की जरूरत ना पड़े। आप खुद में इतने कैपेबल हो ना, खुद में आप कितने सामर्थ्यवान हो कि आप अपने हिसाब से चीजों को कहीं ना कहीं मैनेज कर पाओ। हम लोग हैं, हम लोगों को किसने बेटा कि किसने पुश किया है, ठीक है। हम लोग गिरे पड़े, गिरे पड़े, उठे, कभी इधर ठोकर खाई, कभी उधर ठोकर खाई, कभी इधर ठोकर खाई, कभी उधर, फिर उठे बेटा, फिर खड़े हो गए। तो अब कहीं ना कहीं अगर गिरते भी हैं तो फिर से वो एक वो कहते हैं ना कि आत्मविश्वास है कि खुद पे इतना ट्रस्ट है कि नहीं यार आशीष कर ले जाएंगे यार, ठीक है, थोड़ा और मेहनत करनी पड़ेगी, कर ले जाएंगे। तो वो चीज लाना बड़ा जरूरी है। अपने अंदर आग पैदा करो, ठीक है। अपने अंदर आग पैदा करने का मतलब है कि मेहनत करनी है यार, मेहनत के बिना कुछ नहीं मिलता। There is no shortcut, okay, कोई शॉर्टकट नहीं है जिंदगी में। बड़े सपने देखो, बड़ा सोचो, ठीक है। माता पिता के लिए हमें घर बनाना है, माता पिता के लिए हमें बेटा गाड़ी लेनी है, माता पिता के लिए हमें ये सेट करना है। अपनी लिस्ट बनाओ कि लिस्ट पे टिक होना चाहिए कि ये होना चाहिए। अगर गोल नहीं होता ना तो फिर मेहनत नहीं होती है, गोल होता है तो दिशा भी होती है बेटा। गोल सेट कर लिए अपने आप दिशाएं बनती चलेंगी, उसके लिए प्रयास होते चलेंगे। नहीं हो रहा होगा तो सोचोगे बैठ के, कहीं ना कहीं विचार करोगे। अगर गोल नहीं होगा, कुछ ऑब्जेक्टिव, Ashish Gautam सोचे हाँ ठीक है जो मिल रहा है उसमें खुश है बेटा, नहीं यार मेरा भी एक गोल है, मेरा भी ऑब्जेक्टिव है, मुझे उसे मीट करना है, तो मैं उसके लिए प्रयास दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन प्रयास करूंगा। अगर कुछ नहीं होगा तो बेटा लाइफ बड़ी कॉम्प्लेसेंट हो जाएगी, समझ रहे हो ना। तो जीवन है इसे, इसका आनंद लीजिए, जीवन है इसको बेटा कहीं ना कहीं किसी लायक बनाइए और मैं तो बस इतना चाहता हूं कि आपका नाम होना चाहिए, ठीक है, इस लायक तो बने कि यार आपके नाम, आपके नाम की एक पहचान हो। ऐसा तो नहीं कि यार फलाने को छोरा फलाने की छोरी है, ये फलाना फलाना बड़ा ऑकवर्ड लगता है। ओके, कहीं ये भी तो होना चाहिए कि अरे यार हाँ देखो ये इसकी खुद आइडेंटिटी है, वो रोहित शर्मा जैसा खेलता है, अरे वही उसका भी तो नाम है, वो अपनी भी तो उसकी आइडेंटिटी, अपनी आइडेंटिटी क्रिएट करो, ठीक है। देखो यार सोचो समझो, और मेरा तो सिर्फ इतना कहना है कि मन लगा के पढ़ो, मन लगा के मेहनत करो, ठीक है। देखो सरकारी जॉब बहुत छोटी है, ठीक है, इसके अलावा भी दुनिया बहुत बड़ी है। तैयारी आप कर रहे हो अच्छी चीज है, मन लगा के तैयारी करो। इस तैयारी का उपयोग हो सकता है शायद जिस डायरेक्शन में आप लगे हुए उससे भी बेहतर डायरेक्शन में काम आ जाए, ठीक है, उससे भी बेहतर रास्ता आपको मिल जाए, ठीक है। अभी आप इस डायरेक्शन में उपयोग कर रहे हो अपनी नॉलेज का, क्या पता उससे भी बेहतर एक और डायरेक्शन आपके लिए बनाओ। तो ईमानदारी से काम करते रहो, ईमानदारी से प्रयास करते रहो, नया नया सीखते रहो, नया नया जानते रहो। जो अभी चलता है, जैसे कहते हैं कि वक्त जो चल रहा है उस वक्त को समझने की कोशिश करो कि अभी वक्त की डिमांड क्या है, मेहनत करते रहो। कुछ नहीं है यार, निरंतरता जरूरी है बस। अपनी निरंतरता को अगर निरंतर बनाए रखोगे ना जीवन में बेटा, हर चीज असंभव से संभव हो जाएगी, ठीक है। अगर आपने निरंतरता नहीं बनाए रखी तब कहीं ना कहीं चीजों को फिर दोबारा निरंतर बनाने के चक्कर में आप शुरू से इस तरीके से यूं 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 करके चलते रहोगे। चीजों को निरंतर बनाइए, लाइफ है, अपना ध्यान रखिए, अपने हेल्थ का ध्यान रखिए, ओके, अपने परिवार का ध्यान रखिए, जिम्मेदार बनिए, आगे से बढ़िए, परिवार को सपोर्ट करिए, परिवार के लिए कुछ करने का सोचिए बेटा, ठीक है। तो ऐसे थॉट अगर पैदा करोगे ना बढ़िया लगेगा, ठीक है, समझ रहे हो। पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव थॉट रखो, आगे बढ़ते रहो, प्रभु का आशीर्वाद लेते रहो बेटा, समझ रहे हो, माता पिता का आशीर्वाद लेते रहो, चीजें बेहतर होंगी। पीडीएफ कहां मिलेगी? इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। जब ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगी तो चैट में बेटा 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा इंतजार करिएगा, एक पीडीएफ का लिंक लग जाएगा, उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। ये वाली पीडीएफ होगी जो मैंने पढ़ाया है, इसका प्रिंटेबल एडिशन आपको 2 से 3 घंटे या हो सकता है 5-6 घंटे लग जाएंगे बेटा उसे तैयार होने में, ठीक है। तो मैं अभी आपको पीडीएफ डायरेक्ट दे दूंगा, ठीक है। चलो बाय बाय, ठीक है, राधे राधे, कल मुलाकात करेंगे। इसके अलावा शाम को बेटा सौरभ सर का सेशन है, सौरभ सर आप लोगों के लिए एक बेहतरीन लेकर आ रहे हैं। उदिशा मैम का भी सेशन है, उदिशा मैम ने भी कहा था कि सर एक बार बच्चों को बता दीजिएगा, शाम को 6 बजे मैं एक सेशन लेकर आ रही हूँ, बेहतरीन सेशन उन्होंने प्लान किया। 7 बजे सौरभ सर ने प्लान किया है, 8 बजे जहां तक है शांतनु सर भी प्लान करेंगे। तो बेटा इन तीनों सेशन में भी इवनिंग में जुड़िएगा, ओके। राधे राधे दोस्तों, टेक केयर।